समटाइम्स इन लाइफ, कभी-कभी ज़िंदगी में चीज़ें सब कुछ स्मूथ चलती हैं। समटाइम्स लाइफ गोज स्मूथली, कभी-कभी चीज़ें बिल्कुल स्मूथली चलती हैं, कभी-कभी अनएक्सपेक्टेड हो जाता है। इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या है? प्रॉब्लम्स को कैसे अपॉर्चुनिटीज़ में कन्वर्ट करना है। लुक एट दिस पिक्चर, इस पिक्चर को देखोगे तो बहुत एक बहुत अच्छी सीख मिलेगी कि प्रॉब्लम आई ज़िंदगी में तो टूटना नहीं है, उस प्रॉब्लम को अपने लिए एक अपॉर्चुनिटी बना देना है। And that is how life works. और यही तरीका है जैसे ज़िंदगी काम करती है। चलिए वोकेबलरी पे आते हैं। Let's come to the vocabulary. पहला वर्ड है रेकनिंग, इसके ऊपर स्टार मार्क कीजिए। इंपॉर्टेंट वर्ड है। रेकन वर्ड का मीनिंग क्या होता है? किसी चीज़ को कैलकुलेट करना, किसी चीज़ को एस्टिमेट करना, किसी चीज़ को इवैल्यूएट करना, कि आप पता लगा रहे हो, गणना कर रहे हो कि वो चीज़ कितनी है, उसको बोलते हैं रेकनिंग। नाउन की तरह इसको हम इस्तेमाल करते हैं। प्रेसिपिशियस, लास्ट में ओ यू एस लग रहा है, पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया? जिन शब्दों के लास्ट में ओ यू एस लगता है वो वर्ड्स हमारे एडजेक्टिव होते हैं। प्रेसिपिशियस वर्ड का मीनिंग क्या होता है? जो बहुत ज़्यादा स्टीप हो, बहुत हाई हो या बहुत स्टीप हो, उसको हम क्या बोलते हैं? उसको हम बोलते हैं प्रेसिपिशियस। एपिडेमियोलॉजिकल, लास्ट में ए एल लग रहा है, मतलब ये भी एडजेक्टिव है। ये उस ब्रांच से रिलेटेड है जो बीमारी के कंट्रोल से रिलेटेड होती है। बीमारी कैसे हुई, कैसे फैली, कैसे कंट्रोल हुई, उस मेडिसिन की ब्रांच को हम क्या बोलते हैं? एपिडेमियोलॉजिकल। रिकूप के ऊपर स्टार मार्क कीजिए, इंपॉर्टेंट वर्ड है। इसका मतलब होता है फिर से जान आ जाना, रीगेन कर लेना किसी चीज़ को। रिकूप कर लिया मतलब आपने रिकवर कर लिया किसी चीज़ से, दैट इज़ व्हाट रिकूप करना। एक्शन की बात कर रहे हैं तो पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया? वर्ब। टैली क्या है? मतलब नंबर क्या है, स्कोर क्या है, अमाउंट क्या है, उसको हम क्या बोलते हैं? टैली। करंट स्कोर और amount, T A double L Y, T A double L I E S, उसका प्लूरल फॉर्म होता है। तो tally means what's the score is, what the amount is. Part of speech क्या हो गया? Right. Noun. Herd, group, group को क्या बोलते हैं? हर्ड। इसको कलेक्टिव नाउन की तरह भी इस्तेमाल करते हैं। Group of people is known as a group of animals is known as herd. और इसको हम वर्ब की तरह भी इस्तेमाल करते हैं। To move together as a group, उसके लिए भी हर्ड यूज़ किया जाता है। स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर हम आगे बढ़ेंगे। Take a screenshot everyone, then we'll move ahead.
डन। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला वर्ड है इम्प्लाई। इम्प्लाई का मीनिंग क्या होता है कि किसी चीज़ को आप इम्प्लाई कर रहे हो, मतलब उसका मतलब बता रहे हो कि इस चीज़ से ये इम्प्लाई होता है, मतलब इस चीज़ से ये बात पता लगती है। किसी चीज़ का ट्रूथ बताना, किसी चीज़ का एग्जिस्टेंस बताना मीन्स इम्प्लाई करना। ऑथर इससे क्या इम्प्लाई करना चाहता है, मतलब ऑथर इससे क्या सच्चाई आपके सामने रखना चाहता है। पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया? वर्ब। एक्शन की बात कर रहे हैं। रेमिनेंस जो बच गया है, रेमिनेंस मीन्स वो क्वांटिटी जो डिस्ट्रक्शन के बाद बच गई है, जो रिमाइंडर है, उसको हम क्या बोलते हैं? रेमिनेंस। लास्ट में ए एन टी लग रहा है, इसका मतलब इस शब्द को हम कैसे इस्तेमाल करते हैं? नाउन की तरह। नेसेंट वर्ड के ऊपर स्टार मार्क कीजिए, इंपॉर्टेंट वर्ड है। Nascent means something which is new, कोई ऐसी चीज़ जो अभी न्यू बॉर्न है, अभी अभी आई है एग्जिस्टेंस में, उसको हम क्या बोलते हैं? नेसेंट। इसको हम एडजेक्टिव की तरह इस्तेमाल करते हैं। टेपर डाउन मीन्स धीरे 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 करके ख़त्म हो जाना। टेपर डाउन, इंडिया का जो नक्शा है वो ऐसे है, टेपर डाउन करता है, मतलब नीचे की तरफ कम होता चला जाता है। ये हमारी क्या है? एक फ्रेजल वर्ब है। सबड्यू करना मतलब दबे हुए रहना, शांत शांत रहना, डिप्रेस्ड सा रहना, दबे हुए को क्या बोलते हैं? सबड्यूड करना। इसको हम वर्ब की तरह भी यूज़ करते हैं और इसको हम एडजेक्टिव की तरह भी यूज़ करते हैं। अगला वर्ड है spill over. Spill over means उसका इम्पैक्ट क्या हुआ, उसका रिजल्ट क्या आया, उसका रेपरकशन क्या हुआ, उसका कॉन्सिक्वेंस क्या आया। It's a negative word. ये जो शब्द है ये एक नेगेटिव शब्द है, एन अनएक्सपेक्टेड कॉन्सिक्वेंस और रेपरकशन ऑफ समथिंग। समझ आई वोकेबलरी सभी को? Vocabulary clear to everyone? चलिए आगे बढ़ते हैं, लेट्स मूव अहेड। आज के आर्टिकल पे आते हैं और आर्टिकल किस बारे में है आज का? आज का आर्टिकल है क्लियरिंग द एयरवेज। आर्टिकल को स्टार्ट करने से पहले मैं सभी को रिक्वेस्ट करूंगी कि एक बार इस सेशन को लाइक कर दो तुरंत और शेयर कर दीजिए। I would request everyone of you to like and share this session immediately. चलो तो आर्टिकल पे आ जाते हैं। क्लियरिंग द एयरवेज, एयरवेज को क्लियर करने की बात हो रही है। The world must prioritise, world की इस समय प्रायोरिटी क्या होनी चाहिए? वर्ल्ड का सबसे टॉप मोस्ट प्रायोरिटी इस समय होनी चाहिए इक्विटेबल हेल्थ केयर, कि सभी को हेल्थ मिले, इक्वालिटी हो हेल्थ केयर देने में, एंड ऑल्सो और जो पहले चीज़ें नॉर्मल चल रही थी वो उस स्टेज पे भी हम वापस आ सकें। तो इस समय वर्ल्ड की प्रायोरिटी होनी चाहिए कि सबको हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ मिले और नॉर्मल की तरफ हम मूव कर जाएं। चलिए पढ़ते हैं, पहले आप पढ़ेंगे फिर मैं एक्सप्लेन करूँगी। आपके पास डेढ़ मिनट का टाइम है। रीड इट एवरीवन, सभी लोग रीड करेंगे।
जैसे ही पढ़ लेंगे कमेंट करेंगे done. In what will cheer, वो चीज़ जो खुश कर देगी, चीयर मीन्स मेक हैप्पी, वो चीज़ जो टूरिज्म इंडस्ट्री को और यात्रियों को खुश कर देगी वो ये चीज़ है कि गवर्नमेंट ने अलाउ किया है वो पैसेंजर्स जो पूरी तरीके से वैक्सीनेटेड हैं 82 कंट्रीज़ के, कि वो हमारी कंट्री में आ सकते हैं। और जो पहले उनको मैंडेटरी क्वारंटाइन पीरियड, मतलब ज़रूरी था उनके लिए कि उनको 14 दिन का क्वारंटाइन लेना है या फिर उनको अलग रहना है, वो भी अब हटा दिया गया है फरवरी फोर्टीन से। जो रिक्वायरमेंट थी कंपलसरी ऑन अराइवल टेस्टिंग, कि जैसे ही वो पैसेंजर्स आएंगे इंडिया उनकी टेस्टिंग होगी कुछ कंट्रीज़ से, जिन कंट्रीज़ को हम रिस्क पे आइडेंटिफाई कर रहे थे कि जिन कंट्रीज़ में हो सकता है कोविड ज़्यादा फैल रहा था, उस रिक्वायरमेंट को भी रिमूव कर दिया गया है। मतलब अभी कोई पैसेंजर आएगा ना ही उसकी टेस्टिंग होगी और ना ही उसको क्वारंटीन रहना पड़ेगा। ये जो गाइडलाइंस हैं जो मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ से आई, ये उन कंट्रीज़ पर अप्लाई हो रही हैं जिनके साथ इंडिया का पैक्ट ऑफ रेसिप्रोसिटी है। पैक्ट ऑफ रेसिप्रोसिटी का मतलब क्या होता है? पैक्ट मीन्स एक अग्रीमेंट है, रेसिप्रोसिटी मीन्स जैसा हम कर रहे हैं वैसा तुम भी करना। अगर हम तुम्हारे सिटीजन्स को अलाउ कर रहे हैं तो तुम भी हमारे सिटीजन्स को अलाउ करना। तो उन कंट्रीज़ के साथ अग्रीमेंट है रेसिप्रोसिटी का, और इसमें कौन-कौन सी कंट्रीज़ हैं? यूके है, यूएस है, कनाडा है, ऑस्ट्रेलिया है, न्यूजीलैंड है, या फिर वो कंट्रीज़ हैं जिनमें बहुत ज़्यादा लोग आते जाते रहते हैं इंडिया से। करेंटली इंडिया के एयर बबल अग्रीमेंट्स हैं 35 कंट्रीज़ के साथ। गवर्नमेंट ने पहले इंटरनेशनल एयर फ्लाइट्स स्टार्ट की थी दिसंबर 15 से, लेकिन फिर इस डिसीजन को वापस ले लिया था क्योंकि ओमिक्रॉन वेरिएंट फैल गया था। समझ आया सभी को फर्स्ट पैराग्राफ? तो समरी क्या हो गई? समरी ये हो गई कि ट्रैवल रिस्ट्रिक्शंस को अब कम कर दिया गया है। पहले जो मैंडेटरी टेस्टिंग थी, क्वारंटीन था, उसको हटा दिया गया है। ये उन कंट्रीज़ के साथ है जिनके साथ म्यूचुअल अग्रीमेंट है हमारा कि हम भी ऐसा करेंगे और तुम भी ऐसा करोगे। बहुत सारी कंट्रीज़ के साथ एयर बबल अग्रीमेंट्स भी हैं। एयर बबल मीन्स प्रोटेक्शन होगा। और गवर्नमेंट ने पहले दिसंबर 15 में फ़्लाइट्स को स्टार्ट किया था, बट ओमिक्रॉन के फैलने की वजह से बंद कर दिया था।
बेटा एयर बबल अग्रीमेंट्स का मतलब होता है कि आ, एक तरीके से हम कह सकते हैं जैसे एयर बबल तो हम तब बना रहे थे जब हमें आ, बाकी लोगों को बाकी लोगों से अलग करना था, उसको हम एयर बबल कह रहे थे। फॉर एग्जांपल जैसे ओलंपिक्स में हुआ था। अब यहाँ पे एयर बबल अग्रीमेंट का क्या मतलब है? एक तरह का अग्रीमेंट होगा ये, मतलब टेम्पररी अरेंजमेंट्स किए जा रहे होंगे एयर बबल बनाने के कि मतलब कोरोना फैले ना, मतलब उस तरह के अग्रीमेंट को हम कहते होंगे एयर बबल अग्रीमेंट की अभी रेस्ट्रिक्शंस हैं। नहीं, air bubble is not an idiom over here. Air bubble agreement का मतलब है अभी भी कुछ कुछ रेस्ट्रिक्शंस हैं, जैसे इन कंट्रीज़ के साथ तो रेस्ट्रिक्शंस हटा दिए गए, इन कंट्रीज़ के साथ तो रेस्ट्रिक्शंस हटा दिए गए, यहाँ पे इन कंट्रीज़ के साथ अभी भी रेस्ट्रिक्शंस हैं। ट्रैवल अरेंजमेंट्स ऐसे किए जा रहे हैं कि कोविड ना फैले, टेम्पररी हाँ अग्रीमेंट्स चल रहे हैं। चलो आगे पढ़िए। एयर बबल कोई ईडियम नहीं होता है, इट्स नॉट एन ईडियम, वो अग्रीमेंट का नाम ही है। आगे पढ़िए। जो टूरिज्म इंडस्ट्री है वो क्या एस्टिमेट करती है? टूरिज्म इंडस्ट्री का एस्टिमेशन है कि कोविड नाइन्टीन की वजह से डेढ़ सौ लाख करोड़ का लॉस हो चुका है मार्च 2020 से। टूरिज्म इंडस्ट्री को इतना बड़ा लॉस हुआ है कोविड की वजह से 2020 से अगर हम चेक करें तो। पैंडमिक से पहले अगर हम बात करें, कोविड से पहले की अगर बात करें तो इंडिया में कम से कम 1.1 करोड़ इनबाउंड टूरिस्ट आते थे, टूरिस्ट आते थे and 2.7 करोड़ आउटबाउंड टूरिस्ट एनुअली। मतलब इंडिया में इतने सारे इनबाउंड का मतलब क्या होता है, अंदर ही अंदर के, और आउटबाउंड में जो बाहर से आ रहे हैं। तो इंडिया में इतने टूरिस्ट आते थे और जाते थे, ऐसा इंडस्ट्री के एस्टिमेट्स कहते हैं। और ये जो नए रिलैक्सेशंस दिए गए हैं कि आपको क्वारंटीन नहीं होना पड़ेगा, आपकी टेस्टिंग नहीं होगी, ये क्या करने के लिए कोशिश की जा रही है कि जो नंबर्स हैं वापस से आ सकें। टूरिज़्म इंडस्ट्री जो इतनी बुरी तरीके से हिट हुई थी कोविड की वजह से, वो जो इंडस्ट्री है उसमें वापस से जान आ सके, इसीलिए ये सारी की सारी चीज़ें हुई हैं। There are sound, sound means logical.
लॉजिकल एपिडेमियोलॉजिकल रीजंस है, मतलब मेडिसिन से रिलेटेड है, हेल्थ से रिलेटेड रीजंस है। इंडिया की जो डेली ट्रैजेक्टरी है, ट्रैजेक्टरी मीन्स रास्ता, कर्व पूरा का पूरा, तो इंडिया की जो ट्रैजेक्टरी है कोविड नाइन्टीन केसेस की वो नीचे जाती जा रही है। मतलब जो पूरा का पूरा ग्राफ है वो नीचे जाता जा रहा है। पहले तीन लाख केसेस दिन में थे अगर जनवरी चौबीस की बात करें, और अब जो है फिफ्टी एट थाउजेंड केसेस ही बचे हैं दिन के। मतलब कोविड नाइन्टीन के जो केसेस हैं वो इंडिया में कम हो रहे हैं। It bears remembering this precipitous fall, इतनी तेज़ी से ये जो गिरावट हो रही है केसेस में, speed of which is unusual compared to previous waves, पुरानी वाली वेव्स से भी आ, स्पीड हम कंपेयर नहीं कर सकते हैं। ये किस वजह से हो रहा है, मतलब पुरानी वाली वेव्स में भी इतनी तेज़ी से डिक्लाइन नहीं हुआ था जितना इस वेव में हो रहा है। ये टेस्टिंग एटीट्यूड्स की वजह से भी हो सकता है कि लोग टेस्टिंग ही ना करवा रहे हो, हो सकता है। तो ये जो स्पीड है ये अनयूजुअल है, ये स्ट्रेंज है, ऐसी स्पीड पहले कभी नहीं अचीव हुई कि इतनी तेज़ी से केसेस गिर गए। मतलब जनवरी चौबीस को भी निकले हुए दिन ही कितने हुए हैं, इसमें तीन लाख केसेस थे और फेब्रवरी ग्यारह को देखें तो फिफ्टी एट थाउजेंड केसेस हैं। मतलब ये जो स्पीड है ये अनयूजुअल है, स्ट्रेंज है अगर पिछली वाली वेव से कंपेयर किया जाए तो। और ये हो सकता है किसकी वजह से हुई हो, टेस्टिंग एटीट्यूड्स में चेंज आ गया है, इसकी वजह से केसेस इतनी तेज़ी से नीचे जा रहे हैं। क्लियर? प्रेसिपिटस मीन्स बहुत तेज़ी से नीचे जाना। आगे पढ़िए। साउंड मीन्स लॉजिकल। आगे क्या लिखा हुआ है, जो आसानी से इतनी रैपिड एंटीजन टेस्ट आपको अवेलेबल किए जा रहे हैं, जिनको खुद से लिया जा सकता है, खुद से चेक कर लिया जा सकता है कि हमें कोविड है या नहीं, तो इसकी वजह से क्या हो रहा है, बहुत सारे केसेस गवर्नमेंट की टेस्टिंग के अंदर नहीं आ रहे, लोग बाहर ही बाहर घर में अपनी टेस्टिंग कर रहे हैं और गवर्नमेंट का जो नंबर है उसमें नहीं आ पा रहे कोविड। मतलब कोविड हो रहा है, लोगों ने बाहर टेस्ट किया, पता लग गया कोविड है, दवाई ले ली, तो गवर्नमेंट के नंबर्स में वो रिफ्लेक्ट नहीं हो रहे।
अगर ओवरऑल देखें तो जो ओमिक्रॉन आया है बहुत माइल्ड आया है, मतलब इसका जो इम्पैक्ट है बहुत ज़्यादा नहीं पड़ा। अगर हम डेल्टा से कंपेयर करें तो इसका मतलब क्या है, जितने लोगों को इन्फेक्शन हुआ उनको हॉस्पिटलाइजेशन की ज़रूरत नहीं पड़ी। ऊपर से वैक्सीन्स भी थी सबके पास, तो थर्ड वेव जो है उसने बहुत ज़्यादा खतरा नहीं दिखाया, हेल्थ थ्रेट बहुत कम था थर्ड वेव का। हालांकि डेथ्स बढ़ती रहीं, it was not to the same degree, उतनी डेथ्स नहीं हुई जितनी डिग्री जितनी डेथ सेकेंड वेव के दौरान हुई थी। हालांकि फुल एस्टिमेशन के लिए, फुल इवैल्यूएशन के लिए भी समय लगेगा, जब डेथ जितनी हुई है स्टेट से वो पब्लिक होना स्टार्ट हो जाएंगी। तो ऑथर ने क्या बोला कि ओमिक्रॉन देखो माइल्ड आया था, हल्का फुल्का सा आया था, लोगों ने घर पे ही टेस्ट कर लिया, घर पे ही दवाई ले ली, कोई भी हॉस्पिटलाइजेशन बहुत कम हुआ, डेथ्स भी कम कम हुई। हालांकि अभी डेथ्स का एक्चुअल डेटा हमें नहीं पता है, तो हम क्लियर बात तभी कर पाएंगे जब डेथ का डेटा हमें स्टेट से मिलने लग जाएगा और वो डेथ का डेटा पब्लिक हो जाएगा। रेकनिंग मीन्स काउंट करना किसी चीज़ को। चलिए last paragraph, read it everyone. Finally जो अलग अलग रिजल्ट्स आए बाहर की कंट्रीज़ में बूस्टर डोज देने से, booster dose means third dose देने से, in that they were not enough, वो इनफ नहीं थे ट्रांसमिशन को रोकने में। मतलब लोगों ने बूस्टर डोज भी लगा ली, फर्स्ट डोज भी लगा ली, सेकेंड डोज भी लगा ली, थर्ड डोज भी लगा ली, फिर भी कोविड को फैलने से नहीं रोक पाए। तो इस बात को हम मान गए हैं कि कोरोना वायरस को हम मिटा तो नहीं सकते वैक्सीन से, हाँ उसको दूर ज़रूर कर सकते हैं टाइम के साथ, लेकिन हम मिटा नहीं सकते। हम अप्रोचेस यूज़ करें, जैसे मास्क पहने, वैक्सीनेशन लगवाएं, छोटे छोटे लॉकडाउन्स होते रहेंगे तो कोरोना वायरस को मिटाया तो नहीं जा सकता, बट कोरोना वायरस को दूर रखा जा सकता है। साथ के साथ ऐसी कोई सिचुएशन नहीं है कि जहाँ पे हर्ड इम्यूनिटी हो जाए, हर्ड इम्यूनिटी में सबके अंदर इम्यूनिटी आ जाए तो इससे वायरस हट जाएगा, क्योंकि ब्रेक थ्रू इन्फेक्शंस कितनी भी इम्यूनिटी आ जाए इन्फेक्शन हो ही जाता है और री इन्फेक्शन भी हो जाता है। ये सब चीज़ें बहुत कॉमन है।
राइफ का मीनिंग क्या होता है? वाइड स्प्रेड है, कॉमन है कि पहले इन्फेक्शन हो गया फिर दोबारा भी हो गया। स्कूल्स को खोलना, एयर ट्रैवल को नॉर्मलाइज करना, ये बताता है कि अब दुनिया को सीखना पड़ेगा कि सबको हेल्थ केयर मिले, सबका हाइजीन इम्प्रूव हो, सब आगे बढ़े और रिक्लेम करना पड़ेगा और रिपेयर करना पड़ेगा। मतलब अपना जो प्री पैंडेमिक पीरियड से पहले की चीज़ें थी उनको वापस लाना पड़ेगा, उनको ठीक करना पड़ेगा। जो कोविड के बाद जो चीज़ें बच गई हैं उनको ठीक करना पड़ेगा और प्री पैंडेमिक पीरियड की तरफ आगे मूव करना पड़ेगा। रेमिनेंस मीन्स रिमाइंडर बेटा, जो बचा हुआ है। डिटर मीन्स रोकना। तो ऑथर ने क्या बोला कि भाई कोरोना वायरस को मिटा तो नहीं सकते अब, तो इसके साथ जीना सीखना पड़ेगा। कोरोना वायरस को मिटा तो नहीं सकते अब, लेकिन अब इसके साथ जीना सीखना पड़ेगा। लास्ट में ऑथर का सजेस्टिव टोन हो गया, पहले इन्फॉर्मेटिव था फिर लास्ट में सजेस्टिव हो गया। समझ में आया सभी को? जितने बच्चों को grammar में दिक्कत है, वोकेबलरी नहीं समझ में आती, आप सभी की डेढ़ बजे अचीवर सीरीज की क्लास होती है, Monday to Friday free class होती है सबके लिए। मेक श्योर कीजिए कि आप इस अचीवर सीरीज की क्लास को रेगुलरली अटेंड करें। grammar और वोकेबलरी की दिक्कत बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी अगर आप अचीवर सीरीज की क्लास में आते हैं तो। Unacademy लर्निंग एप्लीकेशन पे जाओगे, Nimisha Bansal सर्च करोगे, आपको मेरी अचीवर सीरीज की क्लास मिल जाएगी। कहीं भी कोई भी कोड पूछा जाए पूरी एप्लीकेशन पे आपको कोड क्या लगाना है, Nimisha, N I M I S H A. इस कोड को लगाओगे क्लास ओपन हो जाएगी। आज डेढ़ बजे आपकी फाउंडेशन बैच की क्लास है, जहाँ पे हम जो टॉपिक करने वाले हैं टेंसेस की प्रैक्टिस करेंगे हम। तो आज के Session में we will practice a lot of question of tenses. बहुत सारे क्वेश्चन हम टेंसेस के प्रैक्टिस करने वाले हैं आज के Session में डेढ़ बजे। चलिए, रेडी फॉर स्किमिंग नाउ? तैयार हैं स्किमिंग के लिए? Staying accommodative, growth is RBI top priority. RBI की टॉप प्रायोरिटी क्या है? ग्रोथ। सेंट्रल बैंक ने कमेंट नहीं किया कि वो कैसे इतने बड़े बोरोइंग प्रोग्राम को मैनेज करेगी, जिसने मार्केट्स को भी एकदम हैरान करके रख दिया है। तो यील्ड जो है वो 6.95% जा चुकी है यूनियन बजट के बाद। सेंटर कितना प्लान करने की कोशिश कर रहा है, सेंटर का इस बार कितना सेंटर बोरो करने का प्लान कर रहा है, 11.2 लाख करोड़ 2022 और 23 में। मतलब सेंटर इतना ज़्यादा पैसा बोरो करने का प्लान कर रहा है। अब सेंट्रल बैंक को देखना पड़ेगा कि वो कैसे मैनेज करेगा। मार्केट तो एकदम क्या हो चुकी है, हैरान हो चुकी है, शॉक हो चुकी है इतनी बड़ी अनाउंसमेंट से। चलिए मुझे मेन आइडिया बताना बस, just tell me the main idea. हम स्किमिंग करेंगे, हम रीडिंग नहीं करेंगे। स्पूक का मतलब होता है एकदम शॉक हो जाना, एकदम हैरान हो जाना, एकदम फ्राइटन हो जाना, उसको बोलते हैं स्पूक।
स्किमिंग करके मुझे मेन आइडिया बताना बस, कैसे स्किमिंग करी। आरबीआई ने पॉलिसी रेट्स को चेंज नहीं किया, अभी जो नई नई रिकवरी हो रही है उसको सपोर्ट करने के लिए रेपो रेट में कोई चेंज नहीं आया, महँगाई का फोरकास्ट इतना था और बोला इकोनॉमी इतने पे ग्रो करेगी, इकोनॉमिक सर्वे में इतना बोला गया था। इन्होंने इस बात को बोला किसको देख के कि जो कंफर्ट दे रहा है इन्फ्लेशन का नज़रिया कि इन्फ्लेशन लग रहा है कम हो जाएगा, और अनसर्टेनिटी भी है ओमिक्रॉन को लेके, ग्लोबल स्पिल ओवर्स को लेके, मतलब ग्लोबली भी चीज़ें ऐसी हो रही हैं जो ख़राब हो रही हैं, तो पॉलिसी सपोर्ट ज़रूरी था जिससे कि रिकवरी हो सके। मोमेंटम में कुछ कमी आई है अगर हम डेटा को कंपेयर करें तो। देखें मतलब क्या लिखा हुआ है कि इकोनॉमी को, मेन आइडिया क्या था, इकोनॉमी को पुश करने के लिए आरबीआई ने क्या अनाउंस किया कि हम रेपो रेट में कोई भी चेंज नहीं करेंगे, no change in repo rate. Only this was the main idea. और सारी डिफ़िकल्टीज हाईलाइट करी हैं, अनसर्टेनिटी है ओमिक्रॉन की वजह से, ग्लोबल स्पिल ओवर्स मतलब ग्लोबल एक्शंस की वजह से अनसर्टेनिटी है, तो उन्होंने रेपो रेट को चेंज नहीं किया। स्टैंड मीन्स अपना व्यू पॉइंट, आपका क्या पोस्चर है किसी चीज़ को लेके, आपका क्या ओपिनियन है किसी चीज़ को लेके, उसको बोलते हैं स्टैंड। रेपो रेट वो रेट होता है बेटा जिस रेट पर बैंक, सेंट्रल बैंक, आरबीआई बाकी बैंक्स को लोन देता है, उसको बोलते हैं रेपो रेट। आगे स्किम कीजिए, मुझे मेन आइडिया बताना बस। रिवर्स रेपो रेट होता है जिस रेट पर बैंक्स अपना पैसा सेंट्रल बैंक में लगाती है, उसको बोलते हैं रिवर्स रेपो रेट।
क्या है main idea? What is the main idea? Forecast ने बताया कि इतनी जीडीपी ग्रोथ होगी। लो इन्फ्लेशन, उन्होंने बताया कि भाई इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा नहीं रहेगा। अभी देखो 2021 में तो इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा था, बट उन्होंने बोला कि 2022 में जो है इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा नहीं रहेगा। And the dovish stance, dovish stance word का मीनिंग क्या होता है? डोविश एक तरह की पॉलिसी होती है डोविश। इसका मतलब क्या होता है कि हम चीज़ों को सपोर्ट करेंगे, हम चीज़ों को बहुत ज़्यादा सपोर्ट करेंगे, उस तरह का स्टैंस लिया आरबीआई ने, तो जिसकी वजह से बॉन्ड मार्केट्स में भी अच्छा हुआ, जिन्होंने सोचा था कि रिवर्स रेपो रेट इतना बढ़ जाएगा। बेंचमार्क जो यील्ड था वो भी इतना हो गया, मतलब जो उनको फाइनल जो रेट मिलेगा वो भी इतना हो गया। उन्होंने बोला कि हम सारी चीज़ों को देखें, क्रूड ऑयल प्राइसेस को देखें, इन सबको हमने लिया है इन्फ्लेशन का नंबर बताते समय, और हमें लग रहा है कि महंगाई कम हो जाएगी। उन्होंने बोला ओमिक्रॉन के जो रिस्क हैं वो भी कम हो गए हैं और सप्लाई चेन प्रेशर्स भी ठीक ठाक हो गए हैं, तो इन्फ्लेशन महंगाई कम हो जाएगी। आरबीआई के अप्रोच को बताते हुए उन्होंने बोला कि हम बाकी बैंक्स जो पॉलिसीज रेट्स बढ़ा रही हैं, हमने रेट क्यों नहीं बढ़ाए? तो उन्होंने बोला क्योंकि उन कंट्रीज़ में जो महंगाई का कैरेक्टर है वो हमसे बहुत अलग है। मतलब मेन आइडिया क्या था? मेन आइडिया ये था, एक तो ये कह रहे हैं कि महंगाई कम हो जाएगी 2022 में, क्या होगा, महंगाई कम हो जाएगी। और दूसरी बात उन्होंने क्या बोली, आप हमको ना बाकी कंट्रीज़ से कंपेयर मत करो, बाकी कंट्रीज़ में हम मानते हैं कि जो सेंट्रल बैंक है वो रेपो रेट बढ़ा रही है, लेकिन हम अपनी कंट्री में रेपो रेट नहीं बढ़ाएंगे क्योंकि हमारी कंट्री की जो की जो चीज़ें हैं, बाकी कंट्रीज़ की जो चीज़ें हैं वो सब अलग अलग हैं। दो कंट्रीज़ को आप कंपेयर नहीं कर सकते। हमारी कंट्री की जो अभी रिकवरी है वो अभी नई नई शुरू हुई है, अभी बहुत अपने नेसेंट स्टेज में है। अगर हम ऐसे में रिकवरी के टाइम पे रेपो रेट बढ़ा देंगे तो इस रिकवरी हर्ट हो जाएगी, हो सकता है रिकवरी ना हो, तो इसीलिए अभी हम रेपो रेट नहीं बढ़ाएंगे, ऐसा सेंट्रल बैंक ने बोला। आगे पढ़िए। फेड मीन्स ख़त्म होना, धीरे धीरे, ग्रेजुअली फेड अवे मीन्स धीरे धीरे ख़त्म हो जाना। डीकपलिंग मीन्स अपने आप को अलग करना।
सेंट्रल बैंक ने कमेंट नहीं किया कि कैसे इतने बड़े बोरोइंग प्रोग्राम को मैनेज करेगी जिसने मार्केट्स को भी एकदम शॉक कर दिया है, और यील्ड 6.95% कैसे चली जाएगी यूनियन बजट के बाद। सेंटर ने बोला है कि हम इतना पैसा बोरो करेंगे। आरबीआई गवर्नर ने हिंट दी है कि ये बोरोइंग्स जो हैं हो सकता है कम हो, बजट में ज़्यादा लिखी हो, लेकिन हो सकता है बोरोइंग्स कम हो। और उन्होंने कुछ कदम भी बताए हैं कि हम फॉरेन इन्वेस्टर्स को लेके आएँगे जिससे हो सकता है मार्केट्स में प्रेशर कम हो। गवर्नर ने बताया कि जो बोरोइंग्स हैं वो नॉन डिस्ट्रप्टिव मैनर में होंगी, मतलब बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं करेंगी बाकी चीज़ों को, और अगर कोई भी कदम उठाया जाए जाना चाहिए होगा तो हम उस कदम को उठाएँगे। एक्सपर्ट्स को लगता है कि आरबीआई जो बोल रहा है कि महँगाई कम हो जाएगी, ये बहुत ऑप्टिमिस्टिक होके बोल रहा है, एक्चुअल में नहीं होगा। यील्ड का मतलब क्या होता है, आपने कोई लोन लिया, आपने कोई आ, कह सकते हैं क्रेडिट लिया, तो उसका कितना परसेंट यील्ड है, मतलब उसका कितना आउटपुट देना पड़ा, मतलब उसका कितना आपको परसेंटेज देना पड़ा, that is the yield. Basis point होता है बेटा one hundred of something. For example one basis point है तो वन बेसिस पॉइंट का मतलब क्या होता है, 0.01%, इसको बोलते हैं one basis point. 10 basis point, तो 10 बेसिस पॉइंट्स का मतलब क्या हो गया, 0.10%। इस तरीके से बेसिस पॉइंट को निकालते हैं। ऑप्टिमिस्टिक मीन्स बहुत ज़्यादा होपफुल होना, बहुत ज़्यादा पॉजिटिव सोचना। पोर्टफोलियो मीन्स सारे के सारे इन्वेस्टमेंट्स का कंबाइंड को बोलते हैं पोर्टफोलियो ऑफ समथिंग। आपने इन्वेस्टमेंट किया तो आपका पोर्टफोलियो क्या हो गया कि मैंने 10% इसमें इन्वेस्ट किया, 20% इसमें इन्वेस्ट किया, 30% इसमें इन्वेस्ट किया, तो वो आपका पूरा पोर्टफोलियो है। चलिए next, yield means the final thing that you are getting. जो फाइनल आपको प्रॉफिट हुआ, जो आपको फाइनल प्रॉफिट हुआ, that is your yield. Borrow means उधार लेना। Last paragraph, skim it everyone.
क्या लिखा हुआ है? प्रांजुल भंडारी जो चीफ इकोनॉमिस्ट हैं इंडिया के, एचएसबीसी के, उन्होंने बोला कि जो इन्फ्लेशन रिस्क है वो बहुत ज़्यादा हायर है। मतलब आरबीआई तो कह रहा है महंगाई कम हो जाएगी, लेकिन हमें नहीं लग रहा महंगाई कम होगी, और हमें लगता है कि रिवर्स रेपो रेपो दोनों बढ़ाए जाएंगे बाकी 22 के पार्ट के लिए, और साथ के साथ गवर्नमेंट को सपोर्ट भी दिया जाएगा और गवर्नमेंट के प्लान को आरबीआई सपोर्ट भी देगा। इकोनॉमिस्ट को लगता है कि अगले साल 3 बार रेपो रेट को बढ़ाया जाएगा। गवर्नर को लगता है कि जो रिवर्स रेपो रेट है, जो कि एवरेज होता है fixed rate reverse repo rate का और इनका, इन दोनों का एवरेज होता है इफेक्टिव रिवर्स रेपो रेट, ये बड़ा है। ये अगस्त 21 में इतना था, फरवरी 4 को ये इतना है। तो ये दिखा रहा है कि जो लिक्विडिटी है, जो एक्स्ट्रा पैसा है, वो ओवरनाइट विंडो से, मतलब शॉर्ट टर्म लेंडिंग से लॉन्गर टेनर से लॉन्ग टर्म लेंडिंग में जा रहा है। मतलब लोग जो है क्या कर रहे हैं, लोग शॉर्ट टर्म में से पैसा निकाल के लॉन्ग टर्म में पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं। एक्सप्लिसिट मीन्स क्लियर। क्रिसिल बेटा नाम है ऑर्गेनाइजेशन का। Explicit means clearly, openly. Implicit का मतलब होता है जो ऑटोमेटिकली अंडरस्टूड है, और एक्सप्लिसिट मीन्स जिसको बोलना पड़ रहा है, जिसको बताना पड़ रहा है। चलिए, तो आज का डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन है कि आपको क्या लगता है कि कोविड के साथ रहना जीना पड़ेगा या कोविड ख़त्म हो जाएगा? What is your opinion? क्या कोविड ख़त्म होगा या कोविड के साथ आपको जीना सीखना पड़ेगा? और क्या स्कूल्स खुलने चाहिए या नहीं खुलने चाहिए? सभी लोग अपना ओपिनियन बताएंगे कमेंट सेक्शन में। 13 वर्ड्स दिए हुए हैं, इनमें से 5 वर्ड्स का मीनिंग सभी को कमेंट सेक्शन में बताना है। Everyone has to tell the meaning of at least 5 words in the comment section. Passage की टोन बेटा आ, कह सकते हैं इन्फॉर्मेटिव ही थी। मैच द कॉलम, मीनिंग्स बताइए। Albeit is what? Sorry, status quo जो अभी चल रहा है। इम्पीटस एक तरह का मोटिवेशन। टेल ऑफ धीरे धीरे ख़त्म हो जाना। पोजिट किसी चीज़ को आगे रखना। स्कोर्स क्या हो गए? 5, 2, 1, 4 एंड 3। डाली से टूटा फूल फिर से नहीं लग सकता, मगर डाली मजबूत हो तो उस पर नया फूल खिल सकता है। इसी तरह ज़िंदगी में खोए पल को नहीं ला सकते, मगर हौसले और विश्वास से आने वाले हर खूबसूरत, हर पल को खूबसूरत बना सकते हैं। अपने हौसले बुलंद रखो। मतलब अगर कोई चीज़ चली गई तो वापस तो नहीं आएगी, लेकिन उसकी जगह नई चीज़ आ सकती है। तो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। अगर हमने ज़िंदगी में कभी कोई फेलियर देखा है या कभी किसी को खोया है तो उसको हम वापस नहीं ला सकते, लेकिन, लेकिन अपने आप को और स्ट्रॉन्ग बना सकते हैं, जिससे कि हम और नई चीज़ों को ला सके। यस, चलिए तो स्टार्ट करते हैं वोकेबलरी से। और जो पहला वर्ड है दैट इज प्रोस्क्रिप्शन। प्रोस्क्रिप्शन का मीनिंग क्या होता है बच्चे? दो वर्ड्स होते हैं, एक होता है प्रेस्क्राइब और एक होता है प्रोस्क्राइब। एक वर्ड क्या होता है प्रेस्क्रिप्शन और दूसरा वर्ड होता है प्रोस्क्रिप्शन। प्रेस्क्रिप्शन होता है जो डॉक्टर लिख के देता है कि भाई ये वाली दवाई ले लेना, ये वाली दवाई ले लेना, उसको बोलते हैं प्रेस्क्रिप्शन। डॉक्टर ने क्या किया, प्रेस्क्राइब किया। और प्रोस्क्रिप्शन क्या होता है, डॉक्टर मना कर देना कि भाई ये काम तो तुम नहीं कर सकते। तो प्रेस्क्रिप्शन इज बोलना ऐसा करने को, and prescription is proscription is मना कर देना। ये क्या हो गया, नाउन। जिन शब्दों के लास्ट में आई ओ एन लगता है वो वर्ड्स हमारे नाउन होते हैं। टेम्पटेशन, किसी चीज़ करने का मन करना, आपके अंदर इच्छा हो रही है कि आज तो मुझे ना छः पिज़्ज़ा खाने हैं, पहला पिज़्ज़ा ये वाला होना चाहिए, दूसरा पिज़्ज़ा ये वाला होना चाहिए, ऐसे छः पिज़्ज़ा मुझे खाने हैं, तो आपके अंदर टेम्पटेशन आ रहा है। Temptation means desire to do something, specially जो जनरली रॉन्ग होता है, जो जनरली गलत होता है। इसमें भी लास्ट में आई ओ एन लग रहा है, तो ये भी क्या हो गया, नाउन। अगला वर्ड है लॉडेबल। लॉडेबल लास्ट में ए बी एल ई लग रहा है। जिन शब्दों के लास्ट में ए बी एल ई लगता है वो वर्ड्स हमारे एडजेक्टिव्स होते हैं। तो लॉडेबल के ऊपर स्टार मार्क कीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है। तो लॉडेबल इज जिसकी तारीफ, जो तारीफ के लायक हो, जो प्रेज डिजर्व करे, कमेंडेशन, जिसकी तारीफ की जा सके, वो क्या होता है, लॉडेबल। स्क्रूटनी, जांच, किसी को बहुत ध्यान से आपने जांचा, ऑब्जर्व किया, एग्जामिन किया, दैट इज स्क्रूटनी। ये क्या हो गया, नाउन। मिलिटेट, मिलिटेट वर्ड का मीनिंग क्या होता है, कोई चीज़ मिलिटेट होती है, इसका मतलब वो उसको रोकने में बहुत पावरफुल होती है। कोई चीज़ जो रोक रही है किसी को, दैट मीन्स वो क्या कर रही है, मिलिटेट कर रही है। तो किसी ने मिलिटेट किया, इसका मतलब क्या किया, कोई एक बहुत powerful and conclusive, conclusive word का मीनिंग क्या होता है, जो फाइनल रिजल्ट ला सके, उसको हम बोलते हैं कॉन्क्लूसिव। तो प्रिवेंट करने में, रोकने में वो क्या है, एक पावरफुल फैक्टर है। इसको हम कैसे यूज़ करते हैं, ये वर्ब है, एक्शन की बात कर रहे हैं, तो ये क्या हो गया, वर्ब। एक मिटिगेट होता है, उसका मतलब क्या होता है, एक मिटिगेट होता है, उसका मतलब होता है किसी को सुकून देना, किसी को शांत करना, किसी को अच्छा फील करवाना, उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं मिटिगेट। ठीक है, चलो स्क्रीनशॉट ले लो, फिर आगे बढ़ेंगे।
अगला वर्ड है पेटर्नलिस्टिक। पेटर्नलिस्टिक वर्ड का मीनिंग क्या होता है? आ, जो पेटर्नलिस्टिक होता है इसका मतलब क्या होता है? पैटर्नल, ये जो रूट वर्ड है इसका है root word is pater, pater means father. तो पेटर्नलिस्टिक मीन्स जो अपने बच्चों को रोकता है या उनके फ्रीडम के ऊपर उनकी उनको रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ देना, जो नीचे वाले हैं आ, उनके ऊपर रेस्ट्रिक्शंस लगाना, तो that is what paternalistic. Paternalistic behaviour है मतलब behaviour like a patron, behaviour like a father. Last में आई सी लग रहा है, जिन शब्दों के लास्ट में आई सी लगता है वो वर्ड्स हमारे क्या होते हैं? वो वर्ड्स हमारे नाउन होते हैं, राइट। इनडेटेडनेस, लास्ट में एन ई डबल एस लग रहा है, जिन शब्दों के लास्ट में एन ई डबल एस लगता है वो वर्ड्स भी हमारे नाउन होते हैं। इनडेटेडनेस मीन्स किसी के ऊपर कर्जा होना, तो I am indebted to you, इसका मतलब मैं आपका कर्जदार हूँ, ऋण होना या कर्जा होना, दैट इज इनडेटेडनेस। अगला वर्ड है वेजरिंग। वेजरिंग वर्ड का मीनिंग क्या होता है? आप क्या कर रहे हो? बेट लगा रहे हो, आप रिस्क ले रहे हो, आप जुआ खेल रहे हो, मतलब आपने पैसा लगा दिया कि हो सकता है ये जीत जाए, हो सकता है वो जीत जाए, आपने बेट लगा दी इसके ऊपर, अगर ये जीता, ये वाली टीम जीती तो मेरे को ये वाला पैसा मेरा दांव पर है, that means you are wagering. Action की बात कर रहे हैं तो पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया? वर्ब। मीनेस, मीनेस वर्ड का मीनिंग क्या होता है? खतरे वाली चीज़, कोई चीज़ जो खतरनाक है, डेंजरस है, उसको क्या बोलते हैं? मीनेस। लेकिन ये जो वर्ड होता है इसका पार्ट ऑफ स्पीच क्या होता है? राइट। ये जो शब्द होता है ये हमारा नाउन होता है। एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए सभी लोग, ठीक है, स्क्रीनशॉट। समझ में आ रही है वोकैबुलरी सभी को? आज की वोकैबुलरी थोड़ी सी डिफिकल्ट है। कंज्योर अप, कंज्योर एक बड़ा प्यारा वर्ड है, इसके ऊपर स्टार मार्क कीजिए। कंज्योर अप का मीनिंग क्या होता है? किसी चीज़ को इमेजिन करना, किसी चीज़ को माइंड में लेके आना, उसको हम क्या बोलते हैं? कंज्योर अप करना। ये वैसे डायरेक्ट वर्ड ही है, ये वर्ब है। कंज्योर क्या है? It is a verb. इसके साथ अप जो है वो फिक्स प्रीपोजिशन लगता है, बट ये फ्रेजल वर्ब नहीं है। कंज्योर क्या है? Conjure is a verb. Hustler, hustler क्या कौन इंसान होता है? जो बहुत ज़्यादा इलीगल तरीके से बहुत ज़्यादा चीज़ों को सेल ऑफ करता है। अडेप्ट का मीनिंग होता है स्किलफुल। तो ऐसा इंसान जो बहुत एग्रेसिव सेलिंग करता है या इलीगल डीलिंग करता है, स्मगलिंग करता है, उसको हम क्या बोलते हैं? उसको हम बोलते हैं हसलर। पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया? नाउन। पर से, इसके ऊपर स्टार मार्क कीजिए, बहुत बार एग्जाम्स में आ चुका है। पर से मीन्स खुद से, by itself, by themselves. Intrinsically means खुद से, अपने आप से, उसको क्या बोलते हैं? पर से।
एम्बार्गो, एम्बार्गो का मीनिंग क्या होता है? किसी भी एक्टिविटी पे जब बैन लगा दिया जाता है कि वहाँ पे ट्रेड नहीं हो सकता या ये चीज़ें नहीं हो सकती, उसको हम बोलते हैं एम्बार्गो। पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया? नाउन। ऑब्लिटरेटेड पे भी स्टार मार्क कीजिए, वेरी इंपॉर्टेंट वर्ड, बहुत बार एग्जाम्स में आया है। ऑब्लिटरेटेड मीन्स पूरी तरीके से नष्ट कर देना, पूरी तरीके से मिटा देना, डिस्ट्रॉय अटरली, वाइप आउट, मिटा देना मीन्स ऑब्लिटरेटेड। एक्शन की बात कर रहे हैं तो इसका भी पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया? राइट। ये जो शब्द है ये हमारा वर्ब है। समझ आई सभी को वोकैबुलरी? स्क्रीनशॉट ले लीजिए। वैसे मैं इसको टेलीग्राम चैनल पे अभी शेयर भी कर दूंगी, हाँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ही टेलीग्राम चैनल का लिंक है। गेमिंग एंड बैनिंग, गेम खेलना और बैन करना। ऑनलाइन गेमिंग हो सकता है एडिक्टिव हो। जब हम ऑनलाइन गेमिंग खेलते हैं, ऑनलाइन रमी खेल रहे हैं, लूडो खेल रहे हैं, हो सकता है इससे लत पड़ जाए, लेकिन अगर हमने इसके ऊपर बैन लगा दिया तो ये क्या करेगा? ये फ्रीडम के खिलाफ हो जाएगा, ये फ्रीडम को रोकेगा। तो ऑथर क्या कह रहा है कि ऑनलाइन गेमिंग गलत है, एडिक्टिव है, आदत पड़ जाती है, लेकिन इसके ऊपर बैन भी नहीं लगाना चाहिए। चलिए पैसेज पढ़ते हैं, मज़ेदार टॉपिक होने वाला है आज का, तो वेरी इंटरेस्टिंग टॉपिक। चलिए रीड इट एवरीवन। एक रिक्वेस्ट भी करूँगी सभी को, 1000 students are watching but likes केवल 343 हैं, तो I would request every one of you to like this session. जितने बच्चों ने लाइक नहीं किया हुआ है, make sure that you like it. जैसे ही पढ़ लेंगे कमेंट करेंगे डन। पढ़ लिया, चलो देखते हैं क्या लिखा हुआ है। येट अनदर, फिर भी दूसरा जो कोशिश की गई, दूसरी कोशिश क्या की गई, दूसरी कोशिश की गई कि प्रोहिबिट किया जाए। प्रोहिबिट मीन्स बैन लगाया जाए। किसके ऊपर रोक लगाई जाए? ऑनलाइन गेमिंग पे। जो दूसरी कोशिश की गई कि ऑनलाइन गेमिंग के ऊपर बैन लगाया जाए, ये जो कोशिश है ये फेल हो गई। मतलब जुडिशियल स्क्रूटनी के अंदर ये फेल हो गई। मतलब कोर्ट्स ने क्या बोला कि बैन लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है।
जो चेंजेस लाए गए, अमेंडमेंट्स मीन्स चेंजेस, जो चेंजेस लाए गए एग्जिस्टिंग रेगुलेशंस पे, एग्जिस्टिंग रेगुलेशंस मीन्स जो अभी करंट लॉज हैं उनके ऊपर जो चेंजेस लाए गए, जो बेटिंग को लेके हैं या गैम्बलिंग जुए खेलने को लेके हैं कर्नाटका में, उसको खारिज कर दिया गया, उसको कैंसिल कर दिया गया स्टेट के हाई कोर्ट के द्वारा। मतलब कोशिश की जा रही थी दैट ऑनलाइन गेमिंग को बैन कर दिया जाए, but it couldn't be done. Why, क्यों नहीं कर गया किया गया? क्योंकि स्टेट के हाई कोर्ट ने मना कर दिया। लास्ट ईयर, पिछले साल मद्रास के हाई कोर्ट ने खारिज कर दिए थे ऐसे ही अमेंडमेंट्स। पिछले साल भी यही हुआ था, कुछ चेंजेस लाने की कोशिश की गई थी जिसने रोकने की कोशिश की थी रमी को और पोकर को। ऑनलाइन रमी का जो गेम होता है, ऑनलाइन पोकर का जो गेम होता है, उनको भी बैन करने की कोशिश की गई थी, लेकिन पिछले साल भी हाई कोर्ट ने मना कर दिया था। What is common to both cases, दोनों केसेस में जो चीज़ कॉमन है वो ये है कि जो लेजिस्लेचर है, जुडिशरी है, जो कोर्ट्स हैं, उन्होंने एक पेटर्नलिस्टिक रोल अज्यूम किया, मतलब उन्होंने एक फादर वाला रोल अज्यूम किया। आर्ग्यूएबली क्या उनका एक मकसद था, उनका एक तारीफ के लायक, लॉडेबल मीन्स तारीफ के लायक, उनका एक मकसद था कि हम लोगों को बचाएंगे, हम यूथ को बचाएंगे। अच्छा, legislature is not judiciary, legislator is what, जो रूल कर रहा है, मतलब जिनकी पार्टी चल रही है, मतलब जिनकी पार्टी है केरला, आ, कर्नाटका में। तो लेजिस्लेचर जो रूल्स बनाते हैं, लेजिस्लेचर कौन होते हैं जो रूल्स बनाते हैं, विधानसभा, विधान परिषद, इनको बोलते हैं लेजिस्लेचर। जुडिशरी जो बताते हैं कि वो जो लॉज हैं वो सही है या गलत हैं। एग्जीक्यूटिव जो उन लॉज को इम्प्लीमेंट करते हैं। तो हमारे इंडिया में हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से तीन चीज़ें होती हैं, लेजिस्लेचर, जुडिशरी, एग्जीक्यूटिव। लेजिस्लेचर ने लॉ बनाया, जुडिशरी ने बोला सही है या गलत है, और एग्जीक्यूटिव ने इम्प्लीमेंट किया। तो लेजिस्लेचर क्या चाहता था? लेजिस्लेचर चाहता था कि उनका मकसद क्या था, उनका एक मकसद था, प्रशंसनीय मकसद था कि हम लोगों को बचाएं, स्पेशली द यूथ। जो यूथ है जिसको ऑनलाइन गैम्बलिंग, ऑनलाइन जुआ खेलने का जो डिज़ायर हो रहा है, जो रमी और पोकर के गेम से, उससे बचाएं। लेकिन जो रिजल्टिंग प्रोविजंस हैं, जो लॉज उन्होंने बनाए, वो डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाए कि कौन सा गेम है स्किल का, जहाँ पे स्किल इस्तेमाल हो रही है, और कौन सा गेम है चांस का, जहाँ पे सिर्फ लक है। और वो क्या चाहते थे कि सारे के सारे गेम्स बंद हो जाएं, जितने भी गेम्स हैं जो ऑनलाइन खेले जाते हैं वो सारे के सारे गेम्स प्रोस्क्राइब हो जाएं, प्रोस्क्राइब मीन्स बैन हो जाएं। रिगार्डलेस उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ा कि किस गेम में कितनी स्किल रिक्वायर्ड थी।
समझ आया फर्स्ट पैराग्राफ? समरी क्या हो गई बेटा? समरी क्या है कि लेजिस्लेचर क्या चाहता है? लेजिस्लेचर चाहता है कि सारे के सारे ऑनलाइन गेम्स बंद हो जाए, बैन लग जाए, लेकिन जुडिशरी ने मना कर दिया, भाई बैन तो हम नहीं करने देंगे। कोर्ट्स ने क्या किया? मना कर दिया कि बैन नहीं होंगे। लेजिस्लेचर की गलती क्या हुई? गलती ये हुई कि उनका जो लॉ उन्होंने बनाया उसमें डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाए कि कौन सा गेम सिर्फ लक पर बेस्ड है और कौन सा गेम है जो स्किल पर बेस्ड है। चलिए आगे पढ़िए, पहले आप लोग पढ़ेंगे फिर मैं समझाऊंगी। रीड इट एवरीवन। आगे क्या लिखा हुआ है? फर्दर। फर्दर का मीनिंग क्या होता है? आगे। कर्नाटका हाई कोर्ट ने एक रिजेक्ट किया एक की सबमिशन, एक बहुत इंपॉर्टेंट बात सामने रखी गई थी कर्नाटका हाई कोर्ट के, that it could be upheld as a public order law. मतलब क्या, ये जो लॉ लेजिस्लेटर ने बनाया है कि जितने भी ऑनलाइन गेम्स हैं उनको हम बैन कर देते हैं, तो लेजिस्लेचर ने क्या बोला? लेजिस्लेचर ने बोला कि हम इसको क्यों बना रहे हैं, अपहेल्ड का मीनिंग क्या होता है? सपोर्ट करना। हम इसको ऐसे दिखाएंगे कि पब्लिक ऑर्डर लॉ, पब्लिक को प्रोटेक्ट करने के लिए ये लॉ बनाया जा रहा है। इट रेफर्ड टू, इसका मतलब क्या था? The menace of cyber games, जितने भी ऑनलाइन गेम्स होते हैं उनका इतना खतरा है। ऑफ एपिक प्रोपोर्शंस, मतलब जितने भी ऑनलाइन गेम्स हैं, एपिक मीन्स बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा खतरा है उनका। और इन ऑनलाइन गेम्स की वजह से ही पुलिस ने अट्ठाईस हज़ार केसेस रजिस्टर किए हैं स्टेट में पिछले तीन सालों में, अट्ठाईस हज़ार केसेस। गवर्नमेंट की बिल्कुल सही बात थी कि इतने सारे लोगों ने अपनी खुद की ज़िंदगियां ले ली। Many have taken their own lives, इतने सारे लोगों ने अपनी खुद की ज़िंदगियां ले ली, फैमिलीज बर्बाद हो गई। किसकी वजह से? ये ऑनलाइन गेमिंग एडिक्शन की वजह से फैमिलीज बर्बाद हो गई, इस जुए की वजह से, इस कर्जे की वजह से, जो लत पड़ने की वजह से, आदत पड़ने की वजह से लोग गंवा देते हैं इतना पैसा।
हाउएवर, लेकिन कोर्ट ने क्या बोला? कोर्ट ने बोला, कोर्ट ने पॉइंट आउट किया कि अगर आपका जो मकसद था वो यही था कि जुए को ही रोकना है, कर्ब का मीनिंग क्या होता है? प्रिवेंट, मीनेस मीन्स खतरा, गैम्बलिंग मीन्स जुआ। तो अगर आपका मकसद जुए के खतरे को रोकना था तो आपको उन एक्टिविटीज़ को रोकना चाहिए था जिनमें गैम्बलिंग होती है, आपको उन एक्टिविटीज़ को रोकना चाहिए था जिनकी वजह से जुआ होता है, कि जिनमें गैम्बलिंग होती है। उन गेम्स को आप नहीं रोक सकते जिनमें स्किल का रिक्वायरमेंट होता है, जिनमें स्किल चाहिए होती है। While enacting the extreme measure, जब ये एक्सट्रीम मेजर लिया गया, इसने कंसिडर नहीं किया द फीजिबिलिटी। फीजिबिलिटी मीन्स कि कितनी प्रैक्टिकल चीज़ है of regulating risk on games of skill. जो स्किल के गेम्स हैं उनमें रिस्क को रेगुलेट करना कितना प्रैक्टिकल है, ये चीज़ कंसिडर नहीं की इस कदम को उठाते हुए। क्लियर, समझ में आ रहा है सभी को? तो इसका क्या बेटा समरी हो गया? समरी इज व्हाट? समरी ये है कि गवर्नमेंट देखो सही थी कि भाई ऑनलाइन गेमिंग की वजह से बहुत सारे लोगों की जान जाती है, अट्ठाईस हज़ार केसेस भी पुलिस में आ चुके हैं पिछले तीन सालों में, बहुत सारी फैमिलीज़ बर्बाद हो जाती हैं। तो गवर्नमेंट अपनी जगह सही थी, लेकिन कोर्ट भी अपनी जगह सही था। कोर्ट ने बोला ठीक है ना, तुम्हें रोकना था तो उन वाले गेम्स को रोको जहाँ पे जुआ हो रहा है, गैम्बलिंग हो रही है। जिन गेम्स में स्किल की ज़रूरत है, जिन गेम्स में स्किल की ज़रूरत है उनको क्यों रोक रहे हो भाई? तो दोनों के पॉइंट्स को ऑथर ने हमारे सामने रखा है। चलिए आगे बढ़िए। अपहेल्ड मीन्स बेटा सपोर्ट करना। जैसे ही पढ़ लेंगे कमेंट करेंगे done. Just give me a second.
डन एवरीवन, पढ़ लिया सभी ने? चलो आगे देखते हैं। While the idea of betting, जब भी हम सोचते हैं किसके बारे में, ऐसे बेटिंग के बारे में, जुए खेलने के बारे में, तो माइंड में इमेज क्या बनती है? कंज्योर्स अप मीन्स इमेजिन करना। माइंड में इमेज क्या बन जाती है? एक बकेट शॉप। बकेट शॉप का मतलब क्या होता है? बहुत ही ज़्यादा इलीगल अनऑथराइज्ड शॉप हमारे दिमाग में आ जाती है, जहाँ पे एकदम डार्क, डिंजी मीन्स डार्क, अंधेरा होगा, वहाँ पे लोग जुए खेल रहे होंगे, गेमिंग हाउसेज होंगे, वो लोग वहाँ जाते होंगे जो लोग इलीगल एक्टिविटीज़ करते होंगे। याद आया? तो जब भी हम जुए की या बेटिंग की बात सोचते हैं तो हमारे मन में ऐसी इमेज आ जाती है, डार्क सा रूम होगा, भरा पड़ा होगा इलीगल लोगों से, इलीगल सी जगह होगी। आ, जैसे कौन सी मूवी थी, अभी मैं एक रिसेंटली मूवी देख रही थी, उसमें था ऐसा, याद नहीं आ रहा मुझे, आप लोगों को याद आ रहा होगा। तो एक एलिमेंट होता है इंफॉर्मेशन का, एक एक्सप्रेशन का, एक एंटरटेनमेंट का, जिसको कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोटेक्शन मिलना चाहिए, जिसको प्रोटेक्ट किया जाना चाहिए। एंड गेमिंग प्लेटफॉर्म्स, और जो गेमिंग प्लेटफॉर्म्स होते हैं जहाँ पे गेम्स हो रहे हैं, ये एक लीगल बिजनेस है, ये एक लीगल बिजनेस है जिसको फ्रीडम है ट्रेड करने का, जब ऑनलाइन के लिए इस्तेमाल किया जाए, जब हम ऑनलाइन उन गेम्स की बात कर रहे हैं जिन गेम्स के अंदर स्किल है। कोर्ट ने अटेंशन ड्रॉ किया इस सच्चाई को कि ये जो बैन्स हैं ये क्या करते हैं, अगर हम रोक लगा देंगे इन गेम्स में तो ये क्या करेंगे, एक क्रिएट करेंगे पूरी की पूरी नई कैटेगरी मीडियम बेस्ड रेगुलेशन की। मतलब आप बैन क्यों कर रहे हो, क्योंकि ऑनलाइन हो रहा है। मीडियम बेस्ड रेगुलेशन का मतलब क्या होता है, जहाँ पे वो गेम खेला जा रहा है, तो ऑनलाइन की वजह से आप बैन कर रहे हो। When chances of medium per se, मतलब मीडियम के जो चांसेस हैं उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा, नेचर और कंटेंट पर कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा।
Does not alter the true nature and content of the games. मतलब ऑथर ने क्या बोला, ऑथर ने इस लाइन में क्या बोला बेटा, ऑथर ने इस लाइन में बोला कि आप बैन करके क्या साबित करना चाहते हो कि जो भी चीज़ ऑनलाइन हो रही है वो गलत हो रही है। ऑनलाइन होने से कोई नुकसान नहीं है। मतलब आप टारगेट गैम्बलिंग पार्ट को करते तो सही था, लेकिन यहाँ पे टारगेट किस चीज़ का किया जा रहा है, टारगेट गैम्बलिंग को नहीं किया जा रहा, टारगेट किया जा रहा है क्योंकि वो ऑनलाइन है इसलिए बंद करो। तो ये बात गलत है, ऐसा कोर्ट ने बोला। साथ के साथ जो चेंजेस आए उन्होंने क्या कॉन्ट्रडिक्ट किया, एक कॉन्ट्रडिक्ट किया क्या कि लॉ में क्या बात थी, जो ओरिजिनल लॉ था वो कहता था कि अगर कोई भी गेम ऑफ स्किल है, कोई भी ऐसा गेम है जिसमें स्किल का इस्तेमाल हो रहा है, तो उस स्किल को बैन, उस गेम को बैन नहीं कर सकते। लेकिन जो स्टेट ने जो लॉ बनाया उसमें क्या किया उन्होंने, सबको बैन कर दिया, सारी की सारी ऑनलाइन गेमिंग को पनिशेबल कर दिया, even if they involve skill. अगर उनमें स्किल भी इन्वॉल्व है तब भी वो पनिशेबल है। तो सरकार ने ये गलती करी जो कोर्ट ने हाईलाइट करी। तो मतलब क्या हुआ, समरी क्या हो गई बेटा, समरी इज कि अपनी जगह गवर्नमेंट भी सही है, अपनी जगह कोर्ट भी सही है। गवर्नमेंट ने क्यों किया, क्योंकि बहुत सारे लोगों को दिक्कतें हो रही थी, एडिक्शन हो रहा था, काम नहीं कर रहे थे, पूरे टाइम गेम खेल रहे थे। कोर्ट ने क्या बोला कि भाई आप ऑनलाइन है इसलिए क्यों बैन कर रहे हो, अगर आपको बैन करना है तो एक्चुअल में जाके बैन करो। और आप उन गेम्स को तो बैन कर ही नहीं सकते जिन गेम में स्किल्स लगती हैं, जिन गेम को खेलने के लिए स्किल्स की ज़रूरत है उस गेम को आप कैसे बैन कर सकते हो। ओरिजिनल लॉ में भी बैन नहीं है वो गेम तो। तो यहाँ पे कॉन्ट्राडिक्शन का पॉइंट है। समझ आ रहा है सभी को? चलिए लास्ट पैराग्राफ, आखिरी पैराग्राफ सभी के लिए। इट इज़ क्लियर, ये बात बिल्कुल क्लियर है कि अगर एक एब्सोल्यूट एम्बार्गो, अगर एक टोटल बैन लगा दिया जाए, एब्सोल्यूट मीन्स कंप्लीट, अगर एक कंप्लीट बैन लगा दिया जाए स्किल के गेम्स पर जिनमें पैसे की ज़रूरत इन्वॉल्व हो रहा है या स्टेक्स इन्वॉल्व हो रहा है, इसको भी कोर्ट तो सपोर्ट नहीं करेगा। अपहेल्ड का मीनिंग क्या होता है? सपोर्ट करना। कंप्लीट बैन को कोर्ट तो सपोर्ट नहीं करेगा, क्योंकि जो फ्रीडम के बीच में लाइन है, फ्रीडम है भाई हर किसी के पास बिजनेस में को करने का, और फ्रीडम है हर किसी के पास पार्टिसिपेट करने का कंज्यूमर की तरह, और स्टेट के एक्शन को हम और ज़्यादा ऑब्लिटरेट नहीं कर सकते। ऑब्लिटरेट करने का मतलब क्या होता है? किसी चीज़ को अनक्लियर बना देना। तो ऑथर ने क्या बोला, मतलब ऑथर ने बोला तो वो दोनों ही चीज़ें हैं, कोर्ट भी अपनी जगह सही है। कोर्ट क्यों अपनी जगह सही है? क्योंकि हर किसी के पास फ्रीडम है, उसको गेम खेलने का मन है तो वो खेले, हम किसी का फ्रीडम नहीं छीन सकते। और स्टेट ने जो एक्शन लिया उसको भी हम ख़त्म नहीं कर सकते। ऑब्लिटरेट मीन्स ख़त्म कर देना, डिस्ट्रॉय कर देना। सारा का सारा लेजिस्लेशन जो है, सारा का सारा जो लॉ है, जो मानता है कि सोसाइटी को स्टेट का हाथ चाहिए गाइड करने के लिए, सपोर्ट करने के लिए, इनमें कुछ ना कुछ पॉपुलिस्ट अपील होती है। पॉपुलिस्ट अपील का मतलब क्या होता है? लोगों को अच्छा फील करवाने वाली अपील, लोगों के भले के लिए कुछ काम करने वाली अपील, लोगों के लिए कुछ करने के लिए होता है। और ये बात भी सही को सभी को पता है कि जो एडिक्टिव एलिमेंट है ऑनलाइन गेमिंग में, बिल्कुल सही बात है, ऑनलाइन गेमिंग में एडिक्शन हो जाता है लोगों को, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप कोई किसी को कोई फ्रीडम ना दो, किसी को कोई चॉइस ना दो। तो ऑथर ने ना पूरे पैराग्राफ में स्टेट का भी पॉइंट रखा है और कोर्ट का भी पॉइंट रखा है। ऑथर ने बोला स्टेट सही कर रही है, बैन लगाना ज़रूरी है, बहुत सारे पुलिस केसेस हुए थे, बहुत सारे लोगों की फैमिलीज डिस्ट्रॉय हो गई, एक एडिक्शन हो जाता है। लेकिन कोर्ट भी अपनी जगह सही है कि हम फ्रीडम किसी से किसी का नहीं छीन सकते। सबके पास फ्रीडम है बिजनेस करने का, सबके पास फ्रीडम है गेम्स खेलने का। तो दोनों ऑथर ने दोनों के ही पॉइंट्स रखे हैं। अब आप लोग मुझे अपना कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि आप लोगों का क्या ओपिनियन है कि गेम्स होने चाहिए ऑनलाइन गेम्स या नहीं होने चाहिए। मेरा मानना है, लाइक अगर मैं अपना ओपिनियन बनाऊँ बताऊँ तो होता क्या है ना, जैसे ये ऑनलाइन गेम्स हैं, जब कोई टीनेजर होता है या जब कोई होता है जो इमेच्योर होता है, जो बहुत ज़्यादा मैच्योर नहीं होता, तो उसके लिए बड़ा आसान होता है इन चीज़ों में चले जाना, और फिर एडिक्शन की वजह से उसका करियर भी ख़राब हो जाता है, उसका फ्यूचर भी ख़राब हो जाता है, फैमिली भी कर्जे में आ जाती है और फैमिलीज़ भी बहुत ज़्यादा तबाह हो जाती है। तो मेरे अकॉर्डिंग तो अगर बैन से चीज़ें ठीक हो सकती हैं, अगर बैन लगा के हम रोक सकते हैं लोगों तक इस तरह के ऑनलाइन गेम्स का पहुंचना, तो मेरे अकॉर्डिंग तो बैन होना चाहिए। चॉइस हो, फ्रीडम हो, फ्रीडम अच्छी चीज़ें करने की हो तो अच्छी बात है, बट फ्रीडम गलत चीज़ों को भी करने का हो तो that is not actual freedom. तो मेरा ओपिनियन तो यही है, आप लोग अपना ओपिनियन भी मुझे ज़रूर बताएंगे।
चलिए, तो आज सभी को पता है आज परफेक्शन भी स्पेशल क्लास में है साढ़े आठ बजे, तो साढ़े आठ बजे मिलेंगे हम परफेक्शन में और डेढ़ बजे हम मिलेंगे अचीवर सीरीज में। जितने बच्चों को grammar में दिक्कत है, मंडे टू फ्राइडे आपकी अचीवर सीरीज की क्लास होती है, बहुत इंपॉर्टेंट क्लासेज है, make sure that you attend them. Unacademy learning application पे जाओगे आपको ये क्लास मिल जाएगी। कोड क्या लगाना है आपको, Nimisha, N I M I S H A, इस कोड को अप्लाई करोगे आपकी क्लास ओपन हो जाएगी। ठीक है, एक और चीज़, 1200 students are watching but like अभी 700 है, 500 स्टूडेंट्स ने अभी तक लाइक नहीं किया हुआ है। मैं सभी को रिक्वेस्ट करूँगी कि एक बार लाइक कर दीजिए। देखो सोशल मीडिया का भी एडिक्शन होता है, सही बात है, इंस्टाग्राम का भी एडिक्शन होता है, फेसबुक का भी एडिक्शन होता है, उनको बैन कर दो, लेकिन उनमें ना आपको आपके पैसे नहीं जा रहे बेटा, आप समझ रहे हो, आपकी फैमिलीज़ को कोई ख़तरा नहीं है। लेकिन ऑनलाइन गेमिंग में क्या होता है, क्योंकि मैंने एक केस देखा है अपनी फैमिली में, ऑनलाइन गेमिंग की वजह से उन्होंने अपनी पूरी फैमिली को तो बर्बाद किया ही किया, और उन्होंने लास्ट में जाके सुसाइड भी कर लिया। And a very close relative of mine, and he was very very sharp, very intelligent, और वो बहुत शार्प और बहुत इंटेलिजेंट थे। एंड मतलब वी यूज टू से कि मतलब वो लाइफ में बहुत बड़ा करेंगे। सो अकॉर्डिंग टू मी उस केस को देखने के बाद और बाकी चीज़ों को समझने के बाद तो मेरा ओपिनियन तो यही है कि इसको बैन करना चाहिए। चलो यहाँ पे आते हैं, article 2, forex reserves rise to इतना बिलियन डॉलर, हमारे जो फॉरेक्स रिजर्व्स हैं वो इतने हो गए हैं। चलो स्किमिंग करेंगे, अब रीडिंग नहीं करनी। What will do is skimming. Previous week, पिछले हफ्ते जो जनवरी 28 को एंड हुआ, रिजर्व्स कम हो गए, रिजर्व्स कम हो गए। फिर सबसे ज़्यादा हाई कब हुए थे, वो हफ्ता जो सितंबर 3 में हुआ था 2021 में। चलो बात करते हैं स्किम की, जो मुझे सिर्फ मेन आइडिया बताइए। Tell me the main idea.
स्किमिंग होता है बेटा ऊपर ऊपर से पढ़ना और समझना कि ऑथर क्या कह रहा है। आरबीआई वाले फरवरी में रिजर्व्स बढ़ गए, पिछले हफ्ते में कम हो गए थे, लाइफ टाइम हाई तब हुआ था। जो सर्ज है वो क्यों हो रहा है? क्योंकि हमारी एसेट्स बढ़ती जा रही हैं, जो कि सबसे बड़ा कंपोनेंट होता है, हमारे गोल्ड रिजर्व्स बढ़ते जा रहे हैं। इन्होंने अपना डेटा दिया इसमें, मतलब मेन आइडिया क्या है, फरवरी लास्ट वीक, अभी जो पिछला हफ्ता गया है, इसमें हमारे रिजर्व्स बढ़े हैं। इससे पिछले वाले हफ्ते में रिजर्व्स कम हुए थे। सितंबर में लास्ट ईयर हाईएस्ट थे। और ये किस चीज़ की वजह से हुआ है? क्योंकि हमारे फॉरेन असेट्स बढ़े हैं, इसकी वजह से ये चीज़ हुई है। सर्ज मीन्स बढ़ना बेटा। चलो लास्ट पैराग्राफ स्किम कीजिए, मेन आइडिया बताइए। स्किमिंग का मतलब यही होता है, बस आपने ये समझ लिया कि ऑथर क्या कहना चाह रहे हैं। Just the main idea is skimming. क्या लिखा हुआ है? ये जो हमारे एसेट्स हैं ये कैसे बढ़ गए हैं? क्योंकि कुछ यूनिट्स बढ़ी हैं, कुछ यूनिट्स कम हुई हैं। गोल्ड रिजर्व्स कम हो गए हमारे। जो हमारी ड्राइंग राइट्स थी, जितना पैसा हम निकाल सकते हैं आईएमएफ से, वो भी बढ़ गया। कंट्री की जो पोजीशन है वो भी अच्छी हो गई डेटा के हिसाब से। मतलब डेटा जो है मिक्स्ड है कि क्या-क्या चीज़ें अच्छी हुई हैं और क्या-क्या चीज़ें कम हुई हैं। ऑथर ने सारी की सारी बातें हमें बताई हैं इस पूरे के पूरे पैसेज में। कोई दिक्कत किसी को? चलिए, तो आज का डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन यही है। सभी लोग मुझे कमेंट में बताएंगे कि आपको क्या लगता है ऑनलाइन गेमिंग के ऊपर बैन होना चाहिए या नहीं। वो ऑनलाइन गेमिंग जिसमें बेटिंग हो रही है या जिसमें गैम्बलिंग हो रही है, जिसमें पैसे का लेन देन हो रहा है, मनी इज इन्वॉल्व, उसके ऊपर बैन होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। What is your opinion? आपका ओपिनियन क्या है? सभी लोग कमेंट सेक्शन में मुझे अपना ओपिनियन बताएंगे, एवरीवन। ठीक है, 14 वर्ड्स हैं, कम से कम इनमें से 5 वर्ड्स का मीनिंग सभी को कमेंट सेक्शन में लिखना है। Everyone has to tell me the meaning of at least 5 words in the comment section. सभी लोग बताएंगे। स्क्रीनशॉट ले लो। Match the column for you. Reckon करने का मतलब क्या होता है? किसी चीज़ को कैलकुलेट करना। प्रेसिपिटस जो बहुत ज़्यादा हाई हो, नेसेंट जो नया नया आया हो, टेपर डाउन धीरे धीरे कम होना, रिकूप रिकवर करना। 3 1 5 4 and 2. Scores everyone.
Every struggle in your life has shaped you into the person you are today. Be thankful for the hard times, they can only make you stronger. जब भी आप फेल हुए, बहुत बार हमने फेलियर्स देखे ज़िंदगी में, तो हमें दुखी नहीं होना है उन फेलियर्स की तरफ देखते हुए, हमें उन फेलियर्स की तरफ देखते हुए ग्रेटफुल रहना है, थैंकफुल रहना है, क्योंकि उन फेलियर्स ने हमें स्ट्रांग बनाया है। सक्सेस ने हमें स्ट्रांग नहीं बनाया, सक्सेस हमें खुश बनाती है, सक्सेस हमारे ड्रीम्स को पूरा करती है, लेकिन फेलियर हमें स्ट्रांग बनाता है। So we should be thankful for the hard times, they make us strong, right. चलिए वोकैबुलरी से स्टार्ट करते हैं। Let's get started with the vocabulary. पहला वर्ड है एडजुडिशिएटिंग। एडजुडिशिएटिंग वर्ड का मीनिंग क्या होता है? किसी के ऊपर भी आपने किसी भी तरह का फॉर्मल जजमेंट पर किया है उसको बोलते हैं एडजुडिशिएट। मीन्स किसी भी तरह का कोई भी जजमेंट देना किसी भी डिस्प्यूटेड मैटर पे। एक्शन की बात कर रहे हैं तो पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया? Right, part of speech is verb, make a formal judgement. Tardiness means बहुत ज़्यादा लेट होना। इस वर्ड के ऊपर स्टार मार्क कीजिए। It's a very very important word, tardiness. Tardiness means आप लेट हो रहे हो किसी भी चीज़ को लेके। लास्ट में एन ई डबल एस लग रहा है, इसका मतलब ये पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया? राइट। ये जो शब्द है ये हमारा नाउन है। अलीक करना मीन्स किसी के ऊपर इल्ज़ाम लगाना। आप बोल रहे हो कि इसने ये गलत काम किया है, आपके पास कोई प्रूफ नहीं है, लेकिन आप इल्ज़ाम लगा रहे हो कि ये जो गलत काम है ये इसी ने किया है, तो अलीक करने का मतलब क्या होता है? इल्ज़ाम लगाना। एक्शन की बात कर रहे हैं तो पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया? Right, verb. इनएक्सप्लिकेबल, इसके ऊपर भी स्टार मार्क कीजिए, इंपॉर्टेंट वर्ड है। इनएक्सप्लिकेबल वर्ड का मीनिंग क्या होता है? आप उस बात को समझा नहीं पा रहे हो, कोई ऐसी चीज़ जो समझाई नहीं जा पा रही है, उस चीज़ को बोलते हैं inexplicable, means unable to be explained और अकाउंटेड फॉर। लास्ट में ए बी एल ई लग रहा है, जिन शब्दों के लास्ट में ए बी एल ई लगता है बच्चे, वो वर्ड्स क्या होते हैं? वो वर्ड्स आपके एडजेक्टिव्स होते हैं। तो ये जो शब्द है हमारा एडजेक्टिव है। प्रोब करना, जांच करना। आप किसी को एग्जामिन कर रहे हो, किसी को एक्सप्लोर कर रहे हो, पुलिस जांच कर रही है, तो जांच करने को क्या बोलते हैं? प्रोब। इसको हम नाउन की तरह भी यूज़ करते हैं और इस वर्ड को हम वर्ब की तरह भी यूज़ करते हैं। तो ये जो वर्ड है ये दोनों तरीकों से यूज़ होता है। Take a screenshot, then we'll move ahead. Screenshot ले लीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। ऑस्टेंसिबल। ऑस्टेंसिबल वर्ड का मीनिंग क्या होता है? कोई चीज़ जो ऊपर ऊपर से सच लग रही है, पता नहीं अंदर से सच है या नहीं, बट ऊपर ऊपर से तो वो चीज़ सच लग रही है, उसको बोलते हैं ऑस्टेंसिबल। इसके ऊपर डबल स्टार मार्क कीजिए। Again a very very important word, apparently. इसका एक और सिनोनिम होता है सीमिंगली।
मीन्स ऊपर ऊपर से ये जो है चीज़ है ये सच लग रही है। अभी जो अपेरेंटली सीमिंगली है ये इसके एग्जैक्ट सिनोनिम्स नहीं है क्योंकि ये दोनों एडवर्ब्स हैं। ये किसके एग्जैक्ट सिनोनिम्स हैं? ये एग्जैक्ट सिनोनिम्स हैं ऑस्टेंसिबली के। और ये जो वर्ड है ये क्या है? ये एडजेक्टिव है। So ostensible is what? Adjective. Vaulted, vaulted करना मतलब किसी चीज़ के ऊपर जंप कर जाना। कोई चीज़ थी उसके ऊपर आप ऐसे जंप कर गए तो आपने क्या किया? वॉल्ट किया। एक्शन की बात कर रहे हैं, पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया? Right, part of speech is verbs. Holy cows ये एक फ्रेज है, इसका मतलब क्या होता है? आप सोच रहे हो कि कोई चीज़ जो है सरप्राइज देने वाली है, आप बिल्कुल चौंक गए, मतलब बहुत ज़्यादा ही सरप्राइज हो गए उस चीज़ को देख के। तो जो हम फ्रेज यूज़ करते हैं वो क्या होता है? होली काउज। हैमस्ट्रंग किसी को बांध के रखना, किसी को रेस्ट्रिक्ट करना, किसी चीज़ को रोक के रखना, दैट मीन्स हैमस्ट्रंग करना। एक्शन की बात कर रहे हैं तो पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया? वर्ब। इसके ऊपर भी स्टार मार्क कीजिए, यस, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। आगे बढ़ते हैं। वोयरिस्टिकली, वोयरिस्टिकली वर्ड का मीनिंग क्या होता है? इस वर्ड का मीनिंग होता है कि जब दूसरे दर्द में होते हैं तो आपको मज़ा आता है, दूसरों का दर्द देख के आपको मज़ा आए, आप इंजॉय करो from seeing the pain और डिस्ट्रेस ऑफ अदर्स, उसको क्या बोलते हैं? वोयरिस्टिकली। पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया? एडवर्ब है। ओनस के ऊपर स्टार मार्क कीजिए, a very important word. Onus means responsibility, burden, किसी का भार, कोई किसी चीज़ की ड्यूटी है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है, दैट मीन्स ओनस है। Part of speech is what? Noun. Missive, एक लेटर को क्या बोलते हैं? मिसिव। इसका भी पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया? नाउन। समझ आई वोकैबुलरी सभी को? एवरीवन, एक रिक्वेस्ट करूँगी कि सभी लोग लाइक कर देंगे इस सेशन को। जितने भी स्टूडेंट्स भूल गए हैं सेशन को लाइक करना, प्लीज़ लाइक इट। कर दिया? चलो आगे बढ़ते हैं, लेट्स मूव अहेड। आज के आर्टिकल पे आते हैं। Let's come today's to today's article. अच्छा, सबसे पहले मुझे क्वेश्चन का आंसर भी दे दो सभी लोग। हाउस द जोश एवरीवन? दो तीन दिन से द हिंदू नहीं हुआ था, आज फाइनली द हिंदू हो रहा है। So are you excited? Excited है सभी लोग? चलिए, रेमिस रेगुलेटर। रेमिस वर्ड का मीनिंग क्या होता है? ऐसा जो नेग्लिजेंट हो, जो ध्यान ना दे, केयरलेस हो। तो क्या समझ में आ रहा है? नेग्लिजेंट रेगुलेटर, जो रेगुलेटर है वो कैसा है? रेगुलेटर है वो नेग्लिजेंट है, केयर नहीं कर रहा। तो इसको समझ में आ रहा है कि जो टोन जो है वो लग रही है कि क्रिटिकल होगी।
ऑथर जो है बुराई करने के मूड में है, तो टोन कैसी लग रही है? क्रिटिकल लग रही है। आफ्टर द एनएसई फियास्को, जो एनएसई फियास्को मीन्स जो डिज़ास्टर हुआ, जो बहुत गलत चीज़ हुई, NSE is national security exchange, तो इस फियास्को के बाद, इस डिज़ास्टर के बाद सेबी को क्या रीअफर्म करना चाहिए? सेबी को रीअफर्म करना चाहिए, सेबी को किस चीज़ के ऊपर फोकस करना चाहिए कि वो पूरी तरीके से फोकस्ड है अपने छोटे-छोटे इन्वेस्टर्स को बचाने में, अपने छोटे-छोटे इन्वेस्टर्स को प्रोटेक्ट करने में। तो ऐसा लग रहा है कि ऑथर ने बुराई भी करी और यहाँ पे ऐसा भी लग रहा है कि ऑथर ने सजेशन भी दिया है। तो लास्ट में ऑथर ने क्या दिया है? लास्ट में ऑथर ने सजेशन भी दिया है। कोई दिक्कत? अच्छा, एक बच्चे का डाउट है, मैम यहाँ पे ऑन लिखा हुआ है, हाँ फोकस्ड, यहाँ पे बेटा वर्ब नहीं है, जब वर्ब होती है ना फोकस्ड तब उसके आगे ऑन नहीं लगाते। यहाँ पे फोकस्ड क्या है, एडजेक्टिव की तरह इस्तेमाल हुआ है। चलिए पहले आप लोग पढ़ेंगे फिर मैं समझाऊंगी। रीड इट एवरीवन, सभी लोग रीड करेंगे। जैसे ही पढ़ लेंगे कमेंट करेंगे डन। चलिए क्या लिखा हुआ है? The Securities and Exchange Board of India इस महीने की शुरुआत में एक उन्होंने बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्डर पास किया। सिग्निफिकेंट का मीनिंग क्या होता है? इंपॉर्टेंट। कंट्री के लार्जेस्ट स्टॉक एक्सचेंज को लेके, जो कि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज है इंडिया का, इसको लेके एक बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्डर पास किया। बेसिकली दो स्टॉक एक्सचेंजेस हैं हमारी कंट्री में, एक नेशनल स्टॉक एक्सचेंज और एक Bombay stock exchange, BSE and NSE.
As the markets regulator, market को रेगुलेट कौन करता है? सेबी करता है, जिसका प्राइमरी मैंडेट मतलब प्राइमरी फंक्शन क्या है उसका? सेबी सबसे पहले क्या सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ उसके लिए क्या है कि जितने भी लोगों ने इन्वेस्ट किया है उसकी सिक्योरिटीज़ में उनके इंटरेस्ट प्रोटेक्ट हो, उनमें से किसी का भी नुकसान ना हो, उनमें से किसी को भी धोखा ना मिले। तो सेबी ने एक 190 पेज का ऑर्डर पास किया। तो ये जो सेबी ने 190 पेज का ऑर्डर पास किया, इसने बहुत सारे सवाल उठा दिए, रिजॉल्व तो कम सवाल किए लेकिन बहुत सारे सवाल उठा दिए। इन पर्टिकुलर अगर मैं स्पेसिफिकली आपको बताऊँ तो ये क्या हाईलाइट करता है, सेबी का जो ऑर्डर है वो हाईलाइट करता है कि ये जो रेगुलेटर है, ये जो सेबी है, ये बहुत डिले कर रहा है। टार्डीनेस का मीनिंग क्या होता है? डिले कर रहा है, बहुत देरी कर रहा है इन एडजुडिशिएटिंग। एडजुडिशिएटिंग वर्ड का मीनिंग क्या होता है? जजमेंट देने में। तो ये जो सेबी है ये बहुत डिले कर रहा है जजमेंट देने में, एक बहुत ही सेंसिटिव मैनर को, बहुत ही सेंसिटिव मैटर को, जिसमें अपॉइंटमेंट का मैनर इन्वॉल्व है किसका, एक NSE official, top level NSE official का। साथ ही साथ रेगुलेटरी वायलेशंस भी हुए हैं, साथ के साथ रूल्स फॉलो भी नहीं किए गए हैं उस समय के सीईओ और एमडी चित्रा रामकृष्णा के द्वारा। उन्होंने क्या किया है, कॉन्फिडेंशियल जो इंटरनल इन्फॉर्मेशन थी वो एक अननोन पर्सन के साथ शेयर की थी। उन्होंने क्या किया था, एक कॉन्फिडेंशियल इंटरनल इन्फॉर्मेशन जो थी वो एक अननोन पर्सन के साथ शेयर की थी। बाय सेबीज ओन एडमिशन, सेबी ने इस बात को माना, क्या माना कि जो सबसे पहली कंप्लेंट थी जिसमें इल्ज़ाम लगाया गया था गवर्नेंस इश्यूज़ के ऊपर एनएसई के अप्रैल 2013 अपॉइंटमेंट को लेके, जहाँ पे उन्होंने आनंद सुब्रमण्यम को अपॉइंट किया था चीफ स्ट्रैटेजिक एडवाइज़र की तरह, वो जो पहली कंप्लेंट है वो कब आई थी? वो पहली कंप्लेंट आई थी दिसंबर 2015 में। मतलब क्या हुआ, ऑथर ने क्या किया, ऑथर ने इस पूरे के पूरे पैसेज की अगर मैं आपको समरी बताऊं, व्हाट इज़ द समरी बेटा, समरी ये है कि एनएसई को कौन हैंडल करता है, सेबी रेगुलेट करता है। सेबी ने एक 190 पेज का ऑर्डर निकाला, लेकिन इससे कुछ चीज़ें सॉल्व नहीं हुई, क्वेश्चंस उठ गए। प्रॉब्लम्स ये है कि सेबी ना बहुत डिले कर रहा है। आ, एक मैटर चल रहा है बहुत सेंसिटिव कि आ, जो सीईओ हैं और जो एमडी थी उस समय की चित्रा रामकृष्णन, उन्होंने कॉन्फिडेंशियल इन्फॉर्मेशन शेयर की थी एक अननोन पर्सन के साथ। फिर गवर्नेंस इश्यूज़ को लेकर कंप्लेंट्स भी आई थी सेबी में। 2013 में आई अपॉइंट किया गया था आनंद सुब्रमण्यम को, तो उसको लेके भी प्रॉब्लम्स आई थी। और ये जो रिपोर्ट है, ये जो कंप्लेंट है, दिसंबर 2015 में आई थी। मतलब इतनी पुरानी पुरानी कंप्लेंट्स हैं, इतनी सारी प्रॉब्लम्स चल रही हैं सेबी के गवर्नेंस को लेके। समझ आया सभी को, एवरीवन? चलो आगे पढ़िए, रीड इट।
जैसे ही पढ़ लेंगे कमेंट करेंगे डन। Completed, done everyone. अच्छा पढ़ते हैं क्या लिखा हुआ है। After an exchange of emails, emails exchange किए गए, मतलब बातचीत होना स्टार्ट हुआ इस टॉपिक को लेके। इस टॉपिक को लेके बातचीत हुई किस किस के बीच में ईमेल्स एक्सचेंज किए गए, सेबी के बीच में और नेशनल सिक्योरिटीज़ एक्सचेंज के बीच में। इन दोनों के बीच में बातचीत हुई 2016 में। फिर सेबी ने जो एक्सचेंज का बोर्ड था, इस एनएसई का जो बोर्ड था, इसको क्या काम दिया, इसको काम दिया कि आप पता लगाओ कि क्या कोई भी रूल्स को तोड़ा गया है। वायलेशन ऑफ नॉर्म्स का मतलब क्या होता है, norms means rules and regulations, violations means तोड़ा गया है। तो जब बातचीत शुरू हुई एनएसई और सेबी के बीच में, तो सेबी ने एनएसई को बोला कि आप पता लगाओ कि क्या कोई भी रूल्स एंड रेगुलेशंस को तोड़ा गया है। फिर क्या हुआ, नवंबर 2017 में नेशनल सिक्योरिटी एक्सचेंज ने एक रिपोर्ट भेजी। तो देखो 2016 से कहानी शुरू हुई, इनफैक्ट कहानी शुरू हुई 2013 से। इसका टाइमलाइन समझते हैं। 2013 में अपॉइंटमेंट किया गया। किसका अपॉइंटमेंट हुआ 2013 में? 2013 में अपॉइंटमेंट हुआ सुब्रे आनंद जी का। फिर 2015 में एक कंप्लेंट आई। फिर 2016 में सेबी ने बोला एनएसई को कि तुम भैया पता लगाओ कि सच में ऐसा भी हुआ भी है या नहीं हुआ। फिर 2017 में क्या हुआ, 2017 में एक रिपोर्ट भेजी एनएसई ने जो बोर्ड की इस कमेटी ने भेजी, nomination and remuneration. Nomination means select करना, रेम्यूनरेशन मीन्स पेमेंट्स देना। तो इस कमेटी ने एक रिपोर्ट भेजी जिसने क्या बताया कि बहुत सारी इरेगुलरिटीज़ हैं, मतलब हाँ रूल्स तोड़े गए हैं, उनके अपॉइंटमेंट को लेके बहुत सारी इरेगुलरिटीज़ हैं, उनके पास एक्सपीरियंस भी नहीं था और सिर्फ और सिर्फ मिस रामाकृष्णा ने ही अकेले उनको इंटरव्यू किया था, अकेले उनको इंटरव्यू किया और उनको सिलेक्ट कर लिया। तो मतलब इसकी रिपोर्ट में क्या आया, 2017 की रिपोर्ट में क्या आया, 2017 की रिपोर्ट में आया कि हाँ भाई प्रॉब्लम्स तो थी, कंप्लेंट फेक नहीं थी, कंप्लेंट झूठी नहीं थी, प्रॉब्लम्स तो थी। उसके बाद अलग अलग बट इंटरकनेक्टेड थी। फिर सेबी ने क्या किया, जब उसकी जांच चल रही थी दूसरे मैटर पे भी, दूसरा मैटर भी आया 2018 में, एक एविडेंस आया जिसमें क्या पता चला, ये एक मैटर चल रहा था, रामाकृष्णा जी ने सिर्फ अकेले इंटरव्यू लिया और अपॉइंट कर लिया। दूसरा मैटर क्या आया 2018 में, दूसरा मैटर आया कि रामाकृष्णा ने कुछ बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी सेबी की, बहुत ही इंटरनल इंफॉर्मेशन थी, बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी, उसको शेयर कर दिया कि एक ईमेल कम्युनिकेशन उन्होंने किया और सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन को शेयर कर दिया एक अननोन पर्सन के साथ। तो 2018 में ये वाला केस उठा। तो इतनी सारी केसेस चल रहे हैं। तो फिर एनएसई का जो कंक्लूजन है, जिसने क्या बताया, जिसका फाइंड एक फिर एक ऑडिट किया ई एन वाई कंपनी ने। फिर इस ई एन वाई कंपनी के ऑडिट से क्या पता चला, इस ई एन वाई कंपनी के ऑडिट से पता चला कि ये जो सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन जो शेयर की गई थी अननोन पर्सन के साथ, वो अननोन पर्सन कोई और नहीं था, वो अननोन पर्सन मिस्टर सुब्रमण्यन ही थे, जिनको अपॉइंट भी किया गया था, जबकि उनके पास एक्सपीरियंस भी नहीं था, अकेले उनका इंटरव्यू लिया गया था। और ये बात सेबी को भेजी गई अक्टूबर 2018 में। समझ आया पूरा का पूरा पैसेज? तो ऐसा लग रहा है कहानी चल रही है। 2013 में इनका अपॉइंटमेंट हुआ, 2015 में कंप्लेंट आई, 2016 में सेबी ने बोला एनएसई इस बात को पता लगाओ, 2017 में पता चला कि उनके पास एक्सपीरियंस भी नहीं था और रामा रामकृष्णन ने अकेला उनका इंटरव्यू लिया था। 2018 में एक और कंप्लेंट आई कि उन्होंने कोई सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन शेयर की है। फिर अक्टूबर 2018 में पता चला कि वो इन्फॉर्मेशन भी उन्होंने किसके साथ शेयर की थी, वो इन्फॉर्मेशन भी उन्होंने मिस्टर सुब्रमण्यन के साथ शेयर की थी। कोई दिक्कत एवरीवन? चलो आगे बढ़िए, आगे बढ़िए।
चलो आगे क्या लिखा हुआ है, फिर भी रेगुलेटर को 40 महीने लग गए, सब कुछ पता चल गया। 2013 से बात चल रही थी, 2022 पे पहुँच चुके हैं। 2018 में पता चल गया था, ई एन वाई ने अपनी रिपोर्ट दे दी थी कि ये सब काम हुआ है। फिर भी सेबी ने और 40 महीने लगाए इसके बाद, और उसमें भी बिना किसी समझाए हुए ये कंक्लूड किया कि वो अननोन पर्सन जो हो सकता है, ऐसा लग रहा है जो मिस रामाकृष्णा को गाइड कर रहा था, वो मिस्टर सुब्रमण्यन नहीं है। इन सब बातों के बाद भी ये was unlikely to be mister Subramanian, chances नहीं है कि वो मिस्टर सुब्रमण्यन नहीं है। वो मिस्टर सुब्रमण्यन जिसको सबसे ज़्यादा फ़ायदा हुआ उस गाइडेंस का, उनको प्रमोशन मिलता चला गया, वो ग्रुप ऑपरेटिंग ऑफिसर बन गए और उनके एनुअल पे भी इंक्रीज होते चले गए, जिन्होंने क्रॉस कर दिया उनकी एनुअल कंपेंसेशन को। 2013 में उनको 1.68 करोड़ मिल रहा था, अप्रैल 2016 में उनको 4.21 करोड़ मिलने लग गया। मतलब किस रेट से देखो उनका प्रमोशन होता हुआ चला गया। ऑस्टेंसिबली मीन्स जो ऊपर ऊपर से दिख रहा है। टू बी श्योर, अगर बिल्कुल कॉन्फिडेंट होने की बात करें तो सेबी इस बात को मानता है कि जो सेबी है वो हैमस्ट्रंग था, हैमस्ट्रंग मीन्स रेस्ट्रिक्टेड था by the N S C's dilatory approach. N S E जो है वो dilatory approach means expanding approach means time को डिले करता जा रहा था। सेबी ने क्या बोला, तो मेरी गलती नहीं है। सेबी ने क्या बोला, मैं तो एनएसई को लेटर लिखता था, मैं इनको खत लिखता था, मिसिव्स मीन्स लेटर, मैं इनको खत लिखता था, लेकिन ये खतों का आंसर बहुत देरी देरी से देते थे। सेबी ने ऐसा बोला। फिर that the board of a market infrastructure institution, एक इतना बड़ा इंस्टीट्यूशन है एनएसई, जिसके पास क्या है, क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है कि वो मिलियंस ऑफ इन्वेस्टर्स के ट्रस्ट को बचाएगा, दुख की बात तो ये है कि सेबी जो है मार्केट इंफ्रास्ट्रक्चर इंस्टीट्यूशन, जिसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है इतने सारे इन्वेस्टर्स के ट्रस्ट को बचाने की, वो सेबी फेल हो गया नज़र रखने में अपने सीईओ के बिहेवियर के ऊपर, अपने सीईओ के कंडक्ट के ऊपर। और इन सब चीज़ों के को भी छोड़ें तो सेबी जो है अपने ग्लोरी मतलब खो चुका है। मतलब इतनी सारी चीज़ें हो गई, मिसिव्स मीन्स बेटा लेटर, इतनी सारी चीज़ें हो गई, इतनी पुरानी चीज़ें हो गई, इतना डिले कर रहा है सेबी, काम भी नहीं कर रहा, और सारी चीज़ें बिल्कुल क्लियर हैं, सारे ऑडिट्स हो गए, सारी रिपोर्ट्स आ गई, रिपोर्ट्स ने ऑडिट्स ने सब कुछ सच बता दिया, लेकिन फिर भी वो सेबी जो है वो फेल हो गया, उसकी ग्लोरी लॉस्ट है, वो नज़र नहीं रख पाया अपने खुद के सीईओ पे कि उनका खुद का सीईओ क्या कर रहा है। समझ आया? आगे पढ़िए, क्या लिखा हुआ है। The regulator spills far too much ink. Spills far too much ink का मतलब क्या होता है? बहुत सारी इंफॉर्मेशन दी, बहुत सारे खत लिखे रेगुलेटर ने, सेबी ने बहुत सारी बातें लिखी। किस बात में? इन ऑलमोस्ट वोयरिस्टिकली, वोयरिस्टिकली मीन्स दूसरों के दर्द में खुश होने वाली। उन्होंने क्या बताया? उन्होंने कंटेंट बताया कि जो ईमेल पे बातचीत हुई थी मिस रामाकृष्णा की और उनके अननोन गाइड की, जिससे वो बातचीत करती थी और जिसको वो इन्फॉर्मेशन शेयर करती थी, उनकी जो बातचीत हुई थी उस बातचीत का कंटेंट सेबी ने सबको बताया। और सेबी ने क्या बोला? सेबी ने बोला कि देखो कोई भी नुकसान नहीं हुआ उस बातचीत से। सेबी ने अपने आप को बेगुनाह साबित करने के लिए क्या बोला कि कोई भी स्पेसिफिक लॉस नहीं हुआ इन्वेस्टर्स को एनएसई के द्वारा या मिस रामाकृष्णा की वजह से। अब रिस्पॉन्सिबिलिटी किसके ऊपर है? अब रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी की पूरी है सेबी के ऊपर।
मतलब अब सारी बातें जब सामने आ गई हैं, सारे के सारे सबूत जब सामने आ गए हैं, तो अब रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है? अब रिस्पॉन्सिबिलिटी है सेबी की कि वो इस बात को मेक श्योर करे कि कोई भी होली काउज ना हो। होली काउज मीन्स कोई भी ऐसी बात ना हो जो सरप्राइज कर दे हमें, कोई भी ऐसी बात ना हो जिससे हम चौंक जाएँ। उसके पूरे के पूरे रेगुलेटरी रजीम में, उसका पूरे के पूरे रेगुलेशंस में, पूरे के पूरे टाइम में जो वो पूरा रेगुलेट कर रहा है एनएसई को, उसमें कोई भी शॉकिंग बात ना हो। और अब वो लेज़र फोकस्ड रहे, लेज़र फोकस मीन्स हद से ज़्यादा फोकस्ड रहे अपने छोटे छोटे इन्वेस्टर्स को बचाने में। ओनस मीन्स बेटा रिस्पॉन्सिबिलिटी, रीअफर्म मीन्स उस बात को मेक श्योर करना, उस बात में कॉन्फिडेंस डालना। होली काउज मीन्स कोई बात जो बहुत शॉक दे, सरप्राइज कर दे। वोयरिस्टिकली मीन्स दूसरों के दुख में खुश होना। समझ आया आर्टिकल सभी को? Is the article crystal clear? बहुत लैंग्वेज थोड़ी सी डिफिकल्ट थी, बट आर्टिकल जो था वो बहुत मतलब कह सकते हैं इंफॉर्मेटिव था। तो अगर मैं टोन की बात करूँ तो what's the tone of the article? The article's tone was informative. Critical और सजेस्टिव भी था थोड़ा बहुत, बट जनरली क्या था, इंफॉर्मेटिव था। अच्छा, सभी को पता है डेढ़ बजे अचीवर सीरीज की क्लास के बारे में। जितने भी बच्चों को grammar में दिक्कत है, वोकैबुलरी में दिक्कत है, मेक श्योर कीजिए कि आप अचीवर सीरीज की क्लास को रेगुलरली अटेंड करें। एक सिंगल Session भी आपको इसका मिस नहीं करना है। मंडे टू फ्राइडे ये क्लास होती है डेढ़ बजे। कोई कोड पूछा रहा है इस क्लास को ओपन करने के लिए तो निवेशा कोड लिख देना, क्लास ओपन हो जाएगी। आगे बढ़ते हैं। अब हम क्या करेंगे, अभी हमने रीडिंग करी, now we'll do skimming. Indian economy बहुत तेज़ स्पीड पे बढ़ने वाली है बड़े बड़े कंट्रीज़ में, ऐसा फिनेंस मिनिस्ट्री की रिपोर्ट ने बोला। इंडियन इकोनॉमी तैयार है ग्रो करने के लिए, बहुत तेज़ी से बढ़ने वाली है। इतने सारे लार्ज नेशंस में अगर कंपेयर करें तो इंडिया की जो इकोनॉमी है बहुत तेज़ी से बढ़ने वाली है। बहुत सारे इनिशिएटिव्स हैं जो गवर्नमेंट ले रही है बजट में, ऐसा फिनेंस मिनिस्ट्री के इकोनॉमिक रिव्यू ने बोला। टोन कैसी लग रही है? कहना इसे हाईली ऑप्टिमिस्टिक, कहना इसे होपफुल, कहना इसे सैंग्विन। तो टोन क्या लग रही है? एक्सट्रीमली पॉजिटिव लग रही है, होपफुल लग रही है और सैंग्विन लग रही है। एक रिक्वेस्ट फिर से करूँगी, जितने बच्चों ने लाइक नहीं किया हुआ Session को एक बार लाइक ज़रूर कर दो। तो अगर बारह सौ बच्चे देख रहे हैं तो बारह सौ लाइक्स भी होने चाहिए। चलिए मुझे स्किम करो और मुझे सिर्फ मेन आइडिया बताना कि what is the main idea. Main idea क्या है?
इंडियन इकोनॉमी बहुत तेज़ी से बढ़ने वाली है, बहुत सारे अच्छे अच्छे इनिशिएटिव्स लिए हैं गवर्नमेंट ने। ये जो साल है ये हो सकता है ख़त्म करे एक इकोनॉमिक रीसेट के साथ, मतलब इकोनॉमी रीसेट कर जाएगी, मतलब अभी जो नीचे जा रही थी अब ऊपर की तरफ जाएगी। सबसे ज़्यादा ग्रोथ को ड्राइव करेगा मैन्युफैक्चर और construction. Performance linked incentive schemes भी आ गई हैं, बहुत सारा इन्वेस्टमेंट भी हो रहा है इंफ्रास्ट्रक्चर में। एग्रीकल्चर जिसमें इंक्रीज होता जा रहा है, नेट सोन एरिया में बहुत ज़्यादा एरिया बढ़ता जा रहा है, क्रॉप्स भी अलग अलग तरह की उगाई जा रही है। इससे क्या होगा, फूड बफर्स बढ़ेंगे, हमारे पास फूड का स्टॉक अच्छा होगा, फार्मर्स को भी बेनिफिट होगा, खूब सारा प्रोक्योरमेंट होगा। मिनिमम सप-, M S P, minimum support prices पर लोग फार्मर से सामान लेंगे और इनकम भी खूब अच्छी मिलेगी फार्मर्स को पीएम किसान स्कीम के द्वारा। तो मतलब एग्रीकल्चर भी प्रोग्रेस करेगा, मैन्युफैक्चरिंग और कंस्ट्रक्शन भी प्रोग्रेस करेगा, तो ओवरऑल इंडिया आगे की तरफ बढ़ेगी। तो मेन आइडिया क्या था, इकोनॉमी की ग्रोथ होगी। आगे स्किम कीजिए, स्किमिंग करनी है, रीडिंग नहीं करनी बेटा, ऊपर ऊपर से पढ़ के मेन आइडिया समझना है। हाँ बेटा, परफेक्शन क्लासेस हंड्रेड परसेंट होगी, डेफिनेटली होगी। साढ़े आठ बजे मिलेंगे इस क्लास के बाद परफेक्शन क्लास में। परफेक्शन क्लास की ना एक लत लग गई है ना, एक आदत हो गई है। अभी दो तीन दिन परफेक्शन क्लास नहीं हुई, दो दिन तीन दिन क्यों, हाँ दो दिन परफेक्शन क्लास नहीं हुई, तो इट वॉज लाइक कि दिन में कुछ अधूरापन था। कितने लोगों को ऐसा फील हुआ? आईएमएफ ने, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने क्या बोला कि ग्लोबल ग्रोथ एस्टिमेट को कम कर दिया, लेकिन उसने बोला कि इंडिया इकलौती वही ऐसी कंट्री है जिसकी ग्रोथ को हम ऊपर लेके जाएंगे। लोग स्ट्रांग हैं, पॉलिसी को बहुत दूरदर्शिता के साथ बनाया जा रहा है। वो इंडियन इकोनॉमी जो कम हुई थी इसमें, अब ऐसा लग रहा है सबसे तेज़ स्पीड से ग्रो करेगी।
रिपोर्ट ने बोला बजट ने इंडिया की इकोनॉमी का डायरेक्शन सेट कर दिया है, जो कैपिटल एक्सपेंडिचर है जो बहुत ज़्यादा होने वाला है और जीडीपी का इतना बढ़ गया है, खूब सारे पैसा भी दिया जाएगा स्टेट्स को इन्वेस्ट करने के लिए, जो गति शक्ति के इंजन हैं उनको पावर किया, पावरफुल बनाया जाएगा, जिससे कि इंफ्रास्ट्रक्चर में जो कमियां हैं वो कम हो जाएं, खूब सारा प्राइवेट इन्वेस्टमेंट हो कंट्री में, तो ये सारी की सारी चीज़ें कंट्री को ग्रो करवाएंगी। तो पूरे के पूरे पैसेज में क्या लिखा हुआ है? पूरे के पूरे पैसेज में लिखा हुआ है कि क्या-क्या चीज़ें की जाएंगी इकोनॉमी को बढ़ाने के लिए। Investment, public investment, private investment, help to states, गति शक्ति, गति शक्ति, इन सारी चीज़ों से इकोनॉमी ऊपर जाएगी। टेस्टिमनी मीन्स किसी बात का कोई प्रूफ हो, इंक्लूजन मीन्स इंक्लूड कर लेना, साथ में लेना। आगे पढ़िए। मतलब ऑथर जो है हाईली ऑप्टिमिस्टिक है। ऑथर ने सारी बातें सिर्फ और सिर्फ अच्छी ही अच्छी की है। हाँ बेटा, इसका पीडीएफ मिल जाएगा आपको टेलीग्राम पे, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक टेलीग्राम चैनल दिया हुआ है, उसको ज्वाइन कर लो, you will get the PDF. अगर थर्ड वेव के इम्पैक्ट की बात करें तो ओवरऑल इकोनॉमिक एक्टिविटी स्ट्रांग रही है, अच्छी परफॉर्मेंस रही है सारी चीज़ों की, इन सब की परफॉर्मेंस बहुत अच्छी रही है। एक बार ये जो अनसर्टनिटी थी, जो टेंशन थी कोविड की वजह से, वो लोगों के दिमाग से हट जाएगी, कंजम्पशन बढ़ जाएगा, डिमांड अच्छी हो जाएगी, प्राइवेट सेक्टर भी आ जाएगा, वो भी इन्वेस्टमेंट करेगा, प्रोडक्शन को बढ़ाएगा, डिमांड को पूरी करने के लिए। एक्सटर्नल शॉक्स को छोड़ दो, अगर बाहर से कोई शॉक आता है तो उसको छोड़ दो, अगर ये सब चीज़ें इंडिया में होती हैं तो ये इंडियन इकोनॉमी के लिए बहुत अच्छा साबित होंगी, ऐसा फिनेंस मिनिस्ट्री ने बोला। लास्ट पैराग्राफ। आज इनफैक्ट मैं क्या करूँगी स्टूडेंट्स, ये जो इस वीडियो के नीचे टेलीग्राम चैनल दिया हुआ है ना, कुछ पीडीएफ्स उसमें से बीच में से मिसिंग थी, है ना, कुछ कुछ पीडीएफ शेयर नहीं हुई थी, तो पूरे के पूरे लास्ट वीक की सारी पीडीएफ्स को एक साथ शेयर कर दूँ, ठीक है। एंड अब से आई विल मेक श्योर कि आपको इस क्लास के तुरंत बाद ही पीडीएफ मिल जाया करे।
बजट ने क्या बोला कि जीडीपी ग्रोथ इतने की होगी, जीडीपी डिफ्लेटर जो होगा वो इतना परसेंट होगा। डिफ्लेटर मीन्स महंगाई कम होना, कोई चीज़ नीचे की तरफ जाना उसको बोलते हैं डिफ्लेटर। जो ग्रोथ का कंपोनेंट है वो जो इतना है वो फोरकास्ट के लगभग बराबर है, जो 7.8% का किया था इन्होंने। जो रेपो रेट है वो रिवर्स रेपो रेट है जो चेंज नहीं हुआ, मतलब आरबीआई ने चेंज नहीं किया। और अकोमोडेटिव स्टांस, अकोमोडेटिव स्टांस का मतलब क्या होता है, ग्रोथ को सपोर्ट करने वाली वाली प्रायोरिटी है, इससे ग्रोथ को प्रायोरिटी दी जा रही है इन अनसर्टेन टाइम्स के टाइम। और इन्वेस्टमेंट को स्ट्रॉन्ग बनाया जाएगा, जो बजट का इन्वेस्टमेंट ओरिएंटेशन है उसको भी स्ट्रॉन्ग बनाया जाएगा। तो यही सारी की सारी चीज़ें दी गई हैं इस पैसेज में। मतलब ओवरऑल पैसेज की टोन बहुत अच्छी थी, सब चीज़ें बढ़िया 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 हो रही हैं। चलो अब आपका डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन आज का ये है कि आप मुझे बताओगे कि फर्स्ट आर्टिकल में सेबी के ऊपर क्या ब्लेम लगे थे, या फिर दो कौन-कौन सी केसेस थे जो फर्स्ट आर्टिकल में मेंशन थे। तो आज का आपका डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन यही है कि कौन-कौन से दो केसेस थे जो आपके फर्स्ट आर्टिकल में मेंशन थे। ठीक है, सभी लोग को बताना है कमेंट सेक्शन में। 12 शब्द हैं, इनमें से 6 वर्ड्स का मीनिंग सभी को कमेंट सेक्शन में लिखना है। Everyone has to write the meanings of at least 6 words in the comment section. और सभी everyone will write it, सभी लोगों को लिखना है कम से कम 6 वर्ड्स का मीनिंग कमेंट सेक्शन में। चलो 5 वर्ड्स हैं, match the columns, tell me the answers. बेटा सेकेंड आर्टिकल फाइनेंशियल एक्सप्रेस से होता है जनरली। ऑब्लिटरेट वर्ड का मीनिंग क्या होता है? किसी चीज़ को ख़त्म कर देना। पर से, बाय इटसेल्फ, कॉन्ज्योर, इमेजिन करना। लॉडेबल बहुत बढ़िया। मीनेस खतरा। 3 1 5 2 एंड 4, 3 1 5 2 एंड 4 स्कोर्स। चलिए let's come to the vocab now. Vocabulary पे आ जाते हैं। तो पहला वर्ड है to carve something out. To carve something out का मतलब क्या होता है? सक्सेसफुली किसी चीज़ को क्रिएट करना। To carve something out means आपने किसी चीज़ को सक्सेसफुली क्रिएट किया। ये पूरा का पूरा क्या है? राइट, ये जो है ये पूरा का पूरा एक फ्रेज है। आर्सेनल, आर्सेनल क्या होता है? जो जो चीज़ें आपके पास अवेलेबल हैं, जो जो रिसोर्सेज आपके पास अवेलेबल हैं, जो जो चीज़ें आपके पास अवेलेबल हैं, उसको हम क्या बोलते हैं? आर्सेनल।
Part of speech is what? Noun. Flicker, बहुत तेज़ी से मूवमेंट्स करना। फॉर एग्जाम्पल कैंडल जो है वो फ्लिकर कर रही है, दिस इज़ द कैंडल, ये फ्लिकर कर रही है, मतलब बहुत तेज़ी से बहुत जल्दी जल्दी मूवमेंट्स कर रही है। एक्शन की बात कर रहे हैं तो पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया? वर्ब। एट द हेल्म, ये पूरा का पूरा क्या है? ये फ्रेज है। एट द हेल्म मीन्स कोई चीज़ कंट्रोल में है, in control. At the helm means something is in control, आपके कंट्रोल में वो चीज़ है। ग्लीन करना, अलग अलग सोर्सेज से ऑब्टेन करना, बड़ी मुश्किल से कोई चीज़ मिली है आपको अलग अलग जगह से, उसको क्या बोलते हैं? आपने क्या किया है? ग्लीन किया है, आपको वो चीज़ अलग अलग जगहों से मिली है। पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया? राइट। ये जो शब्द है ये हमारा क्या है? This word is a verb. ये जो शब्द है ये हमारा वर्ब है। सोबरिंग, बहुत ज़्यादा सेंसिबल चीज़ हो जाना, बहुत ज़्यादा सीरियस मूड हो जाना, उस सीरियस मूड को क्या बोलते हैं? सोबरिंग मूड। वर्ब की तरह भी यूज़ करते हैं, तो ये क्या है? हमारा वर्ब है। कोई दिक्कत किसी को वोकैबुलरी में? Take a screenshot everyone, screenshot ले लीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। रेप्लिकेट मीन्स किसी चीज़ की कॉपी बनाना, उसको क्या बोलते हैं? रेप्लिकेट करना, make an exact copy of. Part of speech क्या हो गया? वर्ब। अनएनविएबल, इसका मतलब क्या है? वो चीज़ आपको चाहिए ही नहीं, वो चीज़ अनडिज़ायरेबल है, ख़राब है वो चीज़, मीन्स आपको वो चीज़ नहीं चाहिए, डिफ़िकल्ट है, अनडिज़ायरेबल है या अनप्लेजेंट है, means it is unenviable. Part of speech क्या हो गया? लास्ट में ए बी एल ई लग रहा है। जिन शब्दों के लास्ट में ए बी एल ई लगता है वो वर्ड्स हमारे एडजेक्टिव्स होते हैं। प्रिवेल रहना मीन्स बने रहना, पावरफुल बने रहना, आ, कायम रहना, उसको क्या बोलते हैं? प्रिवेल करना। एक्शन है, पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया? वर्ब। प्रूव मोर पावरफुल और सुपीरियर। ऑगर मीन्स आगे आने वाली चीज़ों की चेतावनी कि आगे कुछ अच्छा होने वाला है या बुरा होने वाला है, आगे आने वाले इवेंट्स के बारे में बताना, that is augur. Portend means predict करना कि आगे क्या होगा। एक्शन की बात कर रहे हैं तो पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया? वर्ब। एस्ट्यूटली, एस्ट्यूटली मीन्स बहुत ही ज़्यादा दिमाग लगाते हुए, बहुत केयरफुली आप चीज़ों को इवैल्यूएट कर रहे हो, अपने परसेप्शंस को इस्तेमाल कर रहे हो, अपने सेंसेस को इस्तेमाल कर रहे हो चीज़ों को इवैल्यूएट करने के लिए। असेस वर्ड का मीनिंग क्या होता है? इवैल्यूएट करना। तो एस्ट्यूटली क्या हो गया? एडवर्ब हो गया। एडजेक्टिव के साथ एल वाई लगता है तो वो क्या होता है? एडवर्ब होता है। फाउंड वंस फीट, ये पूरा का पूरा एक फ्रेज है, मतलब अब आप क्या हो रहे हो, एक नई सिचुएशन में कंफर्टेबल होते जा रहे हो। यू हैव फाउंड योर फीट मतलब अब, अब आप उस चीज़ में कंफर्टेबल हो। समझ में आई वोकैबुलरी सभी को?
यस, चलिए let's come to the article now. अब आर्टिकल पे आते हैं। ब्लोन अवे, ब्लोन अवे देखते हैं। India was too good for the sorry हाँ जी, India was too good for the West Indies despite the change at the helm. India जो है वेस्ट इंडीज़ के लिए बहुत अच्छी थी, हालाँकि क्या हुआ, कंट्रोल चेंज हो गया। एट द हेल्म वर्ड का मीनिंग क्या होता है, कोई चीज़ कंट्रोल में, तो जो कंट्रोल था वो चेंज हो गया, मतलब जो रिजीम था वो क्या हो गया, चेंज हो गया। अभी समझ में आएगा ऑथर क्या कहना चाहते हैं जब हम पैसेज को पढ़ेंगे। तो let's read the passage now. चलिए रीड इट। जैसे ही पढ़ लेंगे कमेंट करेंगे डन। बहुत सारे बच्चों को तो फेवरेट टॉपिक मिल गया होगा, आप में से बहुत सारे लोगों का क्रिकेट फेवरेट टॉपिक होता है, तो आपको तो बहुत अच्छे से समझ में आ रहा होगा। डन एवरीवन। चलो, इंडियाज ट्विन स्वीप्स, इंडिया जो दो बार मतलब इंडिया ने गेन किया, क्या 3-0 each against the West Indies ODI series में, मतलब इंडिया दो बार जीती। और सबसिक्वेंट उसके बाद 2020 में जो क्लैशेस हुए, जो गेम्स हुए आमने सामने, उनका जो ऑगर वेल वो हमें अच्छा आगे का संकेत देते हैं। ऑगर वेल का मतलब क्या होता है, वो हमें अच्छा संकेत देते हैं। रोहित शर्मा के अंडर जो होस्ट का जो वाइट बॉल क्रिकेट था वो बहुत सुपीरियर, मतलब होस्ट मीन्स जिसने, जिसके यहाँ मैच हो रहे हैं, मतलब इंडिया, इंडिया जो क्रिकेट है बहुत अच्छा है to the man from the Caribbean, मतलब जो लोग वेस्ट इंडीज़ से हैं तो हम, हम, हमारा जो क्रिकेट की जो स्किल्स हैं वो सब बहुत अच्छी है।
स्कोर्स वर एस्ट्यूटली डिफेंडेड, अच्छे से हमने मतलब स्कोर्स आए, मैचेस हमने अच्छे से खेले, हमने खूब अच्छा स्कोर किया, हमने टारगेट्स को अपना बहुत अच्छे से पा लिया और इंडिया ने विनिंग आर्क, मतलब इंडिया जीत गई। मैच जो हुआ अहमदाबाद के इतने बड़े नरेंद्र मोदी स्टेडियम में और कोलकाता के हैलोड, हैलोड मीन्स एक तरीके से मेक सेक्रेड, पवित्र, एल्डन गार्डन्स में, मतलब सब जगह इंडिया ही जीती। It was a welcome balm, बड़ा ही वेलकम बाम मीन्स जो चीज़ आपको रिलैक्स करे, तो इंडिया के लिए बड़ा ही अच्छी चीज़ थी for a unit that was smarting. Smarting का मतलब होता है दर्द में होना, तो इंडिया जो है पहले दर्द में थी, क्यों इंडिया हार गई थी अपने पिछले साउथ अफ्रीका टूर में, जहाँ पे टेस्ट और ओडीआई सीरीज़ दोनों में हार के आई थी, तो इंडिया बहुत दर्द में था। तो अब जो इंडिया वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ जीता है तो अब इंडिया को सुकून मिला है। समझ आया सभी को? तो इस पैराग्राफ की समरी क्या हो गई? समरी ये है कि इंडिया पिछली बार साउथ अफ्रीका टूर में हारी थी, इंडिया बहुत दर्द में थी, पेन में थी। अब इंडिया वेस्ट इंडीज़ से जीत गई है, तो अब इंडिया बहुत सुकून में है और इंडिया ने प्रूफ कर दिया कि इंडिया के लोग बहुत सुपीरियर हैं वेस्ट इंडीज़ के क्रिकेटर्स से। चलो आगे पढ़िए, जैसे ही पढ़ लेंगे कमेंट करेंगे, डन। पढ़ लिया? चलो आगे क्या लिखा हुआ है? दोज ओवरसीज सेटबैक्स, जो इंडिया को एक तरीके से नेगेटिव चीज़ों का सामना करना पड़ा था, क्या कि विराट कोहली ने रिज़ाइन कर दिया था टेस्ट कैप्टनसी से कि मैं कैप्टन नहीं हूँगा, उन्होंने रेजिग्नेशन दे दिया। एंड द इनएविटेबल, और इसको रोक नहीं सकते, वो जो डिस्ट्रैक्शन हुआ कि आईपीएल का ऑक्शन हुआ तो उसकी वजह से भी इंडियन प्लेयर्स डिस्ट्रैक्ट हुए। तो ये दोनों चीज़ें जो साथ में हुई, विराट कोहली का रेजिग्नेशन और आईपीएल की वजह से इंडियन प्लेयर्स डिस्ट्रैक्ट हुए, इन सबको पोस्टपोन कर दिया गया। बैक बर्नर का मतलब क्या होता है, इन सब की वैल्यू कम हो गई, क्योंकि जो रोहित के मेन थे, मतलब जो हमारी क्रिकेट टीम थी, वो जीत गई वेस्ट इंडीज़ की क्रिकेट टीम के ऊपर, मतलब हमने वेस्ट इंडीज़ की क्रिकेट टीम को हरा दिया। रिजल्ट्स जो हैं चलो अभी आ जाएँगे, बट उनका बहुत बड़ा इम्पैक्ट है क्योंकि this is also an exercise, क्योंकि ये एक एक्सरसाइज होगी जहाँ पे क्या बनाया जाएगा, just one second, limited overs squads बनाए जाएँगे, मतलब ओवर्स के मतलब पूरे पूरे ग्रुप्स बनाए जाएँगे। जो आईसीसी 2020 वर्ल्ड कप होगा जो ऑस्ट्रेलिया में होगा अक्टूबर में या नवंबर में, और आईसीसी वर्ल्ड कप जो अगले साल इंडिया में होगा। इस सब की consistency, for all its consistency in cricket across formats, अलग अलग फॉर्मेट्स होते हैं तो कंसिस्टेंसी मीन्स रेगुलरिटी। अगर हम बात करें, इंडिया जो है बहुत बड़ा आईसीसी सिल्वरवेयर जीती थी 2013 चैंपियंस ट्रॉफी इंग्लैंड में, और एक बहुत सीरियस फैक्ट है, मतलब इंडिया जो है पिछली बार 2013 में जीती थी और अभी हम 2022 में हैं। अब रोहित के पास बहुत ही विजिबल हूँ सभी को अब मैं, यस ओके। तो अब रोहित के पास बहुत ही मुश्किल काम है। क्या मुश्किल काम है कि वो उसी चीज़ को रेप्लिकेट करें, उसी चीज़ को करें जो एम एस धोनी में, जिसमें एम एस धोनी स्पेशलाइज थे। एम एस धोनी हमेशा जिताते थे इंडिया को, तो अब रोहित का भी क्या काम है, रोहित का भी यही काम है कि वो अब इंडिया को जिताएँ सारे मैचेस में। समझ आया सभी को? चलिए नेक्स्ट पैराग्राफ आगे पढ़िए, जैसे ही पढ़ लेंगे कमेंट करेंगे डन।
चलिए आगे क्या लिखा हुआ है, अहमदाबाद में Am I visible? Am I visible now, everyone? Yes? चलो, तो from the ODIs in Ahmedabad, Ahmedabad में जो हुआ, जो मैचेस हुए, कोलकाता में जो मैचेस हुए, इन सभी में क्या हुआ, इन सभी में इंडिया को अलग-अलग हीरोज़ मिले। स्पीस्टर प्रसिद्ध कृष्णा, आ, ये एक, आ, ये जो, ये जो क्रिकेटर हैं जिनको ने, जिनका नाम रखा गया, जिनको क्या बोला गया, प्लेयर ऑफ द सीरीज़ बोला गया। प्रसिद्ध कृष्णा को बोला गया player of the series ODI leg में। इन्होंने ही caught the eye, caught the eye का मतलब क्या है, सबकी नज़र इन पर चली गई। इन्होंने 9 विकेट्स लिए with his 9 wickets. And in batting, अगर हम बैटिंग की बात करें तो सूर्य कुमार यादव जो हैं उन्होंने इंडिया के चा-, रन के चार, मतलब उन्होंने सबसे ज़्यादा रन्स बनाए, उन्होंने टॉप किया और उन्होंने टोटल कितने रन्स बनाए, 104 रन्स बनाए। मतलब प्रसिद्ध कृष्णा ने सबसे ज़्यादा विकेट्स लिए और सूर्य कुमार यादव ने सबसे ज़्यादा रन बनाए। इवन विदाउट इंजर्ड, मतलब हार्दिक पांड्या नहीं थे, रविंद्र जडेजा नहीं थे, दोनों के दोनों इंजर्ड थे। इनके बिना भी जब the host, host means India जहाँ पे मैच हुआ, गॉट इट्स पॉइज राइट, मतलब इंडिया ने बिल्कुल सही बैलेंस अचीव किया, क्योंकि जो ऋषभ पंत है उन्होंने इंडिया को वो बैलेंस दिया। श्रेयस अय्यर, उन्होंने 80 स्ट्रक किए, उन्होंने मतलब 80 रन्स बनाए इन द लोन ओडीआई, सिर्फ ओडीआई, लोन मीन्स अकेला, सिर्फ ओडीआई, ओडीआई में उन्होंने 80 रन्स बनाए। और जो न्यू मिडल ही प्लेड, जो उन्होंने खेला, and the new middle order revolving around Kohli, और विराट कोहली के अराउंड जो चीज़ें चल रही थी, फाउंड इट्स फीट, मतलब वो कंफर्टेबल हो गए, मतलब विराट कोहली की कैप्टनसी के बिना भी चीज़ें अच्छी हो गई। इन द ट्वेंटी ट्वेंटी आईज इंडिया को कॉन्फिडेंस मिला। वो कॉन्फिडेंस इंडिया को कहाँ से मिला? इंडिया को कॉन्फिडेंस मिला जो ओडीआई सीरीज जीता, मतलब पहले इंडिया ने ओडीआई सीरीज जीती, उसके बाद इंडिया ने ट्वेंटी ट्वेंटीज जीती।
सूर्य कुमार प्रॉस्पर्ड, सूर्य कुमार को बहुत अच्छे रन्स मिले। वाइल रुकीज, रुकीज मीन्स जो नए लोग आए, रुकीज का मीनिंग क्या होता है, जो नए लोग आए, जो नए लोग आए जैसे वेंकटेश अय्यर एंड ईशान किशन, उनके भी मोमेंट्स थे, उन्होंने भी बहुत अच्छा परफॉर्म किया। मतलब क्या हुआ, सबका परफॉर्मेंस बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहा। तो इस पैराग्राफ की अगर हम समरी की बात करें तो what is the summary, summary क्या हो गई कि जितने भी क्रिकेटर्स थे, सूर्य कुमार यादव थे या फिर प्रसिद्ध कृष्णा थे या श्रेयस अय्यर या फिर वेंकटेश अय्यर, ईशान किशन, सब लोगों ने बहुत बहुत अच्छा परफॉर्म किया। चलिए आगे पढ़िए। पॉइज अटेन करना मीन्स बैलेंस बनाना, इक्विलिब्रियम बनाना, उसको बोलते हैं पॉइज अटेन करना। जैसे ही पढ़ लेंगे कमेंट करेंगे डन। हाँ जी, आगे क्या लिखा हुआ है, सीमर, सीमर मीन्स बॉलर। जो हर्षल पटेल थे उन्होंने भी अच्छा परफॉर्म किया। इंडिया का pace, pace means speed, arsenal means सारी की सारी रिसोर्सेज। इंडिया में जितने भी लोग हैं जो बहुत तेज़ बॉलिंग करते हैं उसको भी एक another arrow means another hit मिला। मतलब सब लोगों का जो परफॉर्मेंस था वो ओवरऑल बहुत अच्छा था। इंडिया ज़्यादातर चीज़ों को जीत गया। और इवन इफ़ दी ऑपोजिशन, अगर जो ऑपोजिशन था मतलब सामने वेस्ट इंडीज़ था, despite the odd flicker, West Indies के अंदर भी एक जान थी, फिर भी वेस्ट इंडीज़ ने कोई भी चैलेंज नहीं पोस्ट किया इंडिया के लिए, मतलब इंडिया आसानी से जीत गया। गोइंग थ्रू अ ट्रांजिशन, जो चेंज आ रहा था वेस्ट इंडीज़ में, तो जो वेस्ट इंडीज़ है वो नया बन रहा है वेटरन पोलर्ड की। वेटरन मीन्स जो बहुत ही ज़्यादा फेमस और बहुत ही ज़्यादा पुराने खिलाड़ी हैं, उनके आगे वेस्ट इंडीज़ एक नया आ, नयापन आ रहा है वेस्ट इंडीज़ में। जो बैटर है, बैटर मीन्स जिन्होंने बैटिंग की, निकोलस पूरन, उन्होंने सस्टेनेंस ऑफर किया, मतलब वो बने रहे, जबकि जो कुछ और थे उन्होंने अपने अंदर वो ऑड स्पार्क दिखाया, मतलब वो चमक थी लेकिन वो इनफ नहीं थी। 1983 में जब वर्ल्ड कप हार गए थे इंडिया के आगे कपिल देव मैन को, मतलब इंडिया वर्ल्ड कप जीत गया था, उस समय क्लाइव लॉयड्स के जो मैन थे वो इंडिया में आए थे बदले लेने की चाहत से, मतलब बदला लेना चाहते थे। टेस्ट सीरीज़ जीती गई 3-0 से और जो ओडीआईज हैं वो जीते गए 5-0 से, मतलब बहुत अच्छे स्कोर से टेस्ट सीरीज़ और ओडीआई हमने जीती। वेस्ट इंडीज़ का जो स्वैगर है कि वेस्ट इंडियन स्वैगर की, मतलब वेस्ट इंडियन स्वैगर का मतलब क्या हो गया कि मतलब जो उनका जलवा था वो अब तो एक मेमोरी बन गया है, मतलब इतनी बुरी तरीके से वेस्ट इंडीज़ को हराया है कि अब उनका जलवा पुराना हो गया है। अब इंडिया क्या चाहता है, इंडिया बनाना चाहता है अपना खुद का विनिंग क्वोशेंट, मीन्स इंडिया अब, अब जीता है और इंडिया चाहता है कि अब इंडिया को जीत के लिए ही लोग याद करें और इंडिया आगे भी सारे मैचेस जीतता चला जाए। समझ में आया पैसेज सभी को? Is the passage clear to everyone? Yes? चलो, 1:30 बजे की अचीवर सीरीज क्लास के बारे में आई होप सभी को पता है, everyone knows about it. 1:30 P M पे होगी आपकी अचीवर सीरीज क्लास। जितने बच्चों को grammar में दिक्कत है, वोकैब में दिक्कत है, मेक श्योर कीजिए कि आप इस अटेंड क्लास को 100% अटेंड करें ही करें। वेंजेंस मीन्स बेटा बदला, रिवेंज। अब हम क्या करेंगे, स्किमिंग करेंगे। Now we'll do skimming. India UAE FTA जो ट्रेड एग्रीमेंट है ये रास्ता देगा बहुत सारी जॉब्स के लिए साथ। इंडिया और यूएई का जो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट हुआ है ये बहुत सारी जॉब्स का एक रास्ता देगा। यूएई ने, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स ने इंटरेस्ट दिखाया है कि वो आईआईटीज़ के साथ एंगेज करना चाहता है ये देखने के लिए कि क्या वो एक कैंपस सेट कर सकते हैं उनकी कंट्री में। स्टूडेंट एक्सचेंज प्रोग्राम के ऊपर भी डिस्कशन हो रहा है, ऐसा पीयूष गोयल ने मंडे को ट्वीट किया। मतलब क्या बात हो रही है कि आईआईटीज़ के साथ एंगेजमेंट हो रहा है यूएई का, कि क्या आईआईटीज़ यूएई में बनाए जा सकते हैं, तो आईआईटीज़ के साथ वो लोग एंगेज कर रहे हैं कि आईआईटीज़ को यूएई में भी बना दो, और स्टूडेंट एक्सचेंज प्रोग्राम के बारे में भी बात कर रहे हैं। स्टूडेंट एक्सचेंज प्रोग्राम मीन्स हमारे स्टूडेंट्स आपके यहाँ पढ़ेंगे और आपके स्टूडेंट्स हमारे यहाँ पढ़ेंगे। चलिए स्किम कीजिए और मुझे मेन आइडिया बताइए।
क्या समझ आया? इंडिया और यूएई जो है एक दूसरे की प्रोफेशनल बॉडीज़ को रिकॉग्नाइज करेंगे, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस को रिकॉग्नाइज करेंगे, एक फ्री ट्रेड अग्रीमेंट साइन करने जा रहे हैं, या पिछले हफ्ते फ्री ट्रेड अग्रीमेंट साइन हो गया है, ऐसा पीयूष गोयल ने बोला। ये जो डेवलपमेंट है ये ऑपरेशंस को स्ट्रॉन्ग बनाएगा यूनिवर्सिटीज़ के बीच में, स्टूडेंट्स के बीच में और एम्प्लॉयर्स के बीच में। यूएई ने इंटरेस्ट दिखाया है कि वो आईआईटीज़ के साथ एंगेजमेंट करेगा, जिससे कि आईआईटीज़ जो है उनकी कंट्री में जाके कैंपस खोल पाएंगे। स्टूडेंट एक्सचेंज प्रोग्राम्स के बारे में भी डिस्कस हुआ। दोनों इकोनॉमीज चाहती हैं कि उनका जो ट्रेड है वो इतना हो जाए पाँच सालों में, अभी इतना है, अब वो इतने को टारगेट कर रही है, तो अपॉर्चुनिटीज़ कम से कम मिलियन जॉब्स की अब ओपन हो जाएंगी इंडियन यूथ के लिए, तो इंडियन यूथ के लिए जॉब्स इंक्रीज हो जाएंगी। चलिए आगे स्किमिंग कीजिए, स्किम इट एवरीवन। अच्छा, कल मैंने आप सभी लोगों को हिंदू editorial की जो पीडीएफ शेयर नहीं हुई थी ग्रुप पे, वो सारी पीडीएफ शेयर कर दी थी, मिल गई थी सभी को? टेलीग्राम चैनल पे कल मैंने आपको सारी पीडीएफ शेयर कर दी थी। I hope everyone got them. हाँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ही एक टेलीग्राम चैनल है, daily editorial analysis by Nimisha ma'am, उसमें मैंने सारी पीडीएफ्स आप लोगों को शेयर कर दी थी। आगे क्या लिखा हुआ है, वो इंडस्ट्रीज़ जो लेबर इंटेंसिव है, जिनमें बहुत लेबर लगती है, जिसमें टेक्सटाइल्स भी आ गई, ज्वेलरी भी आ गई, लेदर आ गया, फर्नीचर आ गया, कुछ इंपॉर्टेंट सेक्टर्स आ गए जैसे इंजीनियरिंग गुड्स आ गए, इन सबका फ़ायदा होगा इस ट्रेड से। ये विन विन डील है दोनों के दोनों कंट्रीज़ के लिए। इंडिया ने अपना फर्स्ट फ्री ट्रेड अग्रीमेंट एक साल में फरवरी अठारह को किया है और यूएई के साथ इसको साइन किया है। ये अर्ली मई तक आ जाएगा। ये जो साइन किया गया है गोयल जी ने साइन किया है और वहाँ के minister of economy Abdullah bin Touq Al Marri ने साइन किया है। कितना बड़ा नाम है बाप रे। एक मीटिंग अटेंड की थी जिसको प्राइम मिनिस्टर ने भी अटेंड किया था, वहाँ के क्राउन प्रिंस ने भी अटेंड किया था, शेख मोहम्मद बिन जायद अल नाहयान। तो ये बताया गया उस मीटिंग में कौन-कौन था और ये मीटिंग, ये अग्रीमेंट अब साइन हो गया है। और अब ये जो अग्रीमेंट है ये कब से लागू होगा? ये अग्रीमेंट लागू होगा मई से। चलिए आगे पढ़िए।
दोनों के दोनों कंट्रीज अब एक गोल्डन एरा में एंटर कर रही है, दोनों कोऑपरेट करेंगी चीज़ों में, और ये साइन हो चुका है। गोयल ने ट्वीट किया था ये जब अग्रीमेंट साइन हो गया था कि हमारी ट्रेड की जो लिमिट है स्काई है, मतलब ट्रेड बहुत बड़ा, बहुत ऊंचा जाएगा और रिश्ते हमारे बहुत अच्छे होंगे, हम एक शेयर्ड फ्यूचर बनाएंगे और हम अपने लोगों की प्रॉस्पेरिटी को बढ़ाएंगे। अबू धाबी ने ड्यूटी फ्री एक्सेस दे दिया है 90% ऑफ इंडियन एक्सपोर्ट्स को। न्यू दिल्ली भी जो है 80% सप्लाईज को जीरो टैक्स पे लेके आएगा। मतलब क्या साइन हुआ? Free trade agreement New Delhi मतलब इंडिया और यूएई के बीच में साइन हो चुका है। इसी के ऊपर ये पूरा का पूरा आर्टिकल था। समझ में आए दोनों आर्टिकल सभी को? I hope yes. हम्म, चलिए, तो आज का डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन है कि इंडिया ने जो जीता है, इंडिया की जो जीत हुई है वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ ओडीआई में भी और ट्वेंटी ट्वेंटी आईज में भी, तो आपका क्या ओपिनियन है इसको लेके? आप अपनी फीलिंग्स बताएंगे इसको लेके। तो फर्स्ट आर्टिकल के बेसिस पे you will tell your feelings. India की जीत को लेके आप खुश हैं या बहुत खुश हैं या ठीक हैं, सभी लोग अपनी फीलिंग्स बताएंगे कमेंट सेक्शन में। 12 शब्द दिए हुए हैं, इनमें से 5 वर्ड्स का मीनिंग सभी को कमेंट सेक्शन में लिखना है। Everyone has to write the meanings of 5 words in the comment section. Screenshot ले लीजिए सभी लोग। Everyone will take the screenshot. चलिए match the column, tell me the answers. Tardiness means late होना, इनएक्सप्लिकेबल जिसको समझाया नहीं जा सकता, ऑस्टेंसिबल जो ऊपर ऊपर से दिख रहा हो, ओनस रिस्पॉन्सिबिलिटी, प्रोब जांच करना। 4 1 5 2 एंड 3। शिखर को लक्ष्य बनाइए क्योंकि आप भी उसके उतने ही काबिल हैं जितना कि कोई और है। Self belief and hard work will always earn you success. सबसे पहले तो ना आपका जो गोल होना चाहिए वो टॉप मोस्ट पॉइंट होना चाहिए और आपके अंदर विश्वास होना चाहिए कि मैं यहाँ तक पहुँच सकता हूँ। I can reach here very very easily. So you should have confidence in yourself, you should have belief in yourself, you should have self belief, and along with it you need to do a lot of hard work so that you can become successful in life. चलिए vocabulary स्टार्ट करते हैं। Let's come move ahead with vocabulary. पहला वर्ड है रेस्टिंग। रेस्टिंग वर्ड का मीनिंग क्या होता है? आप कोई चीज़ किसी इंसान से खींच छीन रहे हो, आपने कोई चीज़ किसी इंसान से बहुत ही ज़्यादा ज़ोर से खींची, उसको हम क्या बोलते हैं? रेस्टिंग। एक्शन की बात कर रहे हैं तो पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया? Right. Part of speech is verb. जब भी हम एक्शन की बात करते हैं हमारा पार्ट ऑफ स्पीच वर्ब होता है।
अगला वर्ड है रैटिचिंग। रैटचेटिंग, रैटचेटिंग वर्ड का मीनिंग क्या है? कोई चीज़ जो है तेज़ी से बढ़े या नीचे जाए, कॉज समथिंग टू राइज और फॉल, ऊपर जाए या नीचे जाए, एज अ स्टेप, एक कदम की तरह, in a steady and irreversible process, एक ऐसा प्रोसेस जिसको आप चेंज नहीं कर सकते, मतलब कोई चीज़ ऊपर जा रही है या नीचे जा रही है, एक इरिवर्सिबल प्रोसेस के लिए उसको हम क्या बोलते हैं? रैटचेटिंग। ये भी हमारा एक्शन ही हो रहा है, एक्शन हो रहा है तो पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया? Right, part of speech is verb. अगला वर्ड है फ्रेनेटिक। फ्रेनेटिक वर्ड का मीनिंग क्या होता है? बहुत ज़्यादा ही अनकंट्रोल्ड हो जाना, बहुत ही ज़्यादा फास्ट हो जाना, बहुत सारी एनर्जी आ जाना, बहुत अनकंट्रोल्ड मैनर में किसी काम को करना, that is what frenetic. Frenetic part of speech क्या होता है? इसको आप एडजेक्टिव की तरह यूज़ करते हो, we use it as an adjective. Spark off एक फ्रेजल वर्ब है जिसका मतलब क्या होता है? किसी चीज़ को शुरू करना, किसी चीज़ को एक्शन में लाना, that is what spark off and it is a phrasal verb. Last में आई ओ एन लग रहा है, मतलब पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया? नाउन। इन्वेजन का मतलब क्या होता है? आक्रमण करना, किसी कंट्री के ऊपर आक्रमण किया, किसी जगह आक्रमण किया, दैट मीन्स क्या किया? इन्वेजन किया। स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर हम आगे बढ़ेंगे। Take a screenshot everyone, done. चलो अगला वर्ड है इनकर करना। इनकर करने का मतलब क्या होता है? कोई चीज़ होना किसी चीज़ की वजह से, आपने कुछ एक्शन किया, आपका कोई बिहेवियर था, उसकी वजह से कोई चीज़ हो गई, उसके लिए हम क्या बोलते हैं? इनकर करना। एक्शन की बात कर रहे हैं तो part of speech is what? Part of speech is verb. Recede, recede word का मीनिंग क्या होता है? दूर जाना या पीछे की तरफ जाना, उसको हम क्या बोलते हैं? रिसीड करना। For example hair line recede हो रही है, पहले आपके बाल यहाँ यहाँ तक आते थे, फिर उसके बाद क्या हो गया, आपके बाल यहाँ से ही शुरू हुए, तो आपकी क्या हुई, आपकी जो हेयर लाइन है वो रिसीड कर गई। हेयर लाइन रिसीड कर गई का मतलब क्या है, पीछे की तरफ चली गई, आपसे दूर चली गई आपकी hair line. Receding hair line, recede means पीछे जाना, दूर जाना। एक्शन की बात कर रहे हैं तो पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया, राइट, वर्ब। एली, एली का मतलब क्या होता है, दो मीनिंग्स होते हैं। या तो एली का मतलब होता है फ्रेंड, आपके फ्रेंड को आपका एली बोलते हैं, उस टाइम पे एली क्या होता है, नाउन होता है। एक एली का मतलब होता है आपने जो है एक दूसरे ने अपने रिसोर्सेज को मिला लिया एक दूसरे के फ़ायदे के लिए, उसको भी एली करना बोलते हैं। तो एली को हम वर्ब की तरह भी इस्तेमाल करते हैं। तो जब एली नाउन होता है इसका मीनिंग होता है दोस्त, और जब एली वर्ब होता है इसका मतलब होता है अपने सामानों को मिला लेना एक दूसरे के फ़ायदे के लिए। क्लियर? कोई डाउट?
चलिए आगे बढ़ते हैं। The ball is in someone's court, ये पूरा का पूरा एक फ्रेज है, इसके ऊपर स्टार मार्क करना। बहुत बार ये फ्रेज आपके एग्जाम्स में आ चुका है। The ball is in someone's court, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है अब तुम्हारे पाले में गेंद है, तुम्हारे पाले में गेंद है मतलब अब तुम्हें डिसीजन लेना है कि आगे क्या करना चाहिए। So now you have to take a decision that आपको आगे क्या करना है। पुट पेड टू, ये पूरा का पूरा एक फ्रेज है, इसका मतलब क्या होता है? किसी चीज़ को अचानक से बंद कर देना, किसी चीज़ को तबाह कर देना। That means put paid to, stop abruptly या डिस्ट्रॉय, किसी चीज़ को अचानक से। नीलामी जहाँ पे सामान की बोलियाँ लगाई जाती है उसको क्या बोलते हैं? Auction. A public sale in which goods और property are sold to the highest bidder, जिसने सबसे ज़्यादा बोली लगाई उसको वो गुड्स और प्रॉपर्टी बेच दिए जाते हैं। कोर्ट, कोर्ट का मतलब क्या होता है? आ, या तो कोर्ट होता है कि उस बात दो कोर्ट को नाउन की तरह भी इस्तेमाल करते हैं। जब इसको नाउन की तरह इस्तेमाल करते हैं इसका मीनिंग होता है कहीं के शब्द, कोई स्पीच या किसी ने कुछ बोला हो। और जब इसको वर्ब की तरह इस्तेमाल करते हैं इसका मतलब होता है किसी, किसी बात को दोहराना, किसी बात को कॉपी आउट करना। कोई दिक्कत किसी को? एनीवन? समझ में आई वोकेबलरी? येस और नो माय चैम्पियंस? चलिए आ जाते हैं आज के आर्टिकल पे, और आज का आर्टिकल है Russian recognition. Russian recognition means Russia का पहचानना। पुतिन के जो एक्शंस हैं, जो वहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं, उनके जो एक्शंस हैं, क्या वो बफर कर रहा है क्या आज बहुत, या ठीक है अभी? Just one second, let me check. एक मिनट में ना वाईफाई चेंज कर। Is it okay now? अब ठीक है? चलो, तो पुतिन एक्शंस, जो रशिया के जो प्राइम मिनिस्टर हैं उनके एक्शंस क्या हैं? उनके एक्शंस हैं आर एम्ड एट रेस्टिंग, कि वो छीन लें। किससे छीन लें? फ्रॉम द वेस्ट, वेस्ट से वो छीन लें गारंटीज अगेंस्ट नाटो एक्सपेंशन, कि वो वेस्ट से नाटो के एक्सपेंशन के खिलाफ गारंटी ले लें। चलो आगे पढ़ेंगे, समझ में आएगा ऑथर क्या कहना चाहते हैं। चलिए पढ़िए, पहले आप लोग रीड करेंगे फिर मैं समझाऊंगी। चलिए रीड इट एवरीवन।
जैसे ही पढ़ लेंगे कमेंट करेंगे डन। हाँ जी, क्या लिखा हुआ है? After weeks of ratcheting tensions, इतने हफ्तों से जो टेंशन बढ़ रही है, एंड फ्रेनेटिक, और इतनी अनकंट्रोल जो डिप्लोमेसी हो रही है यूरोप में, डिप्लोमेसी मीन्स, अ, जो कंट्रीज़ के बीच में आपसी बातचीतें हो रही हैं और जो सारी चीज़ें हो रही हैं, इन सब चीज़ों हफ्तों के बाद जो रशियन प्रेसिडेंट हैं व्लादिमीर पुतिन, उन्होंने एक बहुत इंपॉर्टेंट कदम उठाया है। क्या एक कदम उठाया है? उन्होंने फॉर्मल रिकॉग्निशन, मतलब उन्होंने रिकॉग्नाइज किया है कौन से एरियाज़ को, दोनबास रीजन एनक्लेव्स, इनको ओब्लास्ट के of Donetsk and Luhansk in eastern Ukraine, in regions को उन्होंने फॉर्मल रिकॉग्निशन दिया है। वन विच एक ऐसा कदम उन्होंने उठाया है जिससे अभी की जो एफर्ट्स चल रही हैं उसका रास्ता ही बदल, मतलब उसका पूरा का पूरा रुख बदल गया है। टू बिगिन विथ, अगर हम शुरू करें, जो उन्होंने दो सेपरेटिस्ट ग्रुप्स थे जो इन रीजन के पार्ट्स को कंट्रोल कर रहे थे, उनको गवर्नमेंट मान लिया। The recognition of two separatist groups, जो उन्होंने रिकॉग्निशन दिया है उन ग्रुप्स को जो इस रीजन को कंट्रोल कर रहे थे, उनको गवर्नमेंट मान लिया। ये बताता है कि अब जो रशिया है वो इंटरेस्टेड नहीं है बातचीतों में, किसके बेसिस पे? मिन्स्क अकॉर्ड्स। मिन्स्क अकॉर्ड्स क्या था? एक अग्रीमेंट था जो पहले साइन हुआ था। ये जो अग्रीमेंट्स थे मिन्स्क अकॉर्ड्स, ये 2014 और 2015 में नेगोशिएट हुए थे, बट उनको कभी भी पूरी तरीके से इम्प्लीमेंट नहीं किया गया। इन्होंने एक स्पेशल स्टेटस दिया था डॉनबस एनक्लेव्स को, इनको एक स्पेशल स्टेटस दिया गया था। मिस्टर पुतिन ने जो रशियन पीस कीपर्स हैं, जो शांति बनाने वाले हैं, उनको भी ऑर्डर किया रीजन में। एक ऐसा कदम उन्होंने उठाया जिससे क्या होगा, अब लड़ाई शुरू हो सकती है। स्पार्क ऑफ मीन्स स्टार्ट हो सकती है। इससे क्या होगा, एक लड़ाई शुरू हो सकती है यूक्रेनियन ट्रूप्स के साथ, यूक्रेनियन आर्मीज के साथ, फोर्सेस के साथ एक लड़ाई शुरू हो सकती है रशियन प्राइम मिनिस्टर के इस कदम की वजह से। तो समरी क्या हो गई?
समरी ये है कि Russian president, sorry Russian Vladimir Putin जो हैं, उन रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन का एक कदम क्या था कि उन्होंने रिकॉग्नाइज कर दिया उन दो जगहों को, और इन दो जगहों को रिकॉग्नाइज़ किया। इसका मतलब जो पहले नेगोशिएशंस हुए थे, जो पहले अग्रीमेंट साइन किए हुए थे, वो उसके अगेंस्ट चले गए हैं। 2014 और 15 में ये अग्रीमेंट हुआ था कि उनको स्पेशल स्टेटस मिलेगा, लेकिन अब रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन ने उससे कुछ अलग हटके किया है, तो इससे लड़ाई स्टार्ट हो सकती है यूक्रेनियन ट्रूप्स के साथ। एनक्लेव्स मीन्स बेटा कॉलोनीज, एरियाज। चलो आगे पढ़िए, पढ़िए एवरीवन, जैसे ही पढ़ लेंगे कमेंट करेंगे डन। चलो, मिस्टर पुतिन में क्लेम, मिस्टर पुतिन जो है इस बात को क्लेम कर सकते हैं, इस बात को कह सकते हैं कि उनका जो कदम है वो इन्वेजन नहीं है, मतलब कोई उन्होंने आक्रमण नहीं किया है। उनका ये जो कदम है बहुत दूर है आक्रमण से, मतलब उनका जो कदम है ये आक्रमण नहीं है, इन्वेजन नहीं है। जो यूएस और जो उसके नाटो के फ्रेंड्स हैं वो उस जिसके बारे में वार्न कर रहे थे, और इस कदम की वजह से कोई लड़ाइयाँ नहीं होनी चाहिए यूक्रेन की वजह से, मतलब इस कदम की वजह से यूक्रेन अब लड़ाई नहीं करना चाहिए रशिया से। हॉस्टिलिटीज मीन्स एनमिटीज, दुश्मनी। इन डूइंग सो, ऐसा करने में हालांकि उन्होंने ख़त्म कर दिया, पुट पेटू का मतलब क्या होता है, डिस्ट्रॉय कर दिया है, ख़त्म कर दिया है। किसको ख़त्म कर दिया है? उन्होंने सारे की सारी उम्मीदों को ख़त्म कर दिया है कि जो लड़ाई का डर है वो रोक देगा। किस उम्मीद को उन्होंने ख़त्म कर दिया है? उस उम्मीद को ख़त्म कर दिया है कि जो लड़ाई का डर है वो पीछे कर देगा। एक बार जब हज़ारों रशियन की जो आर्मी है वो यूक्रेन बॉर्डर पे पहुंच गई है, उनको पीछे की तरफ ला देगा लड़ाई का डर, तो ये खौफ ख़त्म हो गया, मतलब रशिया तैयार है लड़ाई के लिए।
रशिया डर नहीं रहा लड़ाई के डर से, कॉन्फ्लिक्ट के डर से रशिया डर नहीं रहा, और जो उसकी थाउजेंड्स ऑफ रशियन ट्रूप्स हैं वो यूक्रेन बॉर्डर पर हैं और बेलारूस में है मिलिट्री एक्सरसाइजेस के लिए विड्रू। एक बार ये सारी की सारी जो ट्रूप्स हैं या यूक्रेन बॉर्डर पे, बेलारूस पे, ये विड्रू हो जाएं तो जो कॉन्फ्लिक्ट का जो डर है वो ख़त्म हो जाएगा। इस बात को रशिया ने, इस उम्मीद को रशिया ने ख़त्म कर दिया है। मतलब इस लाइन का मतलब क्या है? इस लाइन का मतलब है ऐसा करके रशिया ने ख़त्म कर दी है वो उम्मीद कि झगड़े का जो डर है वो ख़त्म हो जाएगा जब इतनी सारी जो रशियन आर्मी है वो पीछे हो जाएगी। फाइनली उनका ये जो कदम है ये क्लियर साइन है कि ये जो सिचुएशन है ये सॉल्व नहीं होगी, ये जो सिचुएशन है ये मैनेज नहीं होगी या हैंडल नहीं होगी। किसके बिना? जब तक नाटो बैठेगा नहीं, जब तक नाटो डिस्कशंस नहीं करेगा, जब तक नाटो नेगोशिएशंस नहीं करेगा सिक्योरिटी गारंटीज़ को लेके जिसको वो पिछले 20 साल से मांग रहे हैं, और जब तक डिस्कशन नहीं होगा कि ये जो नाटो बढ़ता जा रहा है, रशिया की नेबरिंग कंट्रीज़ तक पहुंचता जा रहा है, इसको कैसे रेगुलेट किया जाएगा और कैसे जो वेस्टर्न ट्रूप्स हैं, जो अमेरिका की जो आर्मीज़ हैं, फोर्सेज हैं, वेस्ट कंट्रीज़ हैं और जो वेपन्स हैं उनको रेगुलेट नहीं किया जाता है। मतलब रशिया ने क्या बोला? रशिया ने बोला देखो तुम्हें डिस्कशन करना पड़ेगा, जो नाटो एक्सपेंशन हो रहा है मेरी नेबरिंग कंट्रीज़ में, जो वहाँ पे फोर्सेस आ रही हैं, जो वेपन्स आ रहे हैं, जब तक बैठ के तुम मुझे कोई गारंटी नहीं देते हो, सिक्योरिटी गारंटी नहीं देते हो, जब तक बैठ के इन सारी चीज़ों को रेगुलेट नहीं किया जाता है तब तक मैं शांत नहीं बैठूंगा, तब तक सिचुएशन हैंडल नहीं होगी। क्लियर? कोई दिक्कत किसी को इस पैराग्राफ में? चले आगे पढ़िए।
जो बॉल है अब यूएस के कोर्ट में है, मतलब अब यूएस को डिसाइड करना है, उसके यूरोपियन फ्रेंड्स को डिसाइड करना है कि अब वो क्या करेंगे। रशिया ने तो अपना कदम ले लिया, अब यूरोप और जो उसके यूरोप यूएस और जो उसके यूरोपियन फ्रेंड्स हैं उनको डिसाइड करना है कि उन्हें क्या करना है। उन्हें सैंक्शंस लगाने हैं रशिया के ऊपर, लड़ाई करनी है रशिया से, या फिर नेगोशिएट करना है। क्या करना है रशिया के साथ, उसके ऊपर पेनल्टीज़ लगानी है या उससे लड़ाई करनी है या फिर डिस्कशन करना है। अब ये किसके पाले में है गेंद, यूएस के और फ्रेंड्स के पाले में है, मतलब अब इन लोगों को डिसाइड करना है। न्यू दिल्ली के लिए ये जो प्रॉब्लम्स बढ़ रही हैं ये एक बड़े पर्टिकुलरली सेंसिटिव टाइम पर आई हैं। सेंसिटिव टाइम पे क्यों आई हैं इंडिया के लिए, क्यों? क्योंकि जो हमारे एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर हैं एस जयशंकर, वो जर्मनी और फ्रांस जा रहे हैं और जब उन्होंने कोशिश कर रहे थे कि जो यूरोपियन इंटरलोक्यूटर्स हैं जो वहाँ पे बातचीत करने वाले हैं वो उनका ध्यान इंडो पैसिफिक की तरफ आए, उनका ध्यान चाइना की तरफ आए, यहाँ की कंट्रीज़ की तरफ आए, अब रशिया के जो एक्शंस हैं उन पे बातचीत होना शुरू हो जाएगा। मतलब जिस मकसद के लिए वो ट्रैवल कर रहे थे वो मकसद पूरा नहीं होगा, क्योंकि अब जो मेन अटेंशन होगा वो रशिया होगा। इन एडिशन साथ ही साथ जो पाकिस्तान प्राइम मिनिस्टर हैं इमरान खान, वो भी मॉस्को जा रहे हैं। ऐसा पहली बार हो रहा है कि किसी पाकिस्तानी का प्राइम, पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर मॉस्को जा रहा है पिछले 20 सालों में, और न्यू दिल्ली जो है इन रिलेशंस को बहुत ध्यान से देख रहा है, कैसे मेरा दुश्मन और रशिया दुश्मन दोस्त बन रहे हैं। पाकिस्तान रशिया का दोस्त बन रहा है, चाइना भी रशिया का दोस्त है, इस रशिया को हम अपना दोस्त मानते थे। तो न्यू दिल्ली अब बस देख रहा है कि कैसे इन दोनों की दोस्ती बढ़ रही है, कैसे इन दोनों की दोस्ती बढ़ रही है। मॉस्को बेटा कैपिटल ऑफ रशिया, रशिया के लिए मॉस्को यूज़ किया गया, इंडिया के लिए दिल्ली यूज़ किया गया है। एस्केलेशन मीन्स बढ़ना। चलिए लास्ट पैराग्राफ रीड इट। जो टेंशन्स का जो टाइमिंग है वो बड़ा ख़राब है, क्योंकि रशिया जो है मिसाइल सिस्टम जो हमको डिलीवर करने वाला था वो अभी रास्ते में है, अभी मतलब मिसाइल्स हमें मिली नहीं है। और यूएस एडमिनिस्ट्रेशन भी अभी डिसाइड करेगा कि ये सैंक्शन उसे लगाने हैं या नहीं लगाने इंडिया के ख़िलाफ़। इंडिया का जो स्टेटमेंट था यहाँ पे उस जिसमें बोला गया की बातचीत हो, लड़ाइयाँ कम हो। कोई भी हमने क्रिटिकल कमेंट, कोई भी नेगेटिव कमेंट नहीं बोला मिस्टर पुतिन के अनाउंसमेंट को लेके। ये ये नहीं दिखा रहा कि इंडिया की जो प्रिंसिपल पोजीशन है, इंडिया की प्रिंसिपल पोजीशन क्या है, न्यूट्रल रहने की, जबकि ये एक प्रैक्टिकल बात है। ये ये भी दिखा रहा है कि इंडिया इस समय बहुत डिफ़िकल्ट पोजीशन में है इस लड़ाई को लेके, जो अब एक नए फेज़ में आ चुके हैं। इंडिया परेशान है भाई, रशिया की साइड बोले या यूएस की साइड बोले, इंडिया के तो दोनों ही दोस्त हैं, इंडिया के तो दोनों ही दोस्त हैं, रशिया भी दोस्त है, यूएस भी दोस्त है। तो इंडिया की जो न्यूट्रल रहने की आदत है, वो इंडिया अपनी आदत की वजह से न्यूट्रल नहीं है। इंडिया न्यूट्रल इस समय क्यों है? क्योंकि सिचुएशन ही ऐसी है, डिफ़िकल्ट पोजीशन में है इंडिया इस लड़ाई को लेके। प्रैक्टिकल हो रहा है इंडिया, इंडिया का प्रिंसिपल भी यही है न्यूट्रल रहने का। ये दोनों चीज़ें तो है ही हैं, साथ ही साथ इंडिया इतनी डिफ़िकल्ट पोजीशन में भी है कि किसी एक का साथ नहीं दे सकता। समझ आया आर्टिकल सभी को, एवरीवन? चलिए, डेढ़ बजे अचीवर सीरीज़ का Session है स्पेशल क्लास में। जितने बच्चों को grammar में दिक्कत है, vocab में दिक्कत है, मेक श्योर कीजिए कि आप इस Session को अटेंड करें। और साढ़े आठ बजे आपका परफेक्शन Session है। आज का परफेक्शन Session भी स्पेशल क्लास में है, फ्री है सभी के लिए, तो दोनों सेशंस को अटेंड ज़रूर कीजिएगा। कोड आपको क्या लगाना है, Nimisha, N I M I S H A, इस कोड को लगाएंगे आपकी क्लासेस ओपन हो जाएंगी। चलिए, रेडी फॉर स्किमिंग now? Skimming के लिए तैयार है? RBI to auction bonds worth rupees twenty thousand twenty three thousand crore. RBI इतने बॉन्ड्स को ऑक्शन करने वाला है, नीलामी लगाने वाला है। सेंट्रल बैंक ने कैंसिल किए थे दो वीकली बॉन्ड ऑक्शंस, किसकी वजह से? गवर्नमेंट के पास अच्छा खासा कैश था, गवर्नमेंट के पास पैसा अच्छा था, तो नीलामी क्यों होगी भाई, ऑक्शंस क्यों होंगे? इसीलिए दो हफ्ते वाले बॉन्ड ऑक्शंस को कैंसिल किया था सेंट्रल बैंक ने पहले। चलिए मुझे स्किम कीजिए और मेन आइडिया बताइए। What is the main idea? And just give me a second. देखिए हमने स्किमिंग कैसे की। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने मंडे को अनाउंस की सेल सिक्योरिटीज़ की इतने करोड़ की, पिछले वाले दो कैंसिल कर दिए गए थे। ऑक्शन में इसको हम टारगेट कर रहे हैं, इतने की सेल इतने वाले को इस परसेंट पे और इतने वालों को इस परसेंट पे, मतलब दिया हुआ है, डेटा दिया हुआ है, डेटा को हम स्किम नहीं करते।
ऑक्शन जो है एक यूनिफॉर्म प्राइस मेथड को लेके किया जाएगा और एक मल्टीपल प्राइस मेथड को यूज़ करके किया जाएगा। फरवरी 25 को होगा इस समय, और प्राइमरी डीलर्स जो है वो कब तक सबमिट कर पाएंगे, इस समय तक सबमिट कर पाएंगे। ऑक्शन के बारे में दिया हुआ कि ऑक्शन कब कब होगा, कैसे कैसे होगा, कितने का होगा। पहले के दो ऑक्शंस कैंसिल हो गए थे क्योंकि गवर्नमेंट के पास अच्छा खासा पैसा था। तो मेन आइडिया क्या है, details of the auction are given. Auction की डिटेल्स हमें दी गई हैं। चलिए नेक्स्ट, यूनिफॉर्म प्राइस ऑक्शन में क्या होता है, जितने भी बिडर्स होते हैं, जितने भी बोली लगाने वाले होते हैं, उनको पेपर्स दिए जाते हैं कट ऑफ प्राइस लेवल पे, मतलब उस लेवल पे पेपर्स दे दिए जाते हैं, उसके ऊपर वो बिड नहीं लगा सकते, चाहे वो कितना भी रेट बोले बट उससे ऊपर वो बोली नहीं लगा सकते। मल्टीपल प्राइस मेथड में क्या होता है, उनको वो प्राइस देना पड़ता है जिसके ऊपर वो बोली लगाते हैं, जितनी भी सिक्योरिटीज़ उनको मिलती हैं उसके लिए। पहले सेंट्रल बैंक ने दो ऑक्शंस को कैंसिल किया था क्योंकि गवर्नमेंट के पास अच्छा खासा पैसा था, डिसीजन जो है गवर्नमेंट के साथ डिस्कशन के बाद लिया गया था। तो ऑक्शन को जो कैंसिल किया गया था बहुत पॉजिटिव हुआ, बॉन्ड यील्ड्स बढ़ गई जो बहुत तेज़ी से बढ़ रही थी जब बजट में बोला गया था कि इतना ज़्यादा बोरोइंग होगी। यील्ड्स जो है लगभग लगभग 12 to 15 base points, 12 to 15 base points means 0.12% और 0.15%, वो उसमें ईज हो गई है, मतलब कम हो गई हैं इन द लास्ट 2 वीक्स, पिछले 2 हफ्तों में, और अभी जो है बहुत कम रेंज में हो चल रही है। मंडे को जो नया 10 ईयर बेंचमार्क था वो कितना था, 6.54% की यील्ड का था, और ये कितने पे एंड हुआ, 6.6925 पे एंड हुआ। सारा डिटेल्स दिया हुआ है, डेटा दिया हुआ है, कैसे कैसे होता है। बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन इस आर्टिकल में नहीं है। समझ में आया है आर्टिकल्स दोनों? I hope yes. आज का डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन है कि रशिया जो कर रहा है वो सही है या गलत है, और इंडिया को क्या करना चाहिए। इंडिया को रशिया का साथ देना चाहिए या यूएस का साथ देना चाहिए, या इंडिया को न्यूट्रल बने रहना चाहिए। What is your opinion with respect to the first article? First article के रिस्पेक्ट में आपका क्या ओपिनियन है, सभी लोग कमेंट सेक्शन में बताएंगे। 12 शब्द दिए हुए हैं, एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए, कम से कम इनमें से 5 वर्ड्स का मीनिंग सभी को कमेंट सेक्शन में लिखना है। Everyone has to write the meanings of at least 5 words in the comment section. Yield means जो फाइनली उससे पैसा मिलेगा उसको बोलते हैं यील्ड।
Match the columns for you. Tell me the answers. At the helm means in control. Glean, information निकालना. Unenviable, unpleasant. Prevailed, कोई चीज़ जो बनी रहे. ऑगर, कोई चीज़ जो आगे का सिग्नल दे. 3, 1, 5, 4 and 2. If you don't challenge yourself, it won't change your life. आपके लिए अपने आप को चैलेंज करना बहुत ज़रूरी है। Challenge yourself every day. Difficult चीज़ें आप रोज़ करो, ईजी ईजी चीज़ें करने से कोई फ़ायदा नहीं होता। जब तक चैलेंजिंग क्वेश्चंस नहीं करोगे, जब तक डिफ़िकल्ट डिफ़िकल्ट चीज़ें नहीं करोगे, तब तक आप बदलोगे नहीं, आपके अंदर इम्प्रूवमेंट नहीं आएगा। So make sure that you challenge yourself every single day. Vocabulary पे आ जाते हैं। Let's come to the vocabulary. पहला शब्द है टेनेबिलिटी। टेनेबिलिटी वर्ड का मीनिंग क्या होता है? कोई चीज़ जो एक्सेप्टेबल हो, मतलब कोई चीज़ जो लॉजिकल हो, कोई चीज़ जो रीजनेबल हो, किसी लॉजिकल इंसान को वो चीज़ समझ में आए, तो उसकी क्वालिटी को क्या बोलते हैं? टेनेबिलिटी। तो लास्ट में आई टी वाई लग रहा है, जिन शब्दों के लास्ट में आई टी वाई लगता है वो शब्दों का पार्ट ऑफ स्पीच क्या होता है? नाउन्स, राइट। तो ये जो शब्द है ये हमारा नाउन है। रेजीम मीन्स एक government, specially an authoritarian one. जो अथॉरिटेरियन गवर्नमेंट होती है अपने हिसाब से चलाती है, उसको क्या बोलते हैं? रेजीम। पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया? Noun. Throw down the gauntlet, it's a phrase, इसके ऊपर स्टार मार्क कीजिए। इंपॉर्टेंट फ्रेज है थ्रोन डाउन द या फिर throw down the gauntlet. Throw down the gauntlet word का मीनिंग क्या होता है? आप किसी को चैलेंज कर रहे हो, आप किसी को आमना सामना कर रहे हो, किसी को कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट कर रहे हो, that means throw down the gauntlet. It is what, ये हमारा क्या है, एक पूरा का पूरा फ्रेज है। नॉड वर्ड का एक तो मीनिंग होता है सर हिलाना। आपने नॉड किया, इसका मतलब क्या किया, आपने अपना सर हिलाया। मैंने जब उससे पूछा कि क्या करना है, ही नॉडेड। नॉडेड मीन्स उसने सर हिला के क्या किया, उसने सर हिला के बोला हाँ ठीक है कर लो, उसको हम क्या बोलते हैं? नॉड। दूसरा, make a mistake due to momentary lack of alertness और अटेंशन। ये अभी मीनिंग, ये थोड़ा सा गलत है मीनिंग। नॉड वर्ड का मीनिंग क्या होता है? सर हिलाना, मतलब किसी चीज़ को अपना अप्रूवल दे रहे हो सर हिला के, दैट इज नॉड करना। पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया? Right. Part of speech is verb. ये जो शब्द है हमारा वर्ब है। अगला वर्ड है एम्बॉडीड। एम्बॉडीड वर्ड का मीनिंग क्या होता है? आप किसी भी चीज़ को एक टैंजिबल फॉर्म दे रहे हो, मतलब किसी भी चीज़ को एक विजिबल फॉर्म दे रहे हो। कोई आइडिया है उसको रियलिटी में लेके आ रहे हो, कोई आपकी फीलिंग है उसको किसी के माध्यम से शो कर रहे हो, that is what, that is embodied. Embodied part of speech क्या हो गया? वर्ब। यहाँ पे हम एक्शन की बात कर रहे हैं, so it is a verb. Screenshot ले लीजिए, आगे बढ़ेंगे।
Take a screenshot everyone. Nod में आप लिख सकते हो अ जेस्चर ऑफ एक्नॉलेजमेंट, मतलब किसी बात को मानने के लिए सर हिलाना, उसको हाँ कर देना। It is what? It is a gesture of acknowledgement. आगे बढ़े, चलिए अगला वर्ड है स्पेक्यूलेशन। लास्ट में आई ओ एन लग रहा है तो पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया? राइट। जिन शब्दों के लास्ट में आई ओ एन लगता है वो वर्ड्स हमारे नाउन होते हैं। स्पेक्यूलेशन मीन्स आपने कोई थ्योरी बना ली, आपके पास कोई प्रूफ तो है नहीं उस चीज़ का, फिर भी आप कोई कॉन्सेप्ट बना रहे हो, कोई थ्योरी बना रहे हो, उसको बोलते हैं स्पेक्यूलेशन। मतलब एक तरीके से आप गेस कर रहे हो, आप किसी चीज़ को क्या कर रहे हो, गेस कर रहे हो, आपके पास कोई पुख्ता सबूत नहीं है उस चीज़ को करने के लिए। अगला है मैच विट्स। मैच विट्स का मतलब क्या होता है? देखो विट्स का मतलब होता है बुद्धि। मैच विट्स, विट्स मैच करने का मतलब क्या है? जो कंपटीशन चल रहा है उसमें इंटेलिजेंस का कंपटीशन चल रहा है, मतलब दोनों ही लोगों के पास अच्छी खासी इंटेलिजेंस है, तो तब हम क्या यूज़ करते हैं? Match wits. Match wits means competition में दोनों ही जो टीम्स हैं, दोनों ही जो साइड्स हैं, दे हैव इंटेलिजेंस। मस्टर करना, इसके ऊपर स्टार मार्क कीजिए, मीन्स किसी चीज़ को इकट्ठा करना, किसी चीज़ को कलेक्ट करना, किसी चीज़ को मस्टर करना, आपने किसी चीज़ को इकट्ठा किया, गार्नर किया। एक्शन की बात कर रहे हैं तो पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया? वर्ब। वायबल कोई चीज़ है मतलब प्रैक्टिकल है, फीजिबल है, काम कर सकती है। Viable is what? Feasible. It is what? Practical. इसके ऊपर भी स्टार मार्क कीजिए, इंपॉर्टेंट वर्ड है। पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया? एडजेक्टिव। आप किसी चीज़ को करने में वायबल हो मतलब वो चीज़ प्रैक्टिकल है। Reluctant, very important word again, बहुत बार एग्जाम्स में आ चुका है। रिलक्टेंट क्या है? एडजेक्टिव, मतलब आप किसी चीज़ को करने में इच्छुक नहीं हो, आप डिसइंक्लाइंड हो, अनविलिंग हो, नहीं करना भी ये काम, आपका मन नहीं कर रहा उस काम को करने के लिए, आप हेजिटेंट हो रहे हो, that means you are what? You are reluctant. Take a screenshot. फिर हम आगे बढ़ेंगे, चलो आ जाते हैं आज के आर्टिकल पे। NEET and states. NEET exam की हम बात करने वाले हैं और स्टेट्स, नीट और states. Governor should not delay, government governor को डिले नहीं करना चाहिए। एसेंट, एसेंट मीन्स हाँ करना।
टू तमिलनाडु's बिल, जो तमिलनाडु का जो बिल आया है, बिल क्या कह रहा है? बिल कह रहा है कि एग्जेम्पशन दे दो। किससे एग्जेम्पशन दे दो? इस मैंडेटरी एडमिशन टेस्ट से, कि ये, ये जो एडमिशन टेस्ट है मैंडेटरी जो है, इससे छूट दे दो और इसको हाँ करने में गवर्नर को डिले नहीं करना चाहिए। तो इसको देख के क्या लग रहा है कि टोन कैसी है? इसको देख के लग रहा है कि जो टोन है वो सजेस्टिव है, ऑथर सजेस्ट कर रहे हैं। पहले आप लोग पढ़ेंगे फिर मैं समझाऊंगी। चलिए read it everyone. With the Tamil Nadu assembly, Tamil Nadu जो असेंबली है एक बार फिर से पास कर दिया उसने अपना पिछला बिल। पिछला बिल क्या था? जो कि मांग रहा था कि जो गवर्नमेंट सीट्स हैं अंडर ग्रेजुएट मेडिकल और डेंटल कोर्सेज की, जो गवर्नमेंट सीट्स हैं इन कोर्सेज की, इनको एग्जेम्प्ट कर दो, इनको छूट दे दो इस एग्ज़ाम से। तमिलनाडु की असेंबली ने क्या किया, एक बार अपने पुराने बिल को फिर से पास कर दिया और बोला कि गवर्नमेंट सीट्स को छूट दे दो इस एग्ज़ाम से। The ball is once again in the court of the governor G N Ravi. Ball is once again in the court of, इस फ्रेज का मीनिंग क्या होता है बेटा? इस फ्रेज का मीनिंग होता है कि अब आर एन रावी को डिसाइड करना है कि उनको क्या करना है, उनके पाले में गेंद है, मतलब अब उनके ऊपर है कि क्या डिसीजन वो लेते हैं। गवर्नर ने सोचा कि मैं वापस to return to the house for reconsideration, कि ये जो बिल है ये दोबारा रिकंसिडरेशन के लिए जाए हाउस में, जिस बिल को पास किया गया था सितंबर 2021 में। क्वेश्चनिंग द टेनेबिलिटी, उन्होंने क्वेश्चन उठाया, सवाल उठाया किस पे? लॉजिक पे। किसके लॉजिक पे? जो जस्टिस ए के राजन कमेटी की रिपोर्ट थी, जिसने क्या अपनी रिसर्च दी थी, जिसकी रिसर्च क्या थी कि इस लॉ को पास कर दो। मतलब असेंबली भी कह रही है लॉ को पास कर दो, ये जो कमेटी थी इसने भी कहा लॉ को पास कर दो, अब गवर्नर को सोचना है कि क्या करना है।
The DMK regime has thrown the gauntlet. ये जो डीएमके जो वहाँ पे रूल चल रहा है, उन्होंने क्या किया है, गॉन्टलेट थ्रो किया है। थ्रो दी गॉन्टलेट का मीनिंग अभी हमने क्या पढ़ा था कि एक तरीके से चैलेंज किया है। As the constitution is clear, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन बिल्कुल क्लियर है जहाँ तक हम गवर्नर के कोर्स ऑफ एक्शन की बात करते हैं कि गवर्नर क्या करेगा वो बात बिल्कुल क्लियर है। तो मतलब एक तरीके से कॉन्फ्लिक्ट हो गया है। वो लोग कह रहे हैं कि भाई इसको पास कर दो और गवर्नर अभी इस बात को लेके कोई भी अपना ओपिनियन नहीं दे रहे हैं। वो बार बार इस बिल को पास बोलेंगे दोबारा कंसिडर करो इस बिल को, रिकंसिडरेशन के लिए उन्होंने भेज दिया इस बिल को। तो समरी क्या हो गई कि तमिलनाडु असेंबली ने बोला कि ऐसा एक बिल पास करो कि जो गवर्नमेंट सीट्स हैं उनको एग्जेम्प्ट किया जाए नीट एग्ज़ाम से, लेकिन गवर्नर ने अभी इस बारे में कुछ भी नहीं कहा है। अब गवर्न गवर्नर के ऊपर है कि उनको क्या करना है। चलिए आगे बढ़िए। समझ में आया सभी को? Yes or no everyone? If the bill is presented to him again, अगर ये जो बिल है उनको दोबारा भेजा जाता है गवर्नर को, तो अब जो गवर्नर हैं उन वो कॉन्स्टिट्यूशनली बाउंड है कि अब तो उनको हाँ करनी ही करनी पड़ेगी। देखो, पहली बार असेंबली में पास हुआ, उन्होंने गवर्नर के पास भेजा, गवर्नर ने बोला दोबारा देखो, अब दोबारा असेंबली में पास हो गया है, तो अब अगर गवर्नर के पास आता है तो मिस्टर रावी को हाँ करना ही करना पड़ेगा।
It is a matter of speculation, ये बात अभी मतलब सोचने की है, अभी हमारे पास कोई प्रूफ तो नहीं है कि ये होगा या नहीं होगा, अभी एक गेस वर्क ही है एक तरीके से कि क्या इस बिल को प्रेसिडेंशियल नॉड मिलेगी, क्या प्रेसिडेंट इस बिल को अग्री करेंगे, क्या प्रेसिडेंट की तरफ से हाँ हो जाएगी इस बिल की। लेकिन ये सब जो हुआ ये एक सवाल उठाता है। क्या सवाल उठाता है कि गवर्नर जो है अभी वाली सिचुएशन को अवॉइड कर सकते थे कि वो बिल को डायरेक्ट प्रेसिडेंट के पास भेज सकते थे वापस करने की बजाय। अभी उन्होंने क्या किया, वापस उसको असेंबली में भेज दिया कि इसको रिकंसिडर करो। तो ऐसी सिचुएशन नहीं होती अगर गवर्नर उस बिल को डायरेक्टली प्रेसिडेंट के पास भेज देते। आफ्टर ऑल ये एक क्लियरली एक ऐसा बिल है जिसको प्रेसिडेंट का एक्सेप्टेंस चाहिए, जिसको प्रेसिडेंट का अप्रूवल चाहिए। एग्जेम्पशन फ्रॉम नीट, अगर हम नीट एग्ज़ाम से किसी को भी एग्जेम्प्ट करते हैं, छूट देते हैं, तो ये बिल्कुल उल्टा है, बिल्कुल ऑपोजिट है, कॉन्फ्लिक्ट में है सेंट्रल लॉ से। सेंट्रल लॉ क्या कहता है कि नीट एग्ज़ाम मैंडेटरी है। अब हम अगर हम एग्जेम्पशन देते हैं नीट से तो ये बिल्कुल ही कॉन्फ्लिक्ट में है, और इसीलिए अगर किसी को छूट देनी है तो वो सिर्फ और सिर्फ प्रेसिडेंट के हाँ करने से ही मिल सकती है। विदाउट प्रेसिडेंट के एसेंट के, विदाउट प्रेसिडेंट के अग्री करने के ये छूट नहीं मिल सकती। Regardless of the bill's merits, bills में उस बिल में कितने भी फ़ायदे हों उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन गवर्नर को अब इस मैटर को और ज़्यादा डिले नहीं करना चाहिए। जो इंटेंट था कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स का कि कॉन्स्टिट्यूशन जब बना था तो उनका मकसद क्या था कि जो गवर्नर है आर्टिकल 200 के अंदर ought to have no discretion, governor अपनी मर्जी नहीं चला सकता। Save in the case of a law, अगर उसको ऐसा लगता है कि कोई ऐसा केस है जहाँ पे हाई कोर्ट की पोजीशन जो है वो अंडरमाइन हो रही है, हाई कोर्ट की पोजीशन वीक हो रही है, उसके लिए तो वो कर सकता है, अदरवाइज गवर्नर अपनी मर्जी नहीं चला सकता। गवर्नर को किसी भी बिल को लेके अगर उसे लगता है कि वो बिल उसके पास आता है तो उसे प्रेसिडेंट का कंसिडरेशन लेना चाहिए, मतलब he is bound to reserve for the president's consideration. President के लिए उसको रिजर्व करना पड़ेगा उस बिल को, मतलब आगे प्रेसिडेंट को उस बिल को भेजना पड़ेगा। समझ आया? अगर हम समरी की बात करें तो ऑथर ने यहाँ पे गवर्नर को क्रिटिसाइज किया है। ऑथर ने गवर्नर को क्रिटिसाइज क्यों किया है? ऑथर ने बोला कि गवर्नर को ऐसे दोबारा असेंबली में वापस नहीं भेजना चाहिए था, टाइम लगा दिया गवर्नर ने, उसको डायरेक्टली प्रेसिडेंट के पास भेजता, क्योंकि प्रेसिडेंट का अप्रूवल चाहिए होगा फाइनली। प्रेसिडेंट का अप्रूवल क्यों चाहिए होगा? क्योंकि ये जो लॉ आया है, मतलब ये जो बिल पास हुआ है, ये बिल क्लियरली कॉन्फ्लिक्ट में है सेंट्रल लॉ से। सेंट्रल लॉ कहता है कि नीट मैंडेटरी होना चाहिए और ये बिल कहता है कि नीट को एग्जेम्प्ट कर दो। और ऊपर से हमारा कॉन्स्टिट्यूशन भी कहता है कि गवर्नर जो है अपनी मर्जी किसी भी चीज़ पे नहीं चला सकता। गवर्नर का काम क्या होता है कि उस बिल को आगे प्रेसिडेंट अप्रूवल के लिए भेजे।
चलो आगे पढ़िए। सॉरी अब लोग जैसे ही पढ़ लेंगे कमेंट करेंगे डन। आगे लिखा हुआ है हाउएवर, हालांकि जो governor rares use of discretion, governor, governor जो अपनी, आ, मर्जी चलाते हैं, डिज़ायरेबिलिटी और बिल के बिल कितना ज़रूरी है, कितना सही है, इसको चेक करने के लिए, और गवर्नर अगर रिकंसिडरेशन के लिए बोलते हैं कि इस बिल को दोबारा चेक कर लो, अब ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल प्रैक्टिस बनती जा रही है। Some parts of the governor's communication, governor ने जो बातचीत करी लेजिस्लेटिव असेंबली के स्पीकर से, वो बातचीत क्या दिखाती है? वो बातचीत दिखाती है कि जो मिस्टर रावी हैं, जो मिस्टर जो गवर्नर हैं, उनको बिल का जो बेसिस है, बिल का जो फाउंडेशन है, वो समझ नहीं आ रहा कि बिल क्यों बनाया जा रहा है। वो इस बात से डिसअग्री करते हैं। हालांकि वो गलत नहीं है, उन्होंने भी हाईलाइट किया एक सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन, सुप्रीम कोर्ट का भी डिसीजन ये था कि नीट एग्जाम मैंडेटरी होना चाहिए, तो उन्होंने इस बात को हाईलाइट किया और उन्होंने स्पीकर से बात करी कि इस बिल को दोबारा से कंसिडर करो, ये बिल मुझे सही नहीं लग रहा। तो कोई ये बात ना डिज़ायरेबल नहीं होती, कोई भी नहीं चाहता ये बात कि गवर्नर जो है, आ, इंटेलिजेंस को मैच करे लेजिस्लेटर के विजडम से on social inputs that inform policy. तो कोई चीज़ अगर, आ, असेंबली में पास हो रही है तो गवर्नर को अपना विट्स नहीं मैच करने चाहिए, अपना इंटेलिजेंस नहीं लगाना चाहिए वहाँ पे। अगर असेंबली से पा-, पास होके कोई चीज़ आ रही है तो गवर्नर का काम होता है उसे आगे प्रेसिडेंट तक पहुँचाना। गवर्नर उसे वापस करे, असेंबली को रिकंसिडरेशन के लिए अपनी बुद्धि को लगाए, ये बात डिज़ायरेबल नहीं है, ये बात कोई नहीं चाहता। It will be useful to recall, ये बात याद अच्छी रहेगी अगर हम इस बात को याद करें, जो सरकारिया कमीशन था सेंटर स्टेट्स रिलेशंस में, उसने क्या बोला था? उसने बोला था कि जो गवर्नर है वो ऑपोजिट एक्ट नहीं करना चाहिए उसे to the council of ministers. जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स ने बोला उसके ऑपोजिट गवर्नर को एक्ट नहीं करना चाहिए, सिर्फ और सिर्फ इसलिए कि उसे वो बिल पसंद नहीं आ रहा, सिर्फ और सिर्फ इसलिए कि जो पॉलिसी है उस बिल में वो उसको अच्छी नहीं लग रही, इसलिए वो ऑपोजिट एक्ट नहीं कर सकता, वो उस बिल को रोक नहीं सकता। बिल का कोई, गवर्नर का कोई रोल ही नहीं है। गवर्नर का रोल है कि बिल आया प्रेसिडेंट पे पास करो। गवर्नर को बिल पसंद नहीं आ रहा तो वो बिल को रोक नहीं सकता, वो बिल को वापस नहीं भेज सकता। मतलब ये चीज़ें ठीक नहीं है। तो ऑथर क्या कर रहे हैं? ऑथर गवर्नर को क्रिटिसाइज कर रहे हैं। अगर मैं समरी की बात करूं, what is the summary? Summary यही है कि ऑथर ने पूरे पैसेज में गवर्नर को क्रिटिसाइज किया है कि गवर्नमेंट, गवर्नर का ऐसा रोल कभी भी डिजायरेबल नहीं होता है। चलिए last paragraph. The attention will now be on, attention किस चीज़ पर होगी? अटेंशन होगी कि ये जो नीट एग्ज़ाम एग्जाम्पशन बिल जो आया है कि जो गवर्नमेंट स्टूडेंट्स हैं, मतलब जो स्टूडेंट्स जो गवर्नमेंट सीट्स हैं वहाँ पे, उन पे नीट एग्ज़ाम को एग्जेम्प्ट किया जाए। ये जो बिल आया है ये will pass muster. Pass muster एक फ्रेज होता है बेटा, इसका मतलब क्या होता है? कोई चीज़ सही है या गलत है, कोई चीज़ को एक्सेप्ट किया जाएगा या नहीं किया जाएगा। Something will be accepted as adequate और not, be good enough और नॉट। तो अब ये चीज़ देखने की है कि ये जो बिल है इसको पास किया जाएगा या नहीं किया जाएगा, एक्सेप्टेड as adequate, कि ये सही है गलत है। एक चीज़ तो देखो ये है कि ये जो एग्जेम्पशन है, ये जो छूट दी जाएगी, ये सोल्यूशन नहीं है। किस चीज़ का सोल्यूशन नहीं है कि जो गवर्नमेंट स्कूल के बच्चे हैं वो एम बी बी एस नहीं कर पा रहे हैं बहुत ज़्यादा, इस बात का सोल्यूशन ये नहीं है कि उनको नीट एग्ज़ाम ही ना देना पड़े। जो नीट से पहले की जो सिचुएशन थी वो भी अच्छी नहीं थी। हाउएवर जो नीट एग्ज़ाम है ये एक बैरियर है एक्सेस के लिए कि बच्चों को सीट्स नहीं मिल पाती हैं इस एग्ज़ाम की वजह से, ये बात बिल्कुल सही है। ये कोई डाउट नहीं है कि जो मैंडेटरी नेचर है नीट का, कि नीट एग्ज़ाम देना ही देना पड़ेगा on a pan India basis पूरे के पूरे इंडिया में, ये स्टेट गवर्नमेंट्स के रोल को वीकन करता है मेडिकल एजुकेशन में। स्टेट एजुकेशन ही मेन डिलीवर्स हैं पब्लिक हेल्थ के, यही लोग पब्लिक हेल्थ को डिलीवरी करते हैं, तो स्टेट को हम मना नहीं कर सकते इस बात के ऊपर अपना ओपिनियन रखने में कि कौन मेडिकल कोर्स को ज्वाइन करेगा गवर्नमेंट कॉलेजेस में। तो इसका मतलब क्या हुआ कि देखो नीट एग्ज़ाम मैंडेटरी है तो प्रॉब्लम तो है ही, क्योंकि नीट एग्ज़ाम गवर्नमेंट स्कूल के जो बच्चे होते हैं वो बहुत ज़्यादा नहीं क्लियर कर पाते हैं, सफिशेंट नंबर्स में नहीं जा पाते हैं, सीट्स खाली रह जाती हैं, लोग ज्वाइन नहीं कर पाते हैं मेडिकल इंस्टीट्यूट्स को। ये सारी प्रॉब्लम्स ठीक है, सही है। तो अब स्टेट्स को एक रोल देना पड़ेगा कि स्टेट्स डिसाइड करें कि कैसे क्या चीज़ें होंगी। समझ आया सभी को पैसेज? सभी को पता है डेढ़ बजे की grammar के Session के बारे में? जितने ही बच्चों को grammar में दिक्कत है, grammar नहीं समझ में आती, वोकैबुलरी नहीं समझ में आती, मेक श्योर कीजिए कि आप ये डेढ़ बजे वाले Session को रेगुलरली अटेंड करें। A very very important session for all of you, सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट Session है जिसमें हम grammar और वोकैबुलरी दोनों करते हैं। Unacademy लर्निंग एप्लीकेशन पे आपको ये क्लास मिल जाएगी। कोड आपको क्या लगाना होगा, Nimisha, N I M I S H A. इस कोड को आप अप्लाई करेंगे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट भी मिल जाएगा। कोड क्या है, Nimisha, N I M I S H A. एक रिक्वेस्ट भी करूँगी, बहुत सारे बच्चों ने अभी तक Session को लाइक नहीं किया हुआ है। एक रिक्वेस्ट है सभी से कि प्लीज़ लाइक दिस Session. अगर वन थाउजेंड स्टूडेंट्स देख रहे हैं तो वन थाउजेंड लाइक्स तो होने ही होने चाहिए, सो प्लीज़ लाइक इट। चलिए, रेडी फॉर स्किमिंग नाउ। अब हम क्या करेंगे, स्किमिंग करेंगे। इंफ्रा पुश, इंफ्रास्ट्रक्चर का मतलब क्या होता है, roads, buildings, railways, bridges. One time aid, help करनी पड़ेगी जिससे कि प्राइवेट इन्वेस्टमेंट बढ़ सके। Aid means help, spur means motivate. D E A workout कर रहा है, एक फ्रेमवर्क निकाल रहा है जिससे कि जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स हैं वो फिनेंशियली वायबल हो सकें, प्रैक्टिकल हो सके और खुद से खड़े हो सके। मतलब सिर्फ वन टाइम पैसा लगाए सरकार तो फिर वो अपने आप चलते रहें और बजटरी सपोर्ट उनको मिल सके।
आपको यहाँ से लेकर यहाँ तक स्किम करना है और मुझे मेन आइडिया बताना है। Tell me the main idea everyone. Skim it and tell me the main idea. The Department of Economic Affairs एक फ्रेमवर्क बना रहा है जिससे कि जो इंपॉर्टेंट इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स हैं वो प्रैक्टिकल हो सके और ख़ुद से वो अपने एक्सपेंसेस को बेयर कर सके। बस एक ही टाइम जो है गवर्नमेंट को उसमें पैसा लगाना पड़े। जो डीईए है बाकी मिनिस्ट्री से भी कोऑर्डिनेट कर रहा है इस मॉडल को स्ट्रॉन्ग बनाने में। सिंप्लीफाई का टास्क और स्ट्रीमलाइनिंग का टास्क, स्ट्रीमलाइनिंग मीन्स चीज़ें एक के बाद बैक टू बैक अच्छे से होती रहें, इसका काम ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है। वर्क अब ये है कि रिस्क एलोकेशन कैसे किया जाए। ये जो कदम है ये गवर्नमेंट ने जब इंफ्रास्ट्रक्चर पुश दिया था पैंडमिक के बाद, उसके बाद ये कदम उठाया जा रहा है जिससे कि ड्यूरेबल एसेट्स बन सकें, आ, हमारे पास इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा बन सके, एम्प्लॉयमेंट बढ़ सके और इकोनॉमिक ग्रोथ भी बढ़ सके, क्योंकि इसका बहुत ज़्यादा हाई मल्टीप्लायर इफेक्ट होता है। मतलब अगर इंफ्रास्ट्रक्चर में इन्वेस्टमेंट होता है तो जॉब्स भी क्रिएट होती है, ग्रोथ भी होती है, एसेट्स भी बनते हैं, बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। तो इसलिए सरकार का इस समय सबसे बड़ा आ, कह सकते हैं कि इस चीज़ पे सबसे बड़ा फोकस है इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने में। चलिए आगे स्किम कीजिए, स्किमिंग करनी है, रीडिंग नहीं करनी। एक गवर्नमेंट टास्क फोर्स इसमें इसने 2020 में बताया था कि इतना पैसा लगेगा फिनेंशियल ईयर 25 तक, सेंटर इतना देंगे, स्टेट्स इतना देंगे, इनका लगभग लगभग इक्वल शेयर होगा इस नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन के इम्प्लीमेंटेशन में, प्राइवेट सेक्टर का इतना पैसा लगेगा। तो मतलब एक रिपोर्ट आई थी कि सेंटर का इतना पैसा लगेगा, स्टेट्स का इतना पैसा लगेगा, प्राइवेट सेक्टर का इतना लगेगा। बजट इस चीज़ को आगे लेके जाना चाहता है कि ये प्रोजेक्ट्स को प्रैक्टिकल भी कर दे, वायबल भी कर दे, जिससे कि जो कैपिटल लगे और जो बैंक क्रेडिट हो, बैंक का जो लोन हो, वो सेक्टर्स में फ्लो कर सके। इसलिए हमने इसे बहुत स्ट्रक्चर्ड मैनर में देखा है, एक के बाद एक सेक्टर की तरह हम इसको देख रहे हैं। सरकार की जो खुद का भी जो खर्चा है वो भी बड़ा है और ऐसा लग रहा है कि वो डबल हो जाएगा, 7.5 लाख करोड़ पहुंच जाएगा फाइनेंशियल ईयर 23 में अगर कंपेयर करें 20 से, तो 20 और 23 में कंपेयर करें तो सेंटर का जो खर्चा है वो लगभग लगभग डबल हो जाएगा। मतलब खर्चे की बात हो रही है, किसमें कितना कितना खर्चा होगा ओवरऑल। आगे पढ़िए, स्किमिंग कीजिए। सेंटर का जो कैपिटल एक्सपेंडिचर है वो 36% ऊपर चला जाएगा अगले साल इस एस्टिमेट से। ये जो नया प्लान है ये इंपॉर्टेंट पार्ट होगा गवर्नमेंट के फोकस पे कि गवर्नमेंट का फोकस किस चीज़ पे है कि इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स बनाएंगे और जो अभी के प्रोजेक्ट्स हैं उनसे पैसा निकालना। इस नेशनल इन्वेस्टमेंट पाइपलाइन के अलावा और जितना भी खर्चे की बात हो रही है उसके अलावा गवर्नमेंट ने एक नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन को भी लॉन्च किया है और एक इंस्टीट्यूशन भी गवर्नमेंट बना रही है। अगर पूछा जाए कि जो इतना जो पैसा है, जो कैपिटल है, वो इंडिया के इस स्ट्रक्चर इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर में फ्लो करेगी, तो सेक्रेटरी ने बोला कि कुछ इन्वेस्टर्स हैं जैसे कि पेंशन फंड्स इन्वेस्टर्स हैं, वो अभी रिलक्टेंट हैं कि वो रिस्क लेंगे या नहीं लेंगे क्योंकि वो पेंशनर का मनी मैनेज कर रहे हैं। तो अभी थोड़ा बहुत रिस्क के ऊपर काम चल रहा है कि कैसे रिस्क किस किस का इन्वेस्टमेंट लिया जाएगा, कैसे उस रिस्क को मैनेज किया जाएगा, ऐसा किसने बोला, सेक्रेटरी ने बोला। आगे तो ये जो मोनेटाइजेशन मॉडल है वो उनको ज़्यादा सूट करेगा कि भाई पहले तो आ, ले लो एसेट और फिर उससे कुछ रिटर्न्स इकट्ठे करते रहो। मोनेटाइजेशन मॉडल में क्या होगा, इन्वेस्टर्स जो होंगे वो गवर्नमेंट की एसेट्स को लॉन्ग टर्म लीज पे ले लेंगे, कॉस्ट देंगे उसकी, और फिर जो कंज्यूमर्स उसको यूज़ करेंगे, फॉर एग्जांपल टोल्स होते हैं, टैक्सेस होते हैं, वहाँ से कंज्यूमर से पैसा लेंगे जिससे कि उनके जो इन्वेस्टमेंट्स हैं उनको रिकवर कर सकें। रिकूप वर्ड का मीनिंग क्या होता है, रिकवर कर सकें। गवर्नमेंट ने टारगेट सेट किया कि लगभग छः लाख करोड़ रेस करेगी चार साल में, फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी फाइव तक एसेट मोनेटाइजेशन से अपनी एसेट को मोनेटाइज करेगी। लगभग आधा रियलाइजेशन तो ऐसा लग रहा है सिर्फ रोड्स और रेलवे से ही आ जाएगा। मतलब पैसे की बात हो रही है कि सरकार इतना पैसा कैसे रेस करेगी, तो सरकार कैसे रेस करेगी इतना पैसा, सरकार जो है इन्वेस्टर्स के पास जाएगी कि आप इन्वेस्ट करो पैसा हमारे अंदर, आपको लीज पर देंगे हम वो एसेट, और वहाँ से आप कंज्यूमर से चार्ज कर सकते हो पैसा, टोल्स ले सकते हो कंज्यूमर से, टैक्सेस ले सकते हो कंज्यूमर से, जिससे कि आपको उस पर अच्छा खासा रिटर्न भी मिलता रहेगा। Clear everyone? अच्छा, अब एक और पैराग्राफ है, लास्ट पैराग्राफ। कॉलिंग गति शक्ति, गति शक्ति को उन्होंने क्या बोला, एक नेशनल मास्टर प्लान है बहुत सारी कनेक्टिविटी के लिए, रोड्स, रेलवेज, आप कह सकते हैं सीवेज, एयरवेज, सबको कनेक्ट करने के लिए एक बहुत बड़ा एग्जाम्पलरी शिफ्ट है जिस तरीके से पॉलिसी मेकिंग इंडिया में होती है। सेक्रेटरी ने बोला कि हम एक होलिस्टिक अप्रोच इंश्योर करेंगे, सबको साथ में लेके चलेंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर को बनाएंगे, कॉमन विजन होगा, अलग अलग डिपार्टमेंट्स को ज्वाइन करेगा, सब लोग मिलके काम करेंगे, रोड्स, रेलवेज, एविएशन, एग्रीकल्चर, सबको मिलके काम करवाया जाएगा। ना केवल सेंट्रल डिपार्टमेंट्स बल्कि जो स्टेट्स होंगे और जो प्राइवेट सेक्टर होगा वो भी पार्टनर होगा इस इनिशिएटिव में। तो जब गति शक्ति का लॉन्च हुआ था पिछले साल के आखिरी में, तो प्राइम मिनिस्टर ने बोला था जैसे कि जैम है, जन धन, आधार, मोबाइल, ट्रिनिटी, इन तीनों के आने से गवर्नमेंट फैसिलिटीज़ का एक्सेस लोगों की ज़िंदगी में आया था। ऐसे ही पीएम की जब गति शक्ति आएगी तो ये इंफ्रास्ट्रक्चर के फील्ड में यही काम करेगा और सारे के सारे इंफ्रास्ट्रक्चर को बहुत अच्छे से डेवलप किया जाएगा।
समझ आया ओवरऑल पैसेज? चलिए, सभी लोगों का होमवर्क क्या है कि आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे कि जो गवर्नर ने तमिलनाडु के बिल को वापस भेज दिया असेंबली में रिकंसिडरेशन के लिए, तो गवर्नर ने जो किया ये सही था या गलत था? तो आप गवर्नर के साथ हो या आप भी ऑथर की तरह गवर्नर को क्रिटिसाइज़ करना चाहते हो? What is your opinion? सभी लोग अपना ओपिनियन बताएंगे कमेंट सेक्शन में। दस शब्द दिए हुए हैं, इनमें से पांच वर्ड्स का मीनिंग सभी को कमेंट सेक्शन में बताना है। Tell me the meanings of at least five words in the comment section. सभी लोग बताएंगे। Match the columns for you. Just one second. हाँ जी, tell me the meaning. Regime is what? A government. Therein lies the rub means वहाँ पे प्रॉब्लम है। जगरनॉट, ओवरवेलमिंग फोर्स, हेस्टिली किसी काम को बहुत जल्दी जल्दी करना। सोवरेनिटी, सुप्रीम पावर। कोई दिक्कत किसी? Efforts and courage are not enough without purpose and direction. हम मेहनत करें, हम चैलेंजेस को एक्सेप्ट करें, उन चीज़ों के साथ हमें एक पर्पस भी हमारे मन में होना चाहिए, एक डायरेक्शन भी होनी चाहिए। राइट स्ट्रैटेजी हमें फॉलो करनी चाहिए, राइट डायरेक्शन में हमें आगे बढ़ना चाहिए, तभी हमारी मेहनत रंग लाती है। तो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि हम अपनी डायरेक्शन को आइडेंटिफाई करें, हम अपने पर्पस को आइडेंटिफाई करें और फिर उसके ऊपर मेहनत करें और फिर उसके ऊपर करेज रखें। यस, चलिए, सो आज की वोकैब से स्टार्ट करते हैं। Let's get started with vocab. पहला वर्ड है pivotal. Pivotal mean something which is very important. कोई चीज़ जो बहुत इंपॉर्टेंट होती है उसको हम क्या बोलते हैं? पाइवटल, ऑफ क्रूशियल इम्पोर्टेंस। किसी चीज़ के बारे में बात कर रहे हैं तो पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया? राइट, पार्ट ऑफ स्पीच हमारा एडजेक्टिव है। फिल्मसी जो बहुत ना के बराबर हो, जिसको आसानी से डैमेज किया जा सके, जिसकी कोई इंपॉर्टेंस ना हो, इनसब्सटैंशियल हो, उस चीज़ को क्या बोलते हैं? फ्लिमसी। किसी चीज़ की बात कर रहे हैं तो ये भी क्या हो गया? एडजेक्टिव। रिवाइव, किसी के अंदर फिर से जी, जीवन ला देना, किसी के अंदर फिर से जान ला देना, किसी को फिर से होश में ला देना, उसको क्या बोलते हैं? रिवाइव करना। एक्शन की बात कर रहे हैं तो part of speech is verb. Remittances, last में ए एन सी लग रहा है, जिन शब्दों के लास्ट में ए एन सी लगता है वो शब्द हमारे नाउन होते हैं। रेमिटेंस मीन्स आपने जो पैसा खर्च किया है या आपने जो पैसा किसी को भेजा है पेमेंट की तरह या गिफ्ट की तरह, आप किसी को कोई पैसा दे रहे हो तो वो क्या हो गया? वो पैसा रेमिटेंस हो गया। इन द फेस ऑफ, ये पूरा का पूरा एक फ्रेज है, इसका मीनिंग क्या है? जब आप किसी चीज़ से सामना करते हो। व्हेन कन्फ्रंटेड विद मीन्स आपने किसी का सामना किया, that means in the face of.
डीसिल्टिंग, डीसिल्टिंग मीन्स आप पानी में से सिल्ट निकाल रहे हो, मिट्टी या रेत को अलग अलग कर रहे हो, दैट इज डीसिल्टिंग। एक्शन की बात कर रहे हैं तो पार्ट ऑफ स्पीच इज वर्ब। एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए, देन वील मूव अहेड, फिर हम आगे बढ़ेंगे। डन एवरीवन, चलो आगे बढ़ते हैं। Let one's guard down, let one's guard down का मतलब क्या होता है? आप अब केयरफुल नहीं हो, आपने केयरफुल होना, अलर्ट होना छोड़ दिया है, अब आप रिलैक्स कर रहे हो, आप बहुत ज़्यादा चिंता नहीं कर रहे हो, बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं रख रहे हो। That means you have let your guard down. पूरा का पूरा क्या है? Right, it's a phrase. Flash point, जहाँ पे लड़ाई हो गई है, एक ऐसा टाइम या एक ऐसा इवेंट, एक ऐसा पॉइंट जहाँ पे लड़ाई हो गई है, वायलेंस हो गया है, हॉस्टिलिटी मीन्स दुश्मनी आ गई है, उसको क्या बोलते हैं? फ्लैश पॉइंट। ये भी हमारा क्या है? It is also a phrase. Agile, इस वर्ड के ऊपर स्टार मार्क कीजिए, इंपॉर्टेंट वर्ड है agile. Agile means nimble, flexible, आप बहुत फ्लेक्सिबल हो, आप आसानी से मूव कर पा रहे हो, आसानी से आप एजाइल हो, मीन्स बहुत ज़्यादा आपकी बॉडी फ्लेक्सिबल है। पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया? किसी इंसान के बारे में बात हो रही है, नाउन के बारे में बात होती है तो क्या होता है? एडजेक्टिव। पेनिट्रेशन, किसी चीज़ में अंदर जाना, किसी चीज़ को पेनिट्रेट करना, लास्ट में आई ओ एन लग रहा है, part of speech is what? Noun. Vigorous, जिन शब्दों के लास्ट में ओ यू एस लगता है वो वर्ड्स हमारे एडजेक्टिव होते हैं। विगरस के ऊपर भी स्टार मार्क कीजिए, इंपॉर्टेंट वर्ड है। Vigorous means full of energy, खूब सारी एनर्जी होना, खूब स्ट्रॉन्ग हेल्दी होना, दैट इज विगरस। गेट ऑफ, ये हमारा क्या है? फ्रेजल वर्ब है। इसका मतलब होता है किसी चीज़ से बच जाना, किसी पनिशमेंट से आप बच गए, आपके ऊपर इल्ज़ाम हटा दिया गया, that means you get off. ये क्या है? हमारा फ्रेजल वर्ब है। स्क्रीनशॉट ले लो सभी लोग। वोकेबलरी समझ में आई सभी को? I hope yes. Vocabulary crystal clear. चलो आगे बढ़ते हैं, आज के आर्टिकल पे आते हैं। आज का आर्टिकल बहुत बड़ा है तो इसी, इसी आर्टिकल में हम रीडिंग करेंगे और इसी आर्टिकल में हम स्किमिंग करेंगे। Reviving the Kerala model of development. Reviving means उसमें जान डाल देना। तो केरला मॉडल, जो केरला का मॉडल था डेवलपमेंट का, उसको रिवाइव करने की बात हो रही है, उसमें फिर से जान डालने की बात हो रही है। इट्स लस्टर, लस्टर वर्ड का मीनिंग क्या होता है? सॉरी, मीन्स चमक।
उसका जो लस्टर है वो फेड हो रहा है, उसकी जो चमक है वो कम होती जा रही है, क्योंकि खतरा आ रहा है। कहाँ से खतरा आ रहा है? सोशल एंड एनवायरमेंटल रिस्क्स जो बढ़ते जा रहे हैं उससे खतरा है, इसलिए उसकी चमक कम होती जा रही है। बट सवाल है कि हम कैसे अब इस मॉडल को रिवाइव करेंगे, कैसे हम इस मॉडल में अब जान डालेंगे। चलिए पहले आप लोग पढ़ेंगे फिर मैं समझाऊंगी। रीड इट एवरीवन, सभी लोग रीड कीजिए। मुझे ना विंटर्स में हो ही जाती है सर्दी, पूरे टाइम रहती है। अभी विंटर्स बस जल्दी से ख़त्म हो। बेटा अपलोडिंग मोस्ट प्रोबेबली कल तक स्टार्ट हो जाएगी, थोड़ी सी टेक्निकल इश्यूज आ गए थे, कल तक स्टार्ट हो जाएगी अपलोडिंग। चलो, Kerala has long been recognised, Kerala को बहुत लंबे टाइम से जाना जाता है। किस चीज़ के लिए जाना जाता है केरला को? कि केरला ने बहुत सारी चीज़ें बिल्कुल सही की है। केरला ने बहुत सारी चीज़ें बिल्कुल सही की हैं। फॉर ईयर्स, बहुत लंबे टाइम से, the darling of development experts. Kerala क्या रहा है? डार्लिंग रहा है डेवलपमेंट एक्सपर्ट्स का। मतलब जितने भी डेवलपिंग एक्सपर्ट्स हैं वो केरला में ही उन्होंने अपना डेवलपमेंट मॉडल्स दिखाए हैं, बनाए हैं। बहुत सारी नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस केरला में रही हैं, बहुत सारे सोशल एक्टिविस्ट केरला में रहे हैं। तो केरला का जो मॉडल है उसने दिखाया है, क्या दिखाया है? इम्प्रेसिव लेवल्स, मतलब बहुत अच्छे लेवल्स अचीव किए हैं केरला ने ह्यूमन डेवलपमेंट इंडिकेटर्स के। मतलब केरला का डेवलपमेंट मॉडल बहुत अच्छा रहा है, चाहे हम हेल्थ में बात करें, चाहे हम एजुकेशन में बात करें, चाहे हम क्वालिटी ऑफ लाइफ की बात करें। इनफैक्ट हम कुछ रिच कंट्रीज से भी केरला को कंपेयर कर सकते हैं। और ये सारी की सारी चीज़ें अचीव की जा सकती हैं without a correspondingly high level of income. Income बहुत ज़्यादा ना भी होते हुए अच्छी हेल्थ, अच्छी एजुकेशन और अच्छी क्वालिटी ऑफ लाइफ अचीव की जा सकती है अगर केरला का मॉडल हम अपने उसके ऊपर उसको फॉलो करें तो।
अब फोकस ऑन फेलियर्स, कहने से इस वाले पैसेज की जो टोन थी वो केरला को लेके तारीफ करने वाली थी। ऑथर ने केरला को क्या किया, अपलॉड किया है। ऑथर ने क्या किया है, केरला की तारीफ की है। इंडिकेटर्स मीन्स जो दिखाते हैं। अब फोकस ऑन फेलियर्स, अब फेलियर्स पे फोकस करते हैं, लेकिन अभी जो पास्ट निकला है एक नया डिबेट शुरू हो गया है, किसके ऊपर, केरला मॉडल ऑफ डेवलपमेंट के ऊपर। क्या हम गिल्टी नहीं है कि हम अपना अनएम्प्लॉयमेंट एक्सपोर्ट कर रहे हैं, मतलब अनएम्प्लॉयमेंट जो है उसको एक्सपोर्ट कर रहे हैं, and becoming over dependent on remittances, और रेमिटेंसेस पर बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट हो रहे हैं। मतलब हम जो है अपने अनएम्प्लॉयमेंट, मतलब अपने लोगों को बाहर भेज रहे हैं और जो वो पैसा अपनी केरला में वापस भेजते हैं उसके ऊपर डिपेंडेंट हो रहे हैं। तो केरला मॉडल में क्या चल रहा है, केरला मॉडल में चल रहा है कि लोग बाहर नौकरियाँ करने जा रहे हैं और फिर वहाँ से कमा के केरला में पैसा भेज रहे हैं। Can you build high growth, क्या इस चीज़ के ऊपर आप बहुत ज़्यादा ग्रोथ डेवलप कर सकते हो? ये ह्यूमन डेवलपमेंट इंडिकेटर्स बहुत ज़्यादा अच्छे हो सकते हैं on such a flimsy basis, इतने ज़्यादा फ्लिम्सी, फ्लिम्सी मीन्स वीक, इतने कमज़ोर बेसिस पे भाई आप अपनी स्टेट को इम्प्रूव नहीं कर रहे हो। आप क्या कर रहे हो, आप अपनी स्टेट के लोगों को बाहर भेज रहे हो कमाई करने के लिए और फिर वहाँ से जो पैसा आ रहा है उसकी वजह से आपकी स्टेट इम्प्रूव हो रही है। तो क्या ये लंबे टाइम तक चल सकता है, इज़ इट सस्टेनेबल, क्या इसको लंबे टाइम तक चला सकते हो? तो ऑथर ने यहाँ पे क्या किया है, ऑथर ने यहाँ पे केरला मॉडल को क्वेश्चन किया है, क्या ये मॉडल लंबे टाइम तक चल पाएगा? चलो आगे रीड कीजिए। समझ में आया ना फर्स्ट पेज सभी को? जैसे ही पढ़ लेंगे कमेंट करेंगे डन।
अच्छा, क्या लिखा हुआ है? जो फोकस है, जो मेन मुद्दा है जिसके ऊपर जोर डाला जा रहा है इन नई डिबेट्स में केरला पे, फोकस किस चीज़ के ऊपर? फोकस है कि केरला का मॉडल फेल हो रहा है, केरला के मॉडल पे फेलियर्स हैं। क्या फेलियर्स हैं? एम्प्लॉयमेंट कम है, वहाँ के लोगों के पास जॉब्स नहीं है, low levels of food intake, उन लोगों का न्यूट्रिशन लेवल अच्छा नहीं है, लो इनकम्स, इनकम्स अच्छी नहीं है, इसके साथ साथ बहुत ज़्यादा अल्कोहल इनटेक है, अल्कोहल मतलब बहुत ज़्यादा लेते हैं, और नेशन का सबसे ख़राब सुसाइड रेट है और वहाँ पे सबसे ज़्यादा सुसाइड्स होते हैं। मतलब ऑथर ने इतनी सारी बुराइयाँ कर दी एक साथ। पहले पैराग्राफ में तारीफ करने के बाद ऑथर ने क्या बोला, केरला में ये सारी प्रॉब्लम्स चल रही हैं। इतना ज़्यादा टाइम हो गया, इतनी ज़्यादा रोबस्ट मीन्स स्ट्रॉन्ग, इतना ज़्यादा पैसा खर्च हो रहा है, इतनी ज़्यादा वहाँ पे गवर्नेंस पार्टिसिपेटरी है, गवर्नेंस जो है, गवर्नमेंट जो है लोगों की प्रॉब्लम्स को सुनती है, उनको सॉल्व करने की कोशिश करती है। इसके बावजूद भी जो केरला मॉडल की जो चमक थी, पहले पहले कहते थे केरला सबसे अच्छा स्टेट है, वो जो चमक थी अब वो खतरे में है क्योंकि बहुत सारे सोशल और एनवायरमेंटल रिस्क आ रहे हैं केरला के ऊपर। वो केरला जिसकी पहले बहुत तारीफ़ की जाती थी उसके मॉडल के लिए, अब वो सारी की सारी चमक खतरे में है। Indeed there is an irony here. अगर सच बात बताई जाए तो यहाँ पे एक आयरनी है। आयरनी मीन्स ऑपोजिट, आप कुछ अच्छा में कुछ खराब है, उसको बोलते हैं आयरनी। बोलते थे कि जो केरला के अप्रोच की सबसे ज़्यादा बड़ी ताकतें थी, स्ट्रेंथ्स हैं, वो उसकी सबसे ज़्यादा कमज़ोरी बन गई है। वल्नरेबिलिटी मीन्स कमज़ोरी। तो केरला की ताकत ही केरला की कमज़ोरी बन गई है। फॉर एग्जाम्पल, केरला में सबसे ज़्यादा हाई लाइफ एक्सपेक्टेंसी था, लोगों की एज बहुत ज़्यादा ज़्यादा तक लोग जीते थे। अब लोगों की एज ज़्यादा है तो इसकी वजह से उन लोगों का डेथ रेट भी ज़्यादा हो गया। तो केरला की जो ताकत थी, उसका हाई लाइफ एक्सपेक्टेंसी, वो उसकी वीकनेस बन गया क्योंकि लोगों की एज ज़्यादा होने की वजह से डेथ रेट भी बढ़ गया। अब ये जो रिस्क जो है केरला फेस कर रहा है, अब इस केरला मॉडल में अब फिर से इसमें जान डालनी पड़ेगी, इस मॉडल को रिवाइटलाइज करना पड़ेगा, मतलब इसमें फिर से एनर्जी डालनी पड़ेगी। अब इंपॉर्टेंट सवाल तो ये है कि कैसे किया जाएगा। क्रूशियल मीन्स इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट सवाल क्या है, कैसे किया जाएगा। अगर हम स्टेट के सोशल आउटकम्स को देखें, आउटकम्स मीन्स पैरामीटर्स को देखें, तो हमें पता चलेगा कि केरला का जो है हाईएस्ट लिटरेसी रेट है। केरला में सबसे ज़्यादा पढ़े लिखे लोग होते हैं, सबसे ज़्यादा लिटरेसी रेट केरला का है। फिर भी केरला की जो इनकम में अगर हम रैंकिंग देखें तो नाइन्थ है। लिटरेसी सबसे ज़्यादा है, लेकिन अगर हम पर कैपिटा इनकम देखें अट्ठाईस स्टेट्स में से तो नाइन्थ रैंक है केरला की।
चलिए आगे बढ़िए। बोल्स्टर का मतलब होता है स्ट्रांग बनाना। सैगिंग मीन्स कम होती हुई, नीचे जाती हुई। जैसे जैसे नए रिस्क आते जा रहे हैं हेल्थ में, क्लाइमेट चेंज में, केरला की पॉलिसीज़ को अब स्ट्रॉन्ग बनाना पड़ेगा। बोल्स्टर मीन्स स्ट्रेंथन करना पड़ेगा, स्ट्रॉन्ग बनाना पड़ेगा और नए नए चैलेंजेस को डेफली, डेफली मीन्स स्किलफुली, नए नए चैलेंजेस को कैसे मैनेज करना पड़ेगा, स्किलफुली। बहुत बुरी तरीके से कोविड नाइन्टीन से हिट हुआ था केरला। केरला का जो स्टेट का डोमेस्टिक प्रोडक्ट था, जीएसडीपी था, वो कम हो गया इन सालों में। और जो अनएम्प्लॉयमेंट है, जो नौ परसेंट है केरला में, एवरेज नेशनल एवरेज छः परसेंट का है, लेकिन केरला में अनएम्प्लॉयमेंट नौ परसेंट का है, मतलब केरला में अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज़्यादा है। अब जो स्पेस है, मतलब जो हमें चीज़ें मिलेंगी जिससे कि केरला की सैगिंग, सैगिंग मीन्स नीचे जाती हुई, केरला की कमज़ोर होती हुई इकोनॉमी को हम फिर से उसमें जान डाल सकें, वो स्पेस लिमिटेड है। हमारे पास बहुत ज़्यादा स्कोप नहीं है केरला की इकोनॉमी को ऊपर लाने का। क्यों? क्योंकि केरला में बहुत ज़्यादा हाई फिस्कल डेफिसिट है। फिस्कल डेफिसिट का मतलब क्या है? Expenditure minus revenue. Kerala में खर्चा बहुत ज़्यादा है, पैसे की कमाई उतनी नहीं है, लगभग चार परसेंट है जीएसडीपी का। तो इसलिए केरला को इम्प्रूव करने का जो स्कोप है वो लिमिटेड है, क्योंकि पैसा नहीं है। अब इन प्रॉब्लम्स को हम कैसे ठीक कर सकते हैं? मिटिगेट का मतलब क्या होता है? सुकून देना किसी चीज़ को। तो इन प्रॉब्लम्स को हम कैसे ठीक कर सकते हैं? अगर हम स्मार्टर इन्वेस्टमेंट्स करें, अच्छी गवर्नेंस करें और एक अच्छा स्टीवर्डशिप मीन्स लीडरशिप, एक अच्छा लीडरशिप हो एनवायरनमेंट को लेके। केरला एक नॉलेज इकोनॉमी बन सकता है, हायर एजुकेशन की क्वालिटी को इम्प्रूव किया जा सकता है, ट्रेनिंग दी जा सकती है अब लोगों को जिससे कि मॉडर्न वर्कफोर्स के रिक्वायरमेंट्स को मीट किया जा सके। टूरिज्म में हम स्ट्रांग बन सकते हैं, हॉस्पिटैलिटी सर्विसेज में केरला पे काम किया जा सकता है। इस सबसे क्या होगा, एम्प्लॉयमेंट भी क्रिएट होगा और लोगों की इनकम्स भी इंक्रीज होंगी।
मतलब यहाँ पे तो ऑथर ने बताया केरला में क्या क्या प्रॉब्लम्स हैं। अगर मैं समरी की बात करूँ, जीएसडीपी बहुत कम है भाई, अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज़्यादा है, फिस्कल डेफिसिट बहुत ज़्यादा है। और यहाँ पे ऑथर ने बताया कि केरला में क्या क्या चीज़ें करनी चाहिए, केरला में किन किन चीज़ों पे फोकस करना चाहिए जिससे केरला में एम्प्लॉयमेंट बढ़े और लोगों की इनकम बढ़े। समझ आ रहा है सभी को? चलिए, अभी हमने रीडिंग करी थी, अब इसी पैसेज में हम क्या करेंगे, स्किमिंग। स्किमिंग का मतलब होता है सिर्फ और सिर्फ ओवरऑल मीनिंग समझना। चलिए स्किम कीजिए और मुझे ओवरऑल मीनिंग बताइए। एक रिक्वेस्ट भी करूँगी, one thousand students are watching but सभी लोगों ने लाइक्स लाइक नहीं किया है। सभी लोगों को रिक्वेस्ट करूँगी कि एक बार जल्दी से लाइक कर दो इस सेशन को। हज़ार बच्चे देख रहे हैं तो हज़ार लाइक्स भी होने चाहिए। हाँ जी, कैसे क्या इंटरवेंशंस मीन्स ऐसी पॉलिसीज़ बनानी पड़ेंगी जो सब तक पहुँचे। हमारा फोकस होना चाहिए क्वांटिटी पे भी और क्वालिटी पे भी, हेल्थ और एजुकेशन की। ऐसी पॉलिसीज़ बनाओ जो हर किसी तक पहुँचे। एजुकेशन एक प्रायोरिटी होनी चाहिए। हायर एजुकेशन है जो एक बहुत इंपॉर्टेंट अपॉर्चुनिटी है केरला के लिए। एक ऐसा स्टेट जिसमें ह्यूमन कैपिटल अच्छा है और पॉपुलेशन मोबिलिटी अच्छी है, पॉपुलेशन मूव बहुत ज़्यादा करती है। अगर हम सही तरीके से खेलें तो केरला जो है एक रीजनल, नेशनल नहीं बट रीजनल तो एजुकेशन का एरिया बन सकता है, जैसे कि मरीन बायोलॉजी में, हेल्थ केयर में, इन सब चीज़ों में, जहाँ पे केरला के पास बहुत ज़्यादा एक्सपर्टीज़ है। केरला पहला इंडिया का डिजिटल स्टेट था जिसमें सबसे ज़्यादा घर थे, जिसमें जिन घरों में कंप्यूटर्स थे और इंटरनेट कनेक्शंस थे, मोबाइल फ़ोन्स थे और डिजिटल लिटरेसी थी। मतलब पूरे पैसेज में क्या क्या हुआ, एजुकेशन को प्रायोरिटी माना गया कि केरला को अपनी सिर्फ प्राइमरी एजुकेशन पे ही नहीं, हायर एजुकेशन पे भी फोकस करना चाहिए। केरला में एक्सपर्टीज़ है। केरला सबसे पहला डिजिटल स्टेट था जिसमें सबसे ज़्यादा कंप्यूटर्स, मोबाइल फ़ोन्स, इंटरनेट था। तो इन सब चीज़ों का केरला को फ़ायदा उठाना चाहिए और अपनी हायर एजुकेशन को इम्प्रूव करना चाहिए। चलो आगे स्किम कीजिए। पाइवोटल मीन्स इंपॉर्टेंट बेटा।
डिजिटल टूल्स को बहुत ज़्यादा यूज़ किया जा रहा है केरला के रिस्पॉन्स में। फॉर एग्जांपल एक एप्लीकेशन कौन सा ई संजीवनी पोर्टल को यूज़ किया जा रहा है जो सपोर्ट देता है उन लोगों को जो वायरस से स्ट्रगल कर रहे हैं या उसके आफ्टर इफेक्ट से। हम ऐसी अप्रोचेस को बढ़ा सकते हैं, इनसे सीख सकते हैं। फॉर एग्जांपल सिंगापुर में बहुत सारी एप्लीकेशंस आई हैं, टेक्नोलॉजीज आई हैं, वहाँ से हम बहुत कुछ सीख सकते हैं। हेल्थ सिस्टम में बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं, बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं जो केरला के हेल्थ सिस्टम में आ रही हैं। एक पैंडमिक रिस्पॉन्स, पैंडमिक का एक आउटकम क्या निकला कि मास्क वेयरिंग पे फोकस किया गया, सोशल डिस्टेंसिंग पे फोकस किया गया, ट्रेसिंग पे फोकस किया गया, ये सब बहुत जल्दी शुरू हुआ। लेकिन जो इन्फेक्शंस हैं और जो डेथ्स हैं बहुत तेज़ी से बढ़ गई 2021 में, क्योंकि केरला की जो पॉपुलेशन है बहुत मोबाइल है, बहुत मूवमेंट करती है, इधर से उधर जाती रहती है। और केरला ने केयरफुल रहना भी बंद कर दिया, जहाँ जहाँ उसे केयरफुल रहना चाहिए था वहाँ पे केरला ने केयरलेसनेस दिखाई। टेस्टिंग जो बहुत ज़्यादा हुई, जिसने बताया कि इन्फेक्शंस ज़्यादा हैं, टेस्टिंग भी केरला में ट्रांसपेरेंटली हुई, इसलिए केरला में इन्फेक्शन ज़्यादा निकले। तो जो हेल्थ केयर में फ़ायदा है केरला को कि केरला आगे है, तो क्या ये चीज़ को भी पॉलिसी का एजेंडा रखना पड़ेगा। मतलब पहले ऑथर ने क्या बताया था, पहले ऑथर ने बताया था कि एजुकेशन पे फोकस करना पड़ेगा। इस पैराग्राफ में ऑथर ने क्या बताया कि हेल्थ पर फोकस करना पड़ेगा। किस पे फोकस करना पड़ेगा केरला को? हेल्थ पे भी फोकस करना पड़ेगा। Clear? Let your guard down का मतलब होता है केयरलेस हो जाना, केयरफुल रहना बंद कर देना। लेट अ स्ट्रेस मीन्स फोकस डालना। चलिए आगे स्किम कीजिए। स्काई रॉकेट मीन्स बहुत तेज़ी से बढ़ना। सर्वेलेंस मीन्स नज़र रखना।
विगरस मीन्स बहुत ज़्यादा एफर्ट्स लगाना। इसमें बताओ क्या मेन आइडिया है, what is the main idea here, क्या लिखा हुआ है? दूसरी स्ट्रेंथ जिसको हमें बना के रखना है वो है इंस्टीट्यूशन। जो केरला में इंस्टीट्यूशंस हैं, जो केरला की basic grass roots means foundation वाली ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जो गवर्नेंस वहाँ पे इतनी अच्छी है, जो वहाँ पे फ्री प्रेस है। पब्लिक अफेयर्स इंडेक्स ने केरला को क्या बोला, सबसे अच्छी तरीके से केरला में गवर्नेंस होती है 2019 में 50 इंडिकेटर्स के बेसिस पे। इक्विटी है केरला में, ग्रोथ है, सस्टेनेबिलिटी है, डिसेंट्रलाइज्ड गवर्नमेंट है, बहुत ज़्यादा एक फाउंडेशन लेवल नेटवर्क है आशा का, वॉलंटियर ग्रुप्स हैं वहाँ पे, कुदुम्बश्री मेंबर्स हैं जिन्होंने पैंडमिक को मैनेज करने में हेल्प करी। बाकी लोगों को केरला से सीखना चाहिए और केरला को भी बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबल होना पड़ेगा, खर्चा करना पड़ेगा हेल्थ में, और केरला को डेवलप करने पड़ेंगे अपने खुद के सेल्फ डिलीवरी सिस्टम्स की सारे के सारे पैरामीटर्स को डिलीवर कर पाए, हेल्थ पहुंचा पाए लोगों की तरफ, लोगों को इक्विटी दे पाएँ, लोगों को हायर एजुकेशन दे पाएँ। तो केरला को अब इन सब चीज़ों में काम करने की ज़रूरत है। तो केरला की जो स्ट्रेंथ्स हैं, जो केरला की ताकत है, उसको अब कमज़ोरी नहीं बनने देना है, उसका इस्तेमाल करना है और उस ताकत को सस्टेन करके चलना है। सजेशंस दिए हैं ऑथर ने, राइट। चलिए, तो हमने अभी तक केरला में एजुकेशन की बात कर ली, हेल्थ की बात कर ली। अब अगली बात क्या करेंगे? तीन चीज़ें सबसे ज़्यादा important, health, education and environment, climate. चलिए, तो अगली बात हम किसकी कर रहे हैं? क्लाइमेट की कर रहे हैं। रीड कीजिए। इंटरवेंशन मीन्स पॉलिसी में चेंजेस लाना। फ्रेजाइल मीन्स कमज़ोर, वीक।
आगे क्या लिखा हुआ है, अर्थ भी मैटर करती है। एक ऐसी एसेट, एसेट मीन्स जो आपके लिए, आपकी एसेट कौन होती है, कोई चीज़ जो आपके पास है जो आपको हेल्प कर रही है। एक एसेट जो कि एक बहुत चिंताजनक लड़ाई वाला, झगड़े वाला पॉइंट बन गया है, वो क्या है कि जो स्टेट है उसके पास रिच, उसकी इकोलॉजी बहुत रिच है, बहुत ज़्यादा रिसोर्सेज हैं, बट वीक भी है, और उस इकोलॉजी को बहुत ज़्यादा प्रोटेक्शन की ज़रूरत है। इतना ज़्यादा डिग्रेडेशन हुआ है जिसकी वजह से इम्पैक्ट बढ़ गया। 2018 में फ्लड्स आए केरला में, इतनी सारी जानें चली गई, इतने सारे लोग डिस्प्लेस हो गए और इतना महंगा पड़ा केरला को। इंपॉर्टेंट है कि ये जो रिपोर्ट आई थी उसको हम अडॉप्ट करें, बहुत ज़्यादा मॉडिफिकेशंस ना करें, और जो कमज़ोर पॉपुलेशन है, जो वल्नरेबल है, जिनको ये चीज़ें इम्पैक्ट कर सकती है, उनको बचाएं। इतना ज़्यादा डिज़ास्टर होता है वेस्टर्न घाट्स के अक्रॉस, इसको भी हमें सामना करना पड़ेगा। इन्वेस्टमेंट करने पड़ेंगे फॉरेस्ट में, रिवर सिस्टम्स में, वाटर बॉडीज़ में, फ्लड प्लेन्स में। स्टेट को पास एक बहुत ज़्यादा बोल्ड प्रोग्राम की ज़रूरत है जहाँ पे हम फॉरेस्ट रिस्टोरेशन कर सकें, फॉरेस्ट को दोबारा से बना सकें और कमिटमेंट्स भी हम पूरे कर सकें जो फॉरेस्ट प्रोटेक्शन पे किए गए थे 130 कंट्रीज़ के द्वारा COP26 meeting में। मतलब केरला को अपने फॉरेस्ट में अब थोड़ा सी अटेंशन भी पे करने की ज़रूरत है, जो पॉपुलेशन वीक है उनको प्रोटेक्ट करने की ज़रूरत है, क्योंकि केरला की जो इकोलॉजी है वो बहुत वीक है, वहाँ पे बहुत ज़्यादा डिज़ास्टर्स, बहुत ज़्यादा नेचुरल इवेंट्स, कैलमिटीज़ होती रहती है। चलिए आगे पढ़िए। कन्फ्रंट मीन्स बेटा सामना करना, इकोलॉजी मीन्स आपका एनवायरनमेंट। केरला को अपने रिवर्स के नेटवर्क में जान डालने की ज़रूरत है, उनकी जो ट्रिब्यूटरीज हैं, रिवर्स की जो सब रिवर्स हैं, स्ट्रीम्स हैं, उनको माइनिंग को रोकने की ज़रूरत है, सैंडी रिवर बेड्स को रिस्टोर करने की ज़रूरत है, वाटर मैनेजमेंट करने की ज़रूरत है, डैम से वाटर को पीरियोडिकली रिलीज़ किया जाए जैसा कि वर्ल्ड कमीशन ने बोला। इसके साथ डैम्स को डीसिल्ट करें, वहाँ से सारे की सारी रेत को हटाए, क्वांटिटी को कंट्रोल करे, जो अचानक से पानी रिलीज़ करने की ज़रूरत पड़ती है उसको कम करें, जिससे कि फ्लड्स और ज़्यादा ख़राब हो जाते हैं। केरला का जो फ्रेश वाटर सप्लाई है ये ख़तरे में है क्योंकि अच्छी फैसिलिटीज़ नहीं है वहाँ पे वाटर को रोकने की। वाटर क्वालिटी जो है और जो लोगों की हेल्थ है वो और भी किससे ज़्यादा ख़तरे में है, डोमेस्टिक वेस्ट से, इंडस्ट्रियल एफ्लुएंट्स जो इंडस्ट्रीज़ में से जो सामान जो चीज़ें निकलती हैं बाहर आती हैं, और इन सब के लिए वो अच्छा वाटर ट्रीटमेंट केरला को ज़रूरत है। तो अगर मैं आपसे पूछूँ इस पूरे पैसेज की टोन क्या थी, तो कहने से ओवरऑल जो टोन थी वो सजेस्टिव थी। ऑथर ने सजेस्ट किया केरला को कि केरला को क्या-क्या करने की ज़रूरत है। रन ऑफ मीन्स जो पानी जा रहा है, जो पानी का फ्लो हो रहा है डैम्स में। ओवरऑल टोन कैसी थी? ओवरऑल टोन सजेस्टिव थी। ऑथर ने बताया कि केरला को क्या-क्या करने की ज़रूरत है। एक और पैराग्राफ, लास्ट, डीसिल्टिंग मीन्स रेत हटाना पानी में से। Last paragraph of the day, jeopardize means खतरे में। फिर से जान मिल जाएगी केरला मॉडल को, तो इससे क्या होगा, बहुत सारी चीज़ों का फ़ायदा हो जाएगा। सिम्बायोटिक लिंक्स, जो लिंक्स हैं, सिम्बायोटिक लिंक्स का मतलब म्यूचुअल जो लिंक्स हैं सोशल रिजल्ट्स में, इन्वायरमेंट मैनेज में, गवर्नेंस में, इन सब में हम इन सबको हम समझें और फिर हम एक्शंस लें इन चीज़ों में। अब समय आ चुका है कि केरला को फिर से ग्रो किया जाए। हमें अपने मेंटल होराइजन्स को ओपन करना पड़ेगा। जो हमारी आइडियोलॉजीज़ हैं, जो हमारी आ, कह सकते हैं थिंकिंग है, आइडियोलॉजीज वर्ड का मीनिंग क्या होता है, थिंकिंग जो है उससे हमें आउटग्रो करना पड़ेगा। आउटग्रो करने का मीनिंग क्या होता है, उससे हमें बाहर आना पड़ेगा और हमें इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा, बिजनेस फ्रेंडली कंडीशंस क्रिएट करनी पड़ेंगी जिससे सब लोगों का साथ में डेवलपमेंट हो और ऐसा डेवलपमेंट हो जो आगे चल सके। समझ आया आर्टिकल सभी को? यस, सभी को पता है डेढ़ बजे वाली अचीवर सीरीज की क्लास के बारे में। हाँ, ये क्लास में सभी को आना है। जितने भी बच्चों को लगता है grammar में दिक्कत है, वोकैबुलरी में दिक्कत है, मेक श्योर कीजिए कि आप इस क्लास को रेगुलरली अटेंड करें। मंडे टू फ्राइडे ये क्लास होती है, बहुत इंपॉर्टेंट है आपकी grammar और आपकी वोकैबुलरी इंप्रूव करने के लिए। कोई कोड पूछा जाए तो कोड में आप लिख देंगे Nimisha, N I M I S H A, तो ये क्लास आपकी ओपन हो जाएगी। Unacademy लर्निंग एप्लीकेशन पे ये क्लास होती है। आज का क्वेश्चन है कि आप केरला को क्या-क्या सजेशंस देना चाहेंगे। तो केरला को क्या-क्या सजेशंस की ज़रूरत है, सभी लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। एटलीस्ट थ्री सजेशंस, तीन सजेशंस केरला को देने हैं आप सभी को, तो कमेंट सेक्शन में सभी लोग बताएंगे। बारह वर्ड्स हैं, स्क्रीनशॉट ले लो, इनमें से फाइव वर्ड्स का मीनिंग सभी को कमेंट सेक्शन में लिखना है। Everyone has to write the meanings of at least five words in the comment section. सभी लोग लिखेंगे। Match the columns, tell me the answers.
इन वेन बेकार हो गई चीज़। स्पेल्ट आउट क्लियरली आपने एक्सप्लेन किया। ट्वीक कुछ चेंजेस करे। गिविंग द पुश किसी को पुश दिया मतलब क्या किया, किसी को डिसमिस कर दिया, भाई हटा दिया वहाँ से। Regime government. Three one four five and two. Scores. कुछ भी अच्छा या बुरा नहीं होता है, हमारे विचार ही उन्हें अच्छा या बुरा बनाते हैं। तो it's very important to have a positive thinking. आपके विचार जैसे होंगे वैसे ही चीज़ें आपके लाइफ में होंगी। तो मेक श्योर कि आप पॉजिटिव एटीट्यूड रखें, नेगेटिव एटीट्यूड ना रखें। जितना ज़्यादा नेगेटिव एटीट्यूड रखोगे उतनी ज़्यादा प्रॉब्लम्स आएंगी आपकी ज़िंदगी में। वोकेबलरी पे आ जाते हैं। Let's come to the vocabulary. पहला वर्ड है इम्पीटस। इम्पीटस वर्ड का मीनिंग क्या होता है? एक तरह का मोटिवेशन, एक तरह की प्रेरणा, कोई चीज़ जो किसी चीज़ को पुश करती है आगे, किसी चीज़ को जल्दी होने में हेल्प करवाती है, उसको बोलते हैं इम्पीटस। पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया? Right. Part of speech is noun. In the face of means किसी चीज़ किसी चीज़ मुश्किल किसी चीज़ से आप डील करना चाह कर रहे हो, आपको कोई कोई बहुत ही ख़राब चीज़ है उसे डील करना पड़ रहा है, that means in the face of. ये क्या है हमारा? ये एक फ्रेज है। श्राउडिंग, किसी चीज़ को श्राउड करना मतलब किसी चीज़ को कवर करना। आप किसी चीज़ को कवर कर रहे हो, किसी चीज़ को छुपा रहे हो, उसको हम क्या बोलते हैं? उसको हम बोलते हैं श्राउडिंग। एक्शन की बात कर रहे हैं तो part of speech is verb, right. ये जो वर्ड है ये हमारा वर्ब है। स्टेटस को, जो अभी करंट स्टेट है, जो अभी चीज़ें चल रही हैं, जो एग्जिस्टिंग स्टेट ऑफ अफेयर्स है, उसको बोलते हैं स्टेटस को। इसके ऊपर स्टार मार्क कीजिए, इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट। ये फॉरेन वर्ड है एक्चुअल में, ये इंग्लिश का वर्ड नहीं है, ये फॉरेन वर्ड है जिसको इंग्लिश में यूज़ किया जाता है। तो status quo is what? The existing state of affairs, जैसी चीज़ें अभी चल रही हैं। डिसेंटिंग, किसी से आप डिसेंट कर रहे हो मतलब आपकी ओपिनियन और उसके ओपिनियन अलग अलग हैं, ओपिनियंस अलग अलग हैं, दैट मीन्स डिसेंट है। एक्शन की बात है तो यहाँ पे क्या है, ये वर्ब हो गया, मीन्स ओपिनियंस क्या है, अलग अलग है, आपका ओपिनियन अलग है, उसका ओपिनियन अलग है। Take a screenshot everyone, screenshot ले लीजिए, फिर हम आगे बढ़ेंगे। चलो आगे बढ़ते हैं। एल्बिट, इसके ऊपर भी स्टार मार्क कीजिए, इंपॉर्टेंट वर्ड है। इसका मतलब होता है हालांकि, दो। एल्बिट वर्ड का मीनिंग क्या होता है? हालांकि या फिर दो। बी काम, बी काम का मतलब क्या हो गया? किसी चीज़ को शांत कर दिया, मतलब उसमें कोई मूवमेंट नहीं है, दैट मीन्स क्या किया, बी काम किया। ये हमारा कंजंक्शन था, ये हमारा वर्ब है।
प्लम्प करना, प्लम्प करने का मतलब क्या होता है? Set something down heavily और अनसेरेमोनियसली, मीन्स किसी चीज़ को नीचे कर देना, दैट इज व्हाट प्लम्प करना। एक्शन की बात कर रहे हैं तो एक्शन की बात करते हैं तो पार्ट ऑफ स्पीच क्या होता है? राइट, वर्ब। तो this is what, this is a verb. आप क्या कर रहे हो? किसी चीज़ को नीचे की तरफ दबा रहे हो, दैट इज प्लम्प। थ्रेशोल्ड, थ्रेशोल्ड वो पॉइंट होता है जहाँ से चीज़ें स्टार्ट होती हैं, the level of point at which you start to experience something, जहाँ पे चीज़ें स्टार्ट हो रही है, मतलब the lowest value is threshold. इसके बाद चीज़ों की ऊपर लिमिट ऊपर जाएँगी। ये क्या हो गया? हमारा नाउन हो गया। इसके ऊपर भी स्टार मार्क कीजिए, इंपॉर्टेंट वर्ड है थ्रेशोल्ड। तो threshold is the lowest point जहाँ पे चीज़ें शुरू हो रही हैं, उसके ऊपर जाएँगी तो हाईएस्ट पॉइंट तक पहुँचेंगी। Acme is the highest point. Falling behind the curve, इसका मतलब क्या हो गया? आप कर्व के पीछे हो, मतलब आप में बदलाव नहीं आ रहा, कोई इनोवेशन आया, कोई चीज़ नहीं आई, बाकी लोगों ने तो कर लिया बट आप पीछे हो, आप उस ट्रेंड को फॉलो नहीं कर पा रहे, आप उस कर्व के पीछे हो, मतलब आप अपने आप में उस तरीके का इनोवेशन है, उस तरीके का बदलाव नहीं ला पा रहे। ये हमारा क्या है? इट इज़ अ फ्रेज। ये जो शब्द है हमारा फ्रेज है। स्क्रीनशॉट लीजिए, आगे बढ़ेंगे। टेल ऑफ फ्रेजल वर्ब, इसके ऊपर स्टार मार्क कीजिए, इंपॉर्टेंट है। टेल ऑफ का मतलब क्या होता है? कोई चीज़ धीरे धीरे कम हो रही है, उसकी स्ट्रेंथ, उसकी इंटेंसिटी सब क्या हो रही है? कम हो रही है। That means tail off. Posit करना, किसी चीज़ को सामने रखना, किसी चीज़ को आगे रखना, उसको क्या बोलते हैं? पोजिट करना। इसके ऊपर भी स्टार मार्क कीजिए, इंपॉर्टेंट वर्ड है। और ये शब्द का पार्ट ऑफ स्पीच क्या है? वर्ब है। पुट फॉरवर्ड एज फैक्ट और as a basis for argument, किसी चीज़ को आप सामने रख रहे हो। वोकैबुलरी समझ में आई सभी को? एक रिक्वेस्ट करूँगी सभी लोगों को कि एक बार सेशन को लाइक कर देंगे जितने भी स्टूडेंट्स हैं। Make sure that you like the session and share the session. सभी को रिक्वेस्ट करूँगी कि लाइक और शेयर कर दीजिए सेशन को, जिससे कि मैक्सिमम बच्चों तक ये सेशन पहुँच पाए। चलो बढ़ते हैं आज के आर्टिकल पे, frozen by uncertainty. Frozen word का मीनिंग क्या है? कोई भी कदम नहीं उठा पा रहे, किस चीज़ की वजह से? अनसर्टेनिटी की वजह से, कि आगे क्या होगा नहीं पता। इस वजह से क्या हो रहा है? इस वजह से फ्रीज हो गए हैं। फ्रीज हो गए हैं का मतलब क्या होता है? कुछ भी कदम नहीं उठा पा रहे हैं। तो ऐसा लग रहा है कि जो पैसेज की जो टोन है ये इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। ऑथर हमें क्या बताएँगे? ऑथर हमें इस आरबीआई कुछ भी नहीं कर पा रहा है इसके रीजंस देंगे और क्या-क्या आरबीआई नहीं कर पा रहा है उसके बारे में बात करेंगे।
चलिए, RBI has forsaken its mandate. RBI को जो एक कदम उठाना था कि प्राइस स्टेबिलिटी को इंश्योर करे, आरबीआई ने उसको फोरसेक कर दिया है। फोरसेक का मतलब क्या होता है? छोड़ दिया है। तो आरबीआई ने अपने काम को छोड़ दिया है। जो आरबीआई का काम था प्राइस स्टेबिलिटी को मेंटेन करना, किस लिए? जिससे कि इकोनॉमी को एक इम्पीटस दिया जा सके, इकोनॉमी को एक पुश, इकोनॉमी को पुश अहेड किया जा सके, इकोनॉमी को एक आगे की डायरेक्शन में फोर्स दी जा सके। चलिए पहले आप लोग पढ़ेंगे फिर मैं समझाऊंगी। रीड इट एवरीवन। जैसे ही पढ़ लेंगे कमेंट करेंगे डन। चलिए क्या लिखा हुआ है? दी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी, ये जो कमेटी का डिसीजन है, कमेटी क्या कर रही है बार बार? देखो इंटरेस्ट रेट को चेंज नहीं कर रही। जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का डिसीजन है कि इंटरेस्ट रेट्स अनचेंज रहेंगे एंड रिटेन और बनाए रखेगी अपना accommodative policy stance. Accommodative policy stance का मतलब क्या है कि हम जो है ग्रोथ पर ज़्यादा फोकस करेंगे। हालांकि एक मेंबर जो थे वो इस बात पे अग्री नहीं कर रहे थे। ये दिखाता है कि जो सेंट्रल बैंक है वो कोई भी काम नहीं कर रही है, इनएक्शन है सेंट्रल बैंक की तरफ से। क्यों? क्योंकि नाइटियन और अनक्वांटिफाइबल अनसर्टेनिटी। नाइटियन अनसर्टेनिटी क्या होता है कि आपको पता ही नहीं है कि आगे क्या होगा, आप उसको क्वांटिफाई नहीं कर पा रहे हो, इसकी वजह से आप कोई स्टेप नहीं ले पा रहे हो surrounding the pandemic hit economy, economy को जो सराउंड कर रहा है। मतलब ऑथर ने क्या बोला, देखो प्रॉब्लम क्या चल रही है। ये हमारी कंट्री की इकोनॉमी है। अब क्या हो रहा है, बार बार पैंडमिक आ रहा है, बार बार पैंडमिक आ रहा है, तो इसकी वजह से इकोनॉमी नीचे जा रही है। अब इस इकोनॉमी को ऊपर लेके आना है, तो आरबीआई ने क्या किया था इस इकोनॉमी को ऊपर लाने के लिए, रेपो रेट्स जो है, रेपो रेट्स को कम कर दिया था। रेपो रेट्स को कम करने से क्या हुआ था, लोगों को लोन सस्ता मिला था। रेपो रेट क्या होता है, जिस रेट पे आरबीआई बाकी बैंक्स को लोन देता है, तो सस्ता लोन दे रहा था आरबीआई बाकी बैंक्स को। अब बाकी बैंक्स को लोन सस्ता मिल रहा था तो वो बैंक्स भी पब्लिक को लोन सस्ता मिल रही थी। तो क्या हो रहा था, पब्लिक को जो लोन है वो सस्ता मिल रहा था। पब्लिक को लोन सस्ता मिल रहा था तो मार्केट में मनी का फ्लो बन रहा था, मार्केट में मनी बढ़ रहा था, तो इससे क्या हो रहा था, लोगों के पास पैसा बढ़ रहा था तो इन्वेस्टमेंट बढ़ रहा था, प्रॉफिट्स बढ़ रहे थे, स्पेंडिंग बढ़ रही थी, तो इकोनॉमी ऊपर जा रही थी। इकोनॉमी तो ऊपर जा रही थी, लेकिन एक प्रॉब्लम क्या हो रही थी, महंगाई भी बढ़ रही थी। प्राइस स्टेबिलिटी नहीं अचीव हो पा रही थी, महंगाई बढ़ रही थी। क्यों? क्योंकि जब कोई चीज़ आपको एक प्राइस में मिल रही है और लोगों के पास ज़्यादा पैसा है उसको लेने का, तो ऑब्वियस सी बात है महंगाई बढ़ेगी ही बढ़ेगी। तो अब आरबीआई जो है रेपो रेट को बार बार क्या कर रही है, अनचेंज छोड़ दे रही है। मतलब जो रेपो रेट आरबीआई ने कम किए थे अब उसको वापस बढ़ा नहीं रही, तो अनचेंज हो रहे हैं। क्यों अनचेंज छोड़ रही है? क्योंकि पैंडमिक का पता नहीं कब तीसरी वेव और आ जाए, कब क्या हो जाए, तो इसकी वजह से आरबीआई के जो एक्शंस हैं, आरबीआई जो है फ्रोजन हो गई है, कुछ कर नहीं पा रही रेपो रेट पे। रेपो रेट इतने टाइम से कम ही चल रहा है और अभी भी कम ही है। समझ आ रहा है? In sticking with the status quo, status quo maintain हो रहा है। स्टेटस को मेंटेन हो रहा है का मतलब क्या है कि चीज़ें चेंज नहीं हो रही, रेपो रेट में कोई चेंज नहीं आ रहा। आरबीआई के जो पॉलिसी मेकर्स हैं उन्होंने अंडरस्कोर किया। अंडरस्कोर का मतलब क्या होता है, हाईलाइट किया। क्या हाईलाइट किया? That they find themselves trapped in a no man's land. वो अपने आप को कहाँ पा रहे हैं कि वो एक नो मैन लैंड में ट्रैप हो गए हैं। ये क्या है? ये एक पूरा का पूरा एक फ्रेज है। इसका मतलब क्या है, वो कैसे फंसे हुए हैं? वो ऐसे फंसे हुए हैं कि वो कुछ भी नहीं कर पा रहे हैं। They are not able to do anything. वो रेपो रेट को नहीं बढ़ा पा रहे हैं, मतलब उनके पास कोई भी कंट्रोल नहीं है किसी भी चीज़ को करने का। ऑन द वन हैंड अगर एक तरफ देखें तो जो ग्लोबल और डोमेस्टिक इकोनॉमी है उसको बहुत लॉस हुआ। पूरी दुनिया की इकोनॉमी को और हमारी कंट्री की इकोनॉमी को बहुत नुकसान हुआ। क्यों नुकसान हुआ? ओमिक्रॉन की वजह से। और जो फ्यूचर में हमें लग रहा है कि जो रिकवरी के जो चांसेस हैं वो और ज़्यादा रिस्की हो गए हैं। क्यों रिस्की हो गए हैं रिकवरी के चांसेस? क्योंकि अनसर्टेनिटी है जो पैंडमिक को घेरे हुए है। श्राउडिंग मीन्स कवर करना। अनसर्टेनिटी है, इतनी ज़्यादा अनसर्टेनिटी है कि आगे क्या होगा, कैसे होगा, इसकी वजह से क्या हो गया है कि रिकवरी होगी नहीं होगी कुछ नहीं पता। सब जगह अनसर्टेनिटी ही अनसर्टेनिटी है। प्रोग्नोस्टिकेटिंग मीन्स प्रिडिक्ट भी नहीं कर पा रहे हैं। प्रोस्पेक्ट्स मीन्स कि क्या क्या चीज़ें होंगी इकोनॉमी में।
समझ आ रहा है सभी को? Is the article first passage clear to everyone? तो ऑथर ने क्या बोला? ऑथर ने किसकी समरी हम बोले तो आरबीआई के हाथ बंधे हुए हैं, आरबीआई कुछ नहीं कर पा रहा है, इकोनॉमी में बहुत ज़्यादा अनसर्टेनिटी है पैंडमिक की वजह से। चलिए आगे पढ़िए। जैसे ही पढ़ लेंगे कमेंट करेंगे डन। इन इंडिया प्राइवेट कंजम्पशन, जो लोग खर्चा करते हैं, जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है डोमेस्टिक डिमांड के लिए, उसमें बहुत कम साइन है कि उसके अंदर फिर से जान आ रही है। मतलब लोगों ने खर्चा करना स्टार्ट किया है, डिमांड करना स्टार्ट किया है, अभी उसके भी कम साइंस है। इसके साथ क्या हो रहा है, लगातार बाहर के कमोडिटी प्राइसेस, जो दाम है बाहर की कंट्री से जो आ रहे हैं सामान, जिन सामानों को हम इंपोर्ट कर रहे हैं उसके रेट्स बढ़ते जा रहे हैं। बहुत ज़्यादा वोलेटिलिटी बढ़ गई है इंटरनेशनल फाइनेंशियल मार्केट्स में। वोलेटिलिटी मीन्स चेंजेस बहुत तेज़ी से हो रहे हैं, ऊपर नीचे बहुत तेज़ी से हो रही है। ग्लोबल सप्लाई बॉटलनेक्स, पूरी दुनिया में जो हम सामान इंपोर्ट कर रहे हैं उसमें प्रॉब्लम्स हो रही हैं। बॉटलनेक्स का मतलब क्या, दिक्कतें आ रही है। और नज़रिया जो है कि आगे क्या होने वाला है, उसके जो रिस्क हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ जो हमें दिख रही है कि आरबीआई ने पहले प्रिडिक्ट किया था ग्रोथ को, जीडीपी आरबीआई ने पहले क्या बोला था, आरबीआई ने जीडीपी हमें बताया था 7.8%, जबकि इकोनॉमिक सर्वे में जो प्रोडिक्शन हुआ था वो 8.0 टू 8.5% हुआ था। तो मतलब प्रॉब्लम्स ही प्रॉब्लम्स हैं। फिर क्या हो रहा है, सर्विस सेक्टर की अगर हम बात करें जहाँ पे कॉन्टैक्ट सबसे ज़्यादा होता है, फिर प्राइवेट इन्वेस्टमेंट भी कम हो गया है, वो भी रुक गया है। तो सेंट्रल बैंक को ऐसा क्या लग रहा है कि जो ग्रोथ है अगले साल वो बहुत ज़्यादा नीचे चली जाएगी, गिर जाएगी। 17.2% का जो एक्सपेंशन है क्वार्टर वन में वो 4.5% का रह जाएगा क्वार्टर फोर में। मतलब इस पूरे पैसेज की टोन कैसी है, इस पूरे पैसेज की जो टोन है वो पेसिमिस्टिक है।
ऑथर क्या कह रहे हैं कि सब कुछ बुरा ही बुरा हो रहा है। इंपोर्ट कोई सामान कर रहे हैं तो उसका प्राइस बढ़ रहा है, फिनेंशियल मार्केट्स में भी बहुत तेज़ी से उछाल आ रहा है, बॉटल सप्लाई में प्रॉब्लम्स आ रही हैं। उसके बाद इस सब की वजह से प्रोडक्शन जो है बहुत कम हो गया है। पहले इकोनॉमिक सर्वे ने बोला था इतने का ग्रोथ होगी, फिर आरबीआई ने बोला इतने की ग्रोथ होगी, फिर उसके बाद लग रहा है अगले साल में क्या हो रहा है कि जो ग्रोथ है वो भी बहुत कम हो जा रही है, प्राइवेट इन्वेस्टमेंट नहीं हो रहा, सर्विस सेक्टर्स में बहुत ज़्यादा कॉन्टैक्ट होता है तो वहाँ पे भी बहुत ज़्यादा रिस्क है। तो ऑथर ने सारी की सारी नेगेटिव चीज़ें बताई हैं कि क्या क्या प्रॉब्लम्स हैं हमारी कंट्री की इकोनॉमी के साथ। पेसिमिस्टिक का मीनिंग क्या होता है? नेगेटिव बेटा। चलिए आगे पढ़िए, read it. Prognosis means prediction, कि आप क्या प्रेडिक्ट कर रहे हो आगे के लिए। नहीं, क्रिटिकल नहीं है टोन बेटा, क्रिटिकल टोन में तो बुराई करते हैं किसी की, ऑथर ने किसी की बुराई नहीं करी, तो tone is not critical. Difference समझो क्रिटिकल और पेसिमिस्टिक में। पेसिमिस्टिक भी सब कुछ बुरा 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 हो रहा है, और क्रिटिकल भी सब किसी की बुराई कर रहे हो। ना ही कोई सुकून है। रेस्पाइट का मीनिंग क्या होता है? सुकून। प्राइस स्टेबिलिटी को देखें तो कोई सुकून नहीं है। आरबीआई के जो कोशिश है कि रिस्क को वो कम कर रहे हैं। डाउन प्लेइंग का मतलब क्या होता है? किसी चीज़ को कम कर देना, किसी चीज़ को मतलब उसकी इम्पोर्टेंस को कम कर देना। हालाँकि आरबीआई कोशिश कर रही है कि रिस्क को कम कर दे। जो इन्फ्लेशन है, जो महँगाई है, वो सबसे ज़्यादा हो चुकी है। अगर हम इस क्वार्टर में देखें, जो चौथा क्वार्टर चल रहा है, इसमें महँगाई सबसे ज़्यादा है। पाँच पॉइंट सात परसेंट का एवरेज हो चुका है महँगाई का। जो अपर टॉलरेंस थ्रेशोल्ड था छः परसेंट का, कि छः परसेंट से ऊपर नहीं जानी चाहिए महँगाई। आरबीआई ने बोला था फोर प्लस माइनस टू होनी चाहिए, मतलब या तो मिनिमम टू हो, मैक्सिमम छः हो, तो लगभग छः पहुँचने ही वाली है, फाइव पॉइंट सेवन परसेंट पहुँच चुकी है आरबीआई गवर्नर शक्तिकांता दास के हिसाब से। और परेशान करने वाली बात तो ये है कि मिस्टर दास भी इस बात को मान रहे हैं कि ग्लोबल क्रूड प्राइसेस, जो क्रूड ऑयल के जो दाम हैं जो कि बढ़ते जा रहे हैं, वो भी एक रिस्क डाल रहे हैं कि और महंगाई बढ़ेगी क्योंकि जो क्रूड ऑयल के दाम है वो भी बढ़ते जा रहे हैं। तो मॉनेटरी अथॉरिटीज़ जो हैं वो क्या कर रही हैं, appear to have plumped for backing their own optimistic assumptions. मतलब उन्होंने जो पहले अपना खुद का ऑप्टिमिस्टिक ओपिनियन रखा था कि हम ये ये अच्छा होने वाला है, ये अच्छा होने वाला है, अब उनको सपोर्ट करने के लिए वो भी परेशान है, मतलब वो भी उनको सपोर्ट नहीं कर पा रही है क्योंकि ग्लोबल क्रूड प्राइसेस भी बढ़ते जा रहे हैं और इतनी सारी मुश्किलें आती जा रही हैं हमारी इकोनॉमी में। मतलब जो ऑथर की जो टोन है वो क्या है, वो प्रॉपरली नेगेटिव है, पूरी तरीके से नेगेटिव है कि क्या क्या कमी होती जा रही है। सॉफ्टनिंग वर्ड का मीनिंग होता है कम होना। अब ऐसा लग रहा है कि वेजिटेबल प्राइसेस जो हैं कम हो जाएंगे, सब्जियों के दाम कम हो जाएंगे क्योंकि लग रहा है कि सर्दियां आ जाएंगी, ऑन अकाउंट सर्दियां आ चुकी हैं इसलिए तो लग रहा है वेजिटेबल प्राइसेस कम हो जाएंगे। और जो प्रोस्पेक्ट्स हैं, मतलब और जो आगे की चीज़ें हैं कि फूड ग्रेन प्रोडक्शन होगा, मतलब प्रोस्पेक्ट्स मीन्स ऐसे चांसेस हैं कि फूड ग्रेन प्रोडक्शन भी बढ़ेगा, इम्प्रूव होगा। तो इन सब की वजह से उन्होंने क्या बोला है कि इन्फ्लेशन का जो नज़रिया है वो अच्छा होगा, मतलब महंगाई कंट्रोल होगी और ये उनको सब कंफर्ट दे रहा है जिससे कि वो पॉलिसी को सपोर्टिव ही बना के छोड़ रहे हैं। मतलब अगर मैं इस पूरे पैसेज की थीम बताऊं तो उस पूरे पैसेज में क्या था कि महंगाई बेटा बहुत बढ़ गई है, ग्लोबल क्रूड ऑयल के प्राइसेस भी बहुत बढ़ गए हैं, प्राइस गेन्स भी हो रहे हैं, लेकिन कुछ अच्छी चीज़ें भी हैं। वेजिटेबल के प्राइसेस लग रहा है कम होके, अच्छा खासा फूड ग्रेन प्रोडक्शन भी हमारी इंडिया में हो रहा है, तो इस चीज़ की वजह से कुछ ना कुछ सुकून है। आगे बढ़िए, last paragraph, just give me a minute. हाँ जी, आगे क्या लिखा हुआ है, जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी है उसने फोरकास्ट किया कि जो महंगाई है उसका एवरेज 4.5% रह जाएगा 2022 से 23 में। किसके ऊपर उन्होंने इस पॉइंट को रखा है, इसका बेस क्या है कि अनसर्टेनिटी है, लेकिन मानसून नॉर्मल होगा। आरबीआई का जो पैनल है जो रेपो रेट को डिसाइड करता है, उसने क्या किया है, छोड़ दिया है अपने प्राइमरी काम को, स्टेबिलिटी को मेंटेन करने के काम को, किसके जगह, क्योंकि उसको लगता है कि अभी इकोनॉमी को इम्पीटस देने की ज़रूरत है, अभी इकोनॉमी को मोटिवेशन देने की ज़रूरत है। इकोनॉमी को पुश देने के लिए आरबीआई जो है रेपो रेट को चेंज नहीं कर रहा है, प्राइस स्टेबिलिटी को इंश्योर नहीं कर रहा है। ये उसने रिस्क लिया है कि इकोनॉमी को अभी आगे बढ़ाओ, महंगाई बढ़ती है तो बढ़ने दो। एक ऐसे समय पे जब इन्फ्लेशन जो है बहुत ऊंचाइयों पर है, बहुत सारी कंट्रीज़ में, मल्टी डेकेडल हाइज मीन्स इतना सालों में ऊंचाई पे नहीं गया जितना अब है, तो इतनी सारी कंट्रीज़ में महंगाई इस समय इतनी ऊंचाई पर है, तो अगर बहुत सारी सेंट्रल बैंक्स जो हैं, जिसमें फेडरल रिजर्व मतलब यूएस की भी सेंट्रल बैंक है, अगर वो पॉलिसी को नॉर्मलाइज करना, ठीक करना स्टार्ट करेंगे तो एक्चुअल में डेंजर है कि आरबीआई कहीं इस ट्रेंड के पीछे ना रह जाए। मतलब अगर बाकी कंट्रीज़, बाकी कंट्रीज़ की जो बैंक हैं अपनी पॉलिसीज़ को ठीक कर रही हैं, बाकी कंट्रीज़ की बैंक्स जो है अपनी पॉलिसीज़ को ऐसा बना रही हैं कि महंगाई कंट्रोल हो, तो और आरबीआई ये काम नहीं कर रहा है, तो कहीं आरबीआई पीछे ना रह जाए उनसे। जो सब कर रहे हैं आरबीआई कहीं पीछे ना रह जाए, कहीं ऐसा ना हो कि कंट्री की इकोनॉमी को बढ़ाने के लिए महंगाई इतनी ज़्यादा बढ़ जाए कि उसको बाद में कंट्रोल करना मुश्किल हो। समझ आया सभी को पैसेज? एवरीवन? यस। चलिए grammar Session डेढ़ बजे होगा सभी का। आ, जितने बच्चों को grammar में दिक्कत है, वोकैबुलरी में दिक्कत है, मेक श्योर कीजिए कि आप इस Session को ज़रूर अटेंड करें। Very important session for all of you. Free session है Unacademy लर्निंग एप्लीकेशन पे, मंडे टू फ्राइडे होता है। कोड आपको क्या लगाना है, Nimisha, N I M I S H A. इस कोड को लगाओगे मैक्सिमम डिस्काउंट भी मिल जाएगा और क्लास, सॉरी, इस कोड को लगाओगे क्लास ओपन भी हो जाएगी। चलो अब आ जाते हैं आर्टिकल टू पे, और अब हम क्या करेंगे, स्किमिंग करेंगे, रीडिंग नहीं करनी, स्किमिंग करनी है। जो बजट आया फ्यूचरिस्टिक है, आगे की देखने वाला है और इंक्लूसिव है, सबको साथ में लेके चलने वाला है। ये बजट दिखाता है कि हम जो है, अब हमारा जो विजन था पिचहत्तरवें साल से सौ साल तक का इंडिपेंडेंस के, उस विजन की जर्नी पे ऑलरेडी आगे बढ़ चुके हैं। मतलब ऐसा लग रहा है ऑथर की जो टोन है वो क्या होने वाली है, ऑप्टिमिस्टिक होने वाली है। ऑथर तारीफ कर रहे हैं कि जो बजट आया बहुत बढ़िया आया, हमने मतलब रास्ता शुरू कर दिया है अपनी प्रोग्रेस का। चलो आगे बढ़ते हैं, स्किम कीजिए और मुझे मेन आइडिया बताइए। Tell me the main idea everyone.
टैक्स स्ट्रक्चर स्टेबल है। बजट का काम क्या था कि एक डॉक्यूमेंट लेके आए, किस चीज़ से, विजन और पॉलिसी डॉक्यूमेंट लेके आए, उस चीज़ से हम दूर हो जाएंगे, कौन सी चीज़ महंगी हो गई है वो नहीं। अब डॉक्यूमेंट क्या है कि आगे करना क्या है। ये बजट दिखाता है कि हमने अपना रास्ता शुरू कर दिया है, हमारी जर्नी शुरू कर दी है। जीडीपी का डेटा दिखाता है कि हम प्री कोविड लेवल पे पहुंच चुके हैं, जो हमारी आधी से ज़्यादा पॉपुलेशन को सपोर्ट करता है। हमने अपनी ग्रोथ को मेंटेन रखा है। फूड ग्रेन बहुत ज़्यादा हमने प्रोड्यूस किया, कोविड नाइन्टीन के बावजूद भी खूब सारा हमारे यहाँ प्रोडक्शन हुआ फूड ग्रेन का। हालांकि जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर था, ये सेक्टर्स थे, और जो कुछ थोड़े से गुड परफॉर्मर्स थे वो अभी रिकवर नहीं हो पाए हैं, प्री कोविड लेवल पे नहीं पहुंच पाए हैं। हमने दो साल खो दिए हैं इस कोविड की वजह से, और अब ज़रूरी है कि हम वापस आएँ और इन दो सालों में जो हमने खोया है उसको वापस पा लें। तो क्या समझ में आया? ऑथर कह रहा है कि दो साल चले गए कोविड की वजह से। एग्रीकल्चर तो प्री कोविड लेवल पे आ गया, लेकिन मैन्युफैक्चरिंग जो है प्री कोविड लेवल पे नहीं आई है। सर्विसेज सेक्टर जो है वो प्री कोविड लेवल पे नहीं आया है। तो इसीलिए अब हमें क्या करना है, अब हमें इसकी भरपाई करनी है और अब हमें और ज़्यादा एनर्जेटिकली बाहर आना है। नीश का मतलब होता है सिलेक्ट, मतलब बहुत एक्सक्लूसिव, बहुत बढ़िया सेक्टर्स, थोड़े से जो बहुत अच्छे होते हैं उनको बोलते हैं नीश प्रोडक्ट्स या नीश सेक्टर्स। आगे पढ़िए, स्किम कीजिए एवरीवन। स्किमिंग करनी है बेटा, रीडिंग नहीं करनी, ऊपर ऊपर से पढ़ना है। बहुत अच्छे अच्छे एग्जाम्पल्स हैं इंडिया ने कैसे अपना डिजिटल टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल किया है। Aadhaar card, direct bank transfer, Covid vaccination, cashless payment platform, GST. इस समय गवर्नमेंट ने शुरू किया है नया स्टेज चेंज लाने का, जिससे कि सारे सिटीजन्स को फ़ायदा हो, सबको साथ में लेके चले और सबका विकास हो। ये बात अच्छी है कि हम ये देख के चल रहे हैं कि होलिस्टिक थीम है, सबको साथ में लेके चल रहे हैं, सबको हम मिला के चल रहे हैं, चाहे वो एजुकेशन की बात हो, लोकल लैंग्वेज की, जो प्राइम मिनिस्टर की ई विद्या स्कीम के द्वारा की करवाई जा रही है, या फिर पोस्ट ऑफिस और बैंकिंग का इंटीग्रेशन हो, या फिर एग्रीकल्चर की और रूरल डेवलपमेंट की स्कीम्स हो। हम एक फाउंडेशन इस्टेब्लिश कर रहे हैं और हम एक बहुत पावरफुल रूरल इंडिया इस्टेब्लिश कर रहे हैं जिसको अब अकेला हम नहीं छोड़ने वाले हैं। यही चीज़ थी जो इंडिया को चाहिए थी। मतलब ऑथर ने क्या किया है, भर भर के तारीफ़ करी है कि सारी चीज़ों पे काम हो रहा है, चाहे वो एजुकेशन हो, चाहे वो डिजिटल इंटीग्रेशन हो, चाहे वो एग्रीकल्चर हो, चाहे वो रूरल डेवलपमेंट स्कीम्स हो, चाहे वो कैशलेस पेमेंट प्लेटफॉर्म हो, चाहे वो जीएसटी हो, चाहे वो कोविड वैक्सीनेशन हो, हर चीज़ पे सरकार ने काम किया है, ऐसा ऑथर ने बोला है। कोई दिक्कत? चलिए आगे पढ़िए। और क्या क्या तारीफ करी है ऑथर ने? स्किमिंग इज ओवरऑल आइडिया लेना, हर लाइन हर शब्द नहीं पढ़ना है, ओवरऑल आइडिया लेना है बेटा। जो परफॉर्मेंस लिंक्ड इंसेंटिव था जिसको अनाउंस किया था, इसकी वजह से इंडिया जो है ग्लोबल हब बन गया मैन्युफैक्चरिंग का, सपोर्ट दिया जा रहा है। फिर गति शक्ति योजना आ गई जिसको भी बहुत अच्छे से सेट किया गया। एक बहुत कॉम्प्लेक्स प्रोजेक्ट है बट इसके अंदर पोटेंशियल बहुत ज़्यादा है, बहुत एम्प्लॉयमेंट जनरेट करेगा और इसको अच्छे से इम्प्लीमेंट किया जाएगा। पब्लिक इन्वेस्टमेंट को भी आगे बढ़ाया गया जो कि बहुत ज़रूरी था कोविड से बाहर निकलने के लिए। अब ये बात प्रूव हो चुकी है कि जो एंटरप्रेन्योर्स हैं वो और ज़्यादा अच्छे हो गए हैं, और ज़्यादा कॉम्पिटेंट हो गए हैं, वो कंपनीज शुरू कर रहे हैं, उनको फंड मिल रहा है और वो इनोवेशन ला रहे हैं। मतलब फिर से ऑथर ने खूब सारी तारीफ़ करी है कि क्या-क्या हो रहा है। मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में ये स्कीम अनाउंस हुई थी, इससे फ़ायदा हुआ, गति शक्ति योजना का फ़ायदा होगा और पब्लिक इन्वेस्टमेंट भी खूब सारा आ रहा है। आगे स्कीम कीजिए।
आगे क्या लिखा हुआ है, जो स्टार्टअप्स हैं, जो छोटे छोटे एंटरप्राइजेज हैं, वो कल के सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ हैं। इनको इनकरेजमेंट हम कर रहे हैं, स्टार्टअप्स को इनकरेजमेंट कर रहे हैं, बहुत अच्छा फ्यूचर का इन्वेस्टमेंट है। फिनेंस मिनिस्टर को ये बात बोलनी चाहिए थी, बोल सकते थी वो कि इन इन्वेस्टमेंट्स को हम उन्हीं की तरह इन्वेस्टमेंट की तरह ट्रीट करेंगे जो रेसिडेंट, जो हमारी कंट्री के लोग इन्वेस्टमेंट करेंगे, जो बहुत ज़्यादा लंबे टाइम से डिमांड है ग्लोबल डायस्पोरा की, जो हमारे लोग बाहर रहते हैं और जो इन्वेस्ट करना चाहते हैं इंडिया में, वो लोग चाहते हैं कि उनको भी इक्वालिटी मिले। तो फिनेंस मिनिस्टर को ये चीज़ करनी चाहिए थी। अब हम जो हमारा डायस्पोरा है, जो हमारी कंट्री के लोग हैं जो बाहर रह रहे हैं, उनको हम यूज़ कर सकते हैं हमारी इकॉनमी को ग्रो करवाने के लिए। हेल्थ केयर को भी ज़्यादा प्रायोरिटी देनी चाहिए थी। जो इतना सारा जीएसटी आ रहा है, ये दिखा रहा है कि सिस्टम स्टेबलाइज हो रहा है और ऑटोमेटेड एनालिटिक्स डेटा को इस्तेमाल करके जो इनपुट क्रेडिट लीकेज हो रहा था, मतलब जो क्रेडिट लीक हो रहा था, जो सरकार को नहीं मिल रहा था, उसको भी हमने रिमूव कर दिया है और ये सब भी अच्छे कदम हैं। कोई दिक्कत? डायस्पोरा का मतलब होता है वो लोग जो इंडिया के तो हैं बट बाहर की कंट्रीज़ में उनको रह रहे हैं, बाहर की कंट्रीज़ की उनको सिटीजनशिप है, उसको बोलते हैं डायस्पोरा। लास्ट, गवर्नमेंट ने अपना कमिटमेंट दिखाया है green, clean and green technology को, जैसे कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को इनकरेज किया जा रहा है, renewable energy, solar energy, wind energy, इन सबको एनकरेज किया जा रहा है। बैटरी स्टोरेज, बैटरी को चेंज कर जाए उनके स्टैंडर्ड्स पे काम किया जा रहा है, एनर्जी पे काम किया जा रहा है। फिनेंस मिनिस्टर ने क्लियर रास्ता बताया इंडिया के लिए और ज़रूरी है कि हम इस रास्ते के को इम्प्लीमेंट करें और हम हर कदम पे सबको साथ में लेके चलें और फ्यूचर के बारे में सोचते हुए चलें। समझ आया सभी को दोनों पैराग्राफ्स? तो सेकंड वाले टोन, पैसेज की टोन कैसी थी? ऑप्टिमिस्टिक थी। ऑथर ने तारीफ भी की थी सरकार की, अपलॉडिंग थी, सैनग्विन थी, होपफुल थी। तो इसकी जो टोन थी वो ये सारी की सारी थी। चलिए आज का क्वेश्चन क्या है कि आपको क्या लगता है रेपो रेट को बढ़ाना चाहिए या नहीं बढ़ाना चाहिए? आरबीआई को क्या करना चाहिए? रेपो रेट को बढ़ाना चाहिए या नहीं बढ़ाना चाहिए? What is your opinion? या तो आप इसका आंसर दोगे या फिर जो बजट में चीज़ें आई हैं क्या आप सेटिस्फाइड हो जो बजट आया है उससे या नहीं? Are you satisfied with the budget और नॉट? दो क्वेश्चन हैं, दोनों में से किसी भी एक का आंसर आप दे सकते हो कमेंट सेक्शन में।
बारह शब्द स्क्रीनशॉट ले लो, कम से कम इनमें से पांच वर्ड्स का मीनिंग सभी को कमेंट सेक्शन में लिखना है। You have to write the meanings of at least five words in the comment section, सभी को लिखना है। Match the columns, tell me the answers. Sorry, agile, penetration, vigorous, get off, sorry, in the face of. Scores 1, 4, 5, 2 and 3. तो अब हम मिलेंगे साढ़े आठ बजे परफेक्शन बैच की क्लास में। मेक श्योर कीजिए कि सभी लोग क्लास अटेंड करें। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक टेलीग्राम चैनल है, वहाँ पे आपको पीडीएफ मिल जाएगा। एक क्वेरी फॉर्म है, कोई डाउट होता है, कोई क्वेरी होती है तो आप वहाँ पे फिल कर सकते हो। चौबीस या बारह महीने में से आप कोई भी एक सब्सक्रिप्शन ले सकते हो। कोड आपको जो लगाना है वो है Nimisha, N I M I S H A. इस कोड को अप्लाई करोगे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। डिले मत करो, परफेक्शन टू पॉइंट ओ की जितनी क्लासेस मिस हो रही है उतनी प्रॉब्लम है, तो मेक श्योर कीजिए कि आप भी सभी लोग सेम लेवल पे पहुंच जाएं। कल I B P S P O का रिजल्ट आया, बहुत सारे बच्चों का सिलेक्शन हुआ है, बहुत सारे बच्चों ने अपना सिलेक्शन शेयर किया है। आ, मैं आप लोगों को भी शेयर करूँगी उनके स्क्रीनशॉट्स एंड एवरीथिंग। तो मैक्सिमम बच्चों ने यही बोला कि मैम परफेक्शन को अटेंड करने के बाद इंग्लिश बहुत ईजी लगी, और मैक्सिमम बच्चों का यही कहना था कि इंग्लिश की वजह से सिलेक्शन हुआ है, क्योंकि बेटा इंग्लिश सबसे ज़्यादा स्कोरिंग सब्जेक्ट होता है, सबसे ज़्यादा स्कोरिंग सब्जेक्ट इंग्लिश है। इस तरीके से आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। साढ़े आठ बजे रोज़ हो रहा है perfection batch, very very important for all of you, सभी के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है परफेक्शन बैच। हाँ, अभी मैं सब लोगों से जूम सेशन में बात भी करूँगी, जितने भी बच्चों का सिलेक्शन हुआ है कंग्रेचुलेशंस मेरी तरफ से। और I will talk to each and every one of you. हम एक जूम सेशन कंडक्ट करेंगे जहाँ पे मैं खुद आपको पर्सनली कंग्रेचुलेट करूँगी और आप लोगों से आप सभी की स्टोरीज और सारी चीज़ें, मुझे मतलब मुझे बहुत एक्साइटमेंट है आप लोगों से बात करने का। तो आज या फिर मोस्ट प्रोबेबली कल वो जूम सेशन हम रखेंगे, ठीक है। कोई दिक्कत किसी को, कोई प्रॉब्लम आई होप नहीं है। एक और इम्पॉर्टेंट चीज़, एक Unacademy का गवर्नमेंट एग्जाम्स का स्कॉलरशिप टेस्ट है SSC bank and railways exam के लिए। सो ट्वेंटियथ फेब को है, दस बजे है, एसएससी का दो बजे है, रेलवेज़ का पाँच बजे है। So make sure that you give this scholarship test. आपसे स्कॉलरशिप टेस्ट में एनरोल करने के लिए एक कोड पूछा जाएगा, उस कोड में आप निमिषा लिख सकते हैं, आपका टेस्ट स्टार्ट हो जाएगा। चलिए तो आज का Session एंड कर रहे हैं। तीन सेंटेंसेस सभी लोग मिलके बोलेंगे, one two three and go. English is a very easy language. I am very good at English and I definitely get my dream job. Thank you everyone. Bye bye. Take care. Stay blessed and tata.